सरदार गुर्प्रीत सिंग्तूर दी पुस्तक जीवे जवानी दा पहला लेख है नशियां दी दस तक अपनी बदली होनू परंत मैं 7 अक्तूबर 2009 नू जलंदर तों चार्ज छड़िया ते उसे दिन शाम नू ड्यूटी ते जग्राउं हाजर हुया जलंदर में SP सिटी तायनात सी ताई कौरत ने अपने शराबी पती वल्लों हद दर्जे दी तंगी बारेश कायत केती सी उस्ता पती कार कोई खर्चा नहीं दिन दा सी अते शराब तो इलावा होर कई नशेवी करदा सी उस वल्लों कीती जारी कुट मार दावे स्थार दस्दे हुए उन्हें पती वल्लों नशेदी लोडनू पूरा करन लई कारदियां वेचियां वस्तां कागस दे टुकडे ते लिखके पेशवी कीतियां दो बच्चियांदा वास्ता पाके उन्हादे रिष्थेदारां ते मोत बर्व यक्तियांने पहला मही नाकू पहला उन्हादा समझाता करवा देत्ता सी चार्ज छडणू प्रांत जदुमें अपने दफ्तर तो बार निकलिया ताओ औरत दफ्तर सामने फेर खड़ी होई सी ओधे पती ने नशेदी पूर्ती लेई पिछली रात गैस सिलंडर ते चुल्ला वेच देत्ते सान जग्राओं पॉंचन उप्रांत वमें सेल दी इन्चार्ज ने पती पतनी दे चगड़े सबंदी दोवें पार्टियानू मैंनू दफ्तर विच मिलाया इन्चार्ज ने सपष्ट कीता के दोवां पार्टियान विच समझाता हो जुक है लड़के दी उमर ठाईकू वरे हुएगी पती वल्लो नशा कीता जाना चगड़े दा कारण बणेयां सी सो बाविक मैं उस लड़के तो पुछया के केड़ा नशा कर दियो उन्हें दस्या के मैं लोमो टेल दियां ती गोड़ियां खान दा हां उदी पतनी चाट्टोट खड़ी हुई उन्हें स्पष्ट कीता के मेरा पती ती गोड़ियां स्वेर नू ते ती गोड़ियां शाम नू पाव कुल सट गोड़ियां रोजाना खान दा है इको दिन वापरियां एदो में कटनामा पंजाब विच नशेयां दी स्थिती नू स्पष्ट करन दा यतन कर दिया हन नशेयां दी बहुत वद गई वर्तों नशेय दे परवारां दा हाल नशेयां दे समाजिक परबाव औरत दी स्थिती नशेय दी आदत नू पूरा करन लई शुरू होन लगे जुर्म पामे के ना कटनावाने इस विशे नू कई पासियां तो खोलिया है पर असलियत विच नशेयां दा दुखांत इस तो कई गुणा डूंग है इस दुखांत दा सब्तों वड़ा संताप इस वेले औरत हंडा रही है प्रिष्टाचार, बेरोजगारी, अग्यांता ते क्रेलू हालात तो मजबूर कई वर्गांदे पूरे परिवार नशेयां दी सप्लाई नू अपना रोजगार समझी बैठे हन सालां बद्धियों इस गैर कनू नीतन देजफास के आप भी नरकांदा जीवन जियों ले मजबूर हन अते जाने अन जाने उन नौजवान पीडी ते अपने लोकांदा वी बहुत नुकसान करदे रन्दे हन पंजाब दी हर तैसील वेच अजये चार-पांज पिंड उंगलां ते गिने जा सकदे हन शेरां वेच वी अजये कई खेतर होंद वेचाई हन सतलुज दिर्यादे आसे पासे मालवेते द्वाब्बे दे कई पिंडा वेचों नशा वेचन वाले अजये पंदरावी व्यक्ती प्रती पिंड नशे वेचन दे गैर कनू नीतन देच माहर बन चुकी हन ओ पीडी दर पीडी ये काम करदे आ रहे हन वो पुल्स नू चनोती देन लगे हन नशेयां दे सेवन ते विकरी पक्षों प्रांत दे हालत देन प्रती देन गंबीर हो रहे हन इक पासे नशा वेचन वाले हन ते दुझे पासे खप्त कारां दी बहुत वड़ी पीड है इस पीड विच निरंतर वादा हो रहे है पक्के नशेयां तो इलावा दुवाइयां दी नशे दे तौर ते वरतों प्रांत लई बहुत वड़ी समस्या बन चुकी है गोडियां कैपसूल ते टीके नौजवान पीडी दा कान कर रहे हन इना दा परवाव बाकी सारे नशेयां तो भी वड़ रहे है ते दौइयां दी नशेयां दे तौर ते वरतों दिन प्रती दिन का तक हुन दी जा रहे है क्योंके पहली गल दौइयां दी नजैस वरतों बहुती मुश्कल नाल कनून दी पकड़ चान दी है दूसरा, ए हर कोने ते पिंड-पिंड असानी नाल मिल जान दिया हैं तेसरा, दवाईयानू नशियां दे तौर ते खरीद दियां, कोई समाजिक दोश नहीं गिणियां जान दा चौथा, इना दी वर्तों कर दियां, शराब ते स्मैक दे नशियां वांग, इना दे लच्छन छेती की ते नजर नहीं ओंदे ते पंजवां, दुवाईयां हर किसम दे पक्के नशियां, हाट ड्रग्स दे बराबर जा खडियां हन शराबी दिन विले स्रीर दी तोड ठीक करन ली कैपसूल खान लग पे हन अफ़ीम ते पोस्त देन शाई, लोमो टिल दियां गोलियां ते स्मैक पीन वाले नॉर्फेन ते फोट वें दे ठीके यां दिवर्तों भी करन लग पे हन पिछले वरे दुवाईयां दी को दुकान किरायतों अगे किरायते दित्ते जान समय हुए चगडे सबंदी दो पार्टियां दफ्तर आयां दरसल जिस आदमी ने अखीर विच दुकान किरायते लई सी ओ मुकर रिया सी ते दुकान किरी दन सबंदी हुए ये समझाता रद करना चौंदा सी उन्हें दरखास दिती सी के उस नल तो खा हुए है उन्हों दस्या गया सी के दुवाईयां दी विकरी दो हजार रुपै प्रती दिन तो वद है इस देदार्ते उन्हें दुकान कराये थे लई सी, पर रोजानना विक्री 400 रुपए तो वद नहीं है, 2000 रुपए रोजानना सेल ताईं है जद नशियां वालेयानू दवाया वेचियां जान्दिया हान। उन्हें विक्री रेजिस्टर सामने राखे गलनू पूरन स्पष्ट किता, दवाया बनान वली एक कंपनी दे सेल्स अधिकारी ने दस्या के नशे दे तौरते आदत बन जानवलियां, हैबिट फॉर्मिंग मैडिसन्स अजञ्या दुवायां दी पंजाब विच सेल दखन दे चार प्रांतां विच होरे कुल विक्रीतों वी वद है। है दाद वेचदा, चोरी करदा ते चूठ बोल दे। जियों जियों नशेदा पर बावद्दा जान दे, ते ओ दे आर्थिक स्रोत कट दे जान दे हन, ते ओ ते ओ ओ जिन्दगी दी सार्थिक दौर्ट च मनफी हुन्दा जान दे, ओ हिंसक होन लग दे, ते हिंसा भी एन न पूरा करन लेई, अपने मापयों नुवी कतल कर सकते। वापस आया हुया से, माने पुत दियां करतूतां पतीनू दासेतियां, उस रात उस छोटे जे परवार विच को सरमुसर हुन्दी रही, ते हार ते खुशियां दा देन उस परवार ले, उदासी दे आलम च चड़या, स्वेर दी चापीन तो बाद मां पुत विच थोड़ तकरार हुया, पुत ने मानों उसे दे चुन्नी नाल गल कुट के मार दता। जे अजियां कटनामा दे अंकड़े कठे कीते जान, ता पंजाब दी अत्यांत उदास तस्वीर साड़े सामनेयों दी है। जो जलंदर दी काजी मंडीतों स्मैक लेनाया हुया सी। पामे के नशियांदाओ दा सफर अठ दस वरे पहलाई शुरू हुया सी। पर होनों रुजाना तिन ग्राम स्मैक पीन दा अद्धी हो चुक है, जी दी कीमत हजार रुपे तो वद है। स्मैक पीन दियां, तीलां बाल दियां, उधियां उंगलां दे पोटे काले हो चुक है हन। ते उधि अवाज पके तौर ते थथलोन लगी है। अपनी हिसे ओंदी साथ एकड जमीन चो, वो दो एकड पहले ही वेच चुक है, दो एकड दा ब्याना हो चुक है, छे ते आठ वरें दियां उधियां, दो दियां, हन ते अपनियां दों बालडियां नाल, जलंदर जेल दे बार मुलाकात दियो डीक कर दियो दी पतनी, अप तोरते पुलेख्यां, अनगेली, हास्से मजाग, देखा देखी, पैडी संगत, माप्यां दे प्यार दी अणोंद, नैतिक कदरां कीमतां दी काड दी मानसिक परेशान्यानू नशियां दे कारना ख्या गया है, पर जे पेंडू खेतर दे स्तार्ट प्रतिशत लोग नशिय दे सेवन दे शिकार हन, तायना कारनानू दुबारा कोखन दी लोड है, सरकारी नौकरी दोरान नशियांदा सेवन करन वाले, वेच्चन वाले, ते नशियांदी लोडनू पूरा करन ले, जुर्म ते कई वारी संगीन जुर्म करन वाले व्यक्ती, मेरी विशेश दिल्चस पी रही हन, नशियां दे कार्णा दा वर्नन गुंजलदार कम है, पर यतन हेटलिखे अनुसार है, इना कार्णा दी तर्तीप दे समस्या दे कुल हिसे चूं, इना दा पाग करमवार उपर थलेजा वद कट हो सकता है, पहला, पंजाबी जीवन विच किर्ट दी परिबाशा मन फी हो गई है, किर्ट दा मुल ते मान वी चला गया है, कमाई दे गैर कनूनी तंद्या ने सची सुची किर्ट नू तका दे दता है, प्रेश्ट समाज विच आदमी वी वस्तू बन गया है, पैसे दी दोड तर्ती ते ही दोड़ी जानी चाही दी सी, पर कुझ लोग अस्मा वलवी पजन लगे, पैसे कुझ हत्था विच इकठे हो नाल, मेहंगाई सिखरां तक पड़ गई, ते किर्टी दा काम चो विश्वास उठ गया, नौजवान बेरुजगार हो लगे, ते एगन ती पीड बन गई, दूसरा, नौजवान आली सरकारी नौकरियां दे बुहे लगपग पूरी तरांटो दिते गई, वपार ते उद योगवलों टेक्स ना देन कारण, इना नौकरियां दी होंद नौ बरकरार नहीं रख्या जा सक्या, इस हद तक प्रेश्ट समाजवेच प्राइवेट नौकरियां सोशन तो वद कुझ भी नहीं हन, उख्डया मन दा सहारा लेंड लगा है, नमबर तिन, बच्चेयां ते माप्यां दा रिष्टा टुट रहा है, तिडक गए सांजे परिवारां दा भी माडा पर बाप्या है, चाचेयां तायां दा डर मनफी हो गया है, ओ नौजवान जो पहला माप्यां रिष्टेदारां वड़यां विच रुजी रहन वड़ी ले टुट गई, बदल दे हालातां विच नौजवान इकल्ले पन जान साथी नौजवान दे साथ तकी सीमत रह गई हन, चौथा, इकल्ले पन दी मार हे ठाई इना परेशान नौजवाना नू नमी तेज जिन्दगी ने इशारा करके अपने वबाइल फोन ना, इंटरनेट ते फेस्बुक ने उना नौँ होर रा विखा देता है, जिन्दगी दिये ले नशियां दी लोर नाल मेल खान लगे, पन्यवान, उना काम चाड़ देता है, हर कोई मेनत मुशकत नूँ चाड़ के पैसे को मौन लई, छोटे रहां यतन करन लगा, इत्थी वास नहीं, नौजवान काम बिलकुल छड़ दे गए, ते लोडां दिन प्रती दिन वदाओं दे गए, छेवान, विद्या दे नालनाल पेंडू नौजवान पेड़ी, नैतिक कदरां कीमतां दे सबक्तों वी वंजी रह गई, पेंडू खेतर आपकांदी काट गिनती, ते चंगे दे आपकांदी अन्होंद इस समस्या दा कारण बढ़े हान, अन्तां दे प्रिष्टाचार कारण जिन्दगी दियां जरूरी लोडां लगातार मेंगियां हुदियां गईयां, खेती लाहेवंद तन्दा नहीं रहा, खजाना खाली हों सरकारी नौकरियां बंद हो गईयां हन, कम करन वाली पेंडू जीवन दी ले उखड गई है, नौजवान वेला ते बेकार बढ़न लगा है, उखडी जिन्दगी ते चड़ दी जवानी नू जिस लोर दी लोर सी नशे हो दी पूरती करन लगे हन, खपत ते बुरे पर पोस्त ते अफीन तो अगे निकल गई हन, चड़िया दिर्या जिस तरा लगातर कंडिया नू खोरदा रहन दै, उसे तरा 14-15 वरियां दे बच्चे वी नशेयां दी हड ने अपनी लिपेट चले ले ले हन, नशेयां दी रोक थाम लेई, यतना नू दो पा गांच वंडिय जा सकते, प्रिष्टाचार दी दरनू कटाया जाए, ते किर्ट दा मुल ते मान होवे, नौजवाना नू रोजगार मिले, सरकारी नौकरियां पेंडू जीवन दा अनिक खडवा अंगरें या हन, इना दी होंद नू बरकरार रख्या जावे, इना नौकरियां दी होंद ब पर बावशाली लेर चलाउनी चाही दिये, ताके इस माडे पासे नवे दाखले नू रोख्या जा सके, नौजवाना नू सेद देन ले, गंबीर ते सुहिर्द यतना दी लोड़। सजय नौजवान ग्रिफतार होई, जिड़े आप भी नशा करदे सन ते गोडियां, कैपसूल ते टीके, नशा करनवाले नू वेच देवी सन। तेन चार कटना मादा जिकर तस्वीर खोलनली ज़रूरी है, दो नौजवाना नू नशेयां दे वड़े बैग समेत ग्रिफतार किता गया, पुछ गिच दोरान सपश्ट होया कि कोई तीजा व्यक्ती, उना तो नशेयां दी टुआ टुआ टुआई दा तंदा कराउंदा ह उना नू प्रती बैग एक हजार रुपे दिते जान दे हन, बच्चे ते औरता इना गोलियां ते कैप्सूला नू परचून वेच वेचन दा काम कर दे हन, नशा वेचन दा तंदा हेठले पदर तक योजना बद हो चुका है, चौवी रुपे दी खांग वाली शीशी नश करन वाले नू असी तो सौर पेच मिल दी है, नशे दी लोड पूरा करन लई नौजवान जुर्म करन लग दे हन, एक बस दी चेकिंग दोरान नशीलियां दवाया नल परिया एक बैग मिलिया, उस बैग दा मालक लबबन लई चार नौजवाना दी तलाशी लई गई, चार नौजवाना विच्चों दो कोडों नशीलियां दवाया पाया गईया, अजए ही एक नौजवान कोल नशीलियां दवाया दा बैग दे दस अजार रुपे ब्रामद हुए, पोलिस नू शक होया के उन्हे अजवान एक होर बैग हुने हुने वेचिया है, एर अकम उसे थोक सेल लई, लाइसेंस हासिल करना सी, ते लोडीनदा तजर्बा सटिफकेट लैंड लई, उन्हें एर रकम ते होर पैसे किसे व्यक्तिनू रिश्वत वज्चों देने साल, अजए एक होर नौजवाननू जद पुछिया गया, के केड़े केड़े नौजवान नशा कर द ते उसने अजए वी पच्ची नौजवाना दे नाम लिखवा देते, प्यास दे छिलक्या वांग अजए हर कटना, नश्यां दे बहुत वद गय सेवन, ते समाज दियां कई परतानू खोल दे, अजए आ क्यों है, नौजवान पटक क्यों गय हन, इसनू केवल अंगेली ते हाणियां दा दबाओ कहके टाड़या नहीं जा सकता, अजए ही सोच समाज दे दुखांत नू जर्बां दे रही है, दरसल नौजवानना कोल रुजगार नहीं है, प्रिष्टाचार प्रस्थितियां ते नवीन जिंदगी दियां सुक सहूलतां, जदोना दी चार हजार काले तान ते किर्थ विचकार होई जदो जैद विच आज किर्थ हार गई है, उदा मुल्ग वाच किया है, ते उदा मान वी टुटा है, ही माचल परदेश ते राजस्थान विच अजवी पच्ची ते पंजाब पैसे दे सिक्या नालता आर्मिक स्थानांच मत्था टेक्य जानता है, पच्चमी बंगाल विच जे बास्ता किराया दो रुपए पचासी पैसे है, ता कंड़क्टर तो आनू हर हालत पंदरां पैसे वापस करेगा, पर पंजाब विच अंगिने पैसे दी रफ्तार इनी देज है कि इना सिक्यां दी होंद मिट गई है, इथी बस नही वड़े नोटा ने छोटे सिक्या नू बेज़त करके लोब कर देता है, समेधियां बदल दियां पैडांचों अज किर्ती नू के नानल वेख्या जान लग गया है, अजाई हालात नौजवाना दा किर्त च मननी लगन दे सरकारी नौकरियां पंजाबी जीवन दा अटोट हिसा रही हैं, इना दी होंद निरंतर मिट दी जा रही है, इना दे बदल च प्राइवेट नौकरियां शोशन तो वद कुछ भी नहीं हैं, तुसी उस स्कूल वेच जाओ, जिते तुसी मैट्रिक जा हैर स्केंडरी दाइम साइंस दान जिस तरां पंचियां दे पेरानाल रिमोट सैसिंग पत्रियां बन के उना दियां उडानानू वेख दे ते नापदे रंदी हन, इसे तरां पिछले पंदरां वी वर्यांच, इना स्कूल लांचों पास होई नौजवानानू वेखो, तां स्पष्ट स्थिती त अनू नजर ओन लगेगी, साधा सुबा ते साधियां आधता भी नशियां दे तरातल दा अदार बन दियां हन, साधा इतिहास गौरव मई है, पर जिस मोड ते असी अज खड़ियां, उस वेच गौरवता दी बड़ी काठ है, साधी सोच निज तक सीमत होके रह गई है, अचते बोलनली मौका मिल दे, तासी पाइक नयाद युदारन दे दननेयां, लेकिन जे सडक दे, किसे दे सिर्चों खून वगरेयां, तासी गर्दन कुमा के लंग जाननेयां, असी प्रिष्टा चार विरुद्धी संस्था दे ओदे दार बनके, पहला कम विजिटिंग का काड बनो अन्दा कर दियां, उस काड नू दो नंबर दा तंदा करनवाले बंदे नाल छोहा के, उस तो पचीती हजार रुपे कडवालें दियां, साड़े ते उस व्यक्ती दोहां दा आर्थिक पार आम आदमी ते पैंदा है, समाज वीच जेंग्यां कई गलां समुंदर निरंतर तैर रहे नहीं है, प्रेश्ट ते खास बंदे लेई, ए लेरां मधूर ते मिठा संगीत पैदा कर दियां है, जदोंके किर्टी ते आम आदमी लेई, इहू लेरां खतरनाक समुंदरी लेरां दा रूपतारन कर लें दियां हैं, अज प्रांत दा इहो दुखांत है गरीबी कारण किर्ती दीती दा व्या नहीं हुन्दा ओदा पुत्व देशां विच पटकदा है ते आप उच्छतां ते रुखा नाल लटकदा है असी गुण गुणोंदे ताहां बलिहारी कुदरत वस्या लेकिन साधियां अखां पदार था ते टिकियां रेंदियां हन कला ते कोमल कलामां दा सड़े जीवन नाल कोई राप्ता नहीं है अक्तूबर मही ने दुजे परांतां दे पंज व्यक्तियां नाल मिलन दा मौका मिलिया सार्या नहीं पंजाब दे लैंड्सकेप ती पर्मी तारीफ केती दो व्यक्ती ता मुबाइल फोन वेच चोने दे खेतान यांत स्वी रंखेची फिर देसन चोने दे हरे हरे खेत होली होली सुनेरी रंगच बदलन लगदे हन ए द्रिश कुदरत दे सुहपन दाद पुत नमूना हन अगेते पछेते खेत हर्या पीलियां ते सुनेरी पटियां दा सुन्दर द्रिश पेश कर दे हन पेंडू खेतर विच कुम दे मेरे एक साथी ने खजूर दा रुख देखके मैनू समझाया के इकले इकेरे ए रुख पुरातन रस्तियां दा संकेत हन अरब देशां दे सुधागर वपार करनों दे ते जिथे जिथे बैठ दे उथे खजूर दे बीज डिग पेंदे इक तों दुझे इना रुखां कोल जान देया पुरातन रस्तियां नू अजवी उक्रिया जा सकते चटपट मेरे दिमाग चे कई कुछ कुम गया ससी, सोनी, पुन्नू, महिवाल, हीर दमोदर ते हीर वारस, बाबा फुरी ते पाई गुर्दास साड़े सब्याचारदियां जेंगा सुगंदत शीशियां हन जिनानू बार-बार माननू दिल कर दै मेरी ती हास्विच बहुती रुची नहीं है लेकिन जदवी मैं खजूर दे रुखनू देखदा ता चटपटो मैनू मेरे सब्याचार नाल जोडदै यादां दी महक, खुशियां दे सदीवी ते अमीर खजानने हन इकले इकेरे खलो ते ए रुख पाने सहज ते सदारन जिन्दगी दा परतीख हन साड़े समाजिक समागम दिन प्रती दिन मेंगे हुं दे जा रहे हन विदेश जान दी लालसा ते कुछ व्यक्तियां दी शेर विचागी जैदाद ने व्यावरगी पवित्तर असमनू बहुत मेंगे पा खरीद लिया है व्याश अबदनू असी शगन करन, चुन्नी चड़ाउन, लेडी संगीत, अनांद कारज ते रिसेप्षन आद कई पागांच वंड लिया है खर्चे ते शराब दे सेवन पक्खों हर हिस्सा ही पूरन व्या है व्याश में सोने ते कीता जन्दा खर्चावी, साड़े संजम ते स्यान पूते वड़ा प्रशन चिन है समाच विचरद्यां हर वरग दे व्यक्ति नू ए दोड दोडनी पैंदी है आर्थिक तोर ते टुट्या बंदा जिंदगी दी सार्थिक दोड चो उखर जन्दा है ते नशियां वालो दा चुका हो जन्दा है नशे मादा परून हत्या विदेश जानली बे जोड व्या ते पुत्तर दी लाल साच अलाद प्राप्ती दे यतन हर समाजिक कुरिती दा वड़ा हिस्सा और थंडा रही है पामें इसवेच ओदी आपनी कोई वी अंगेली ते कसूर नहीं हुआ इक व्यक्ती मेरे दफ्तर आया ताओ दे हाथ वेच कलाई ते लगे वड़े कट दी फोटो से कटी गई चमडी दियां तैयां ते खोन दे रेशे इंज नजराओं दे सन जिमें फोटो सर्जरी दे विद्यार्थियान उपड़ा उनले खिची गई हुए उस व्यक्ती ते मानसिक तनावए ना सी कि मुँ कुझ भी न बोल सक्या मैं पुछिया लड़ाई हो गई मुकदमानी दर्ज होया जब बंदे नी फड़े गई परेना विचो कुझ भी नहीं सी दरसल उस व्यक्ती दे बाप नू एक वचोले ने वर्गला ले आ सी जिसनू उधी पैंड ने कॉलेज तों वापस कारोने या साच्वी काल बुलाई सी तीजे व्या ले पंदरां को देना ले आए वदेशी लाड़े दी तस्वीर वखाई गई छोटियां दोमेतियां ते बार मीच पढ़ दे पुत लई वदेशी सुपने वखाई गई सन। हफते वेची उन्हें अपनी छे एकड़ पोईं बहत्तर लाख दी वेच दिती वी लाख रुपए व्या ते खर्च हो गई ते बाकी रकम वीजा ते हवाई टिक्टा ली राखमी रख ले गई ओधी तीप हमें एम्मेदा इम्तियान पास कर गई पर उस जिंदगी दे इम्तियान विच लुड़क गई सी उस व्यक्ती दे पहले वे आहां ते उमर दे फर्क दे शंका जाहर कर देयां अमबैसी ने उदी वीजा अर्जी रद कर देती दो तिन वरे दफ्तरा विच पठक देयां उदी पुत्तर ने कोर निराशा ते मजबूरी दे आलमच अपना हाथ शीशे ते मारें ते एहो फोटो लेके उदा पाप मेरे दफ्तराया सी इस जखम चो मैं उदी ती दे मथे दा जखम विखन दी असफल कोशिश की दी शराब दा बहुत वद सेवन वी नश्यान दी रोक थाम च वड़ी रुकावट है कई लोग शराब पीननू तंदा समझी बैठे हन पंजाब दे हर पिंड विच पांजतों दास का रजई हन जिना दी सारी जैदाद पिछले दास पंदरां बरेंची शराब दी पठीच जल चुकी है उना परवारां दे बच्चेयां ते औरतां दा की कसूर है केड़ पविख है आस्तन तोर ते प्रांत विच प्रती पेंड शराबियां दियां विद्वावां दी गिनती दास्तों वद है कॉल जांत युनिवस्टियां दे समाजिक शास्तर दे विद्यार्थियां जे कर इस विशे नू लेके मास्टर्स डिगरी करन ताम प्रांत दी अत्यंत उदास्त स्वीर साड़े सामने आएगी पंजाबियां च बौत कट पड़न दी रुचिवी जिंदगी दे सार्थिक वहा च वड़ी रुकावट है रंग मंच एक जेया प्लेटफॉर्म में जो समाजिक तुर्टियां दी निरंतर पेशकारी कर दियां मनुख नू सोचनली मजबूर कर दे ओसानू वर्त मांदा ऐसास करोंदा पूत काल ते पब एक दुमा नाल जोड़दा है रंग मंच तो प्रापत होन वाली सूज दी काटवी साड़े जीवंच निरंतर रड़क दी रंदी इस वरे दिवाली दे दिनांच तोफे लेंड देन वाले आनू वेखदा में बचपन दी दिवाली दे दिना विच्चला गया रत्तू कुम्यार जद दीवियां ली मिटी लेंड जांदा तासी योदे मगर-मगर हुंदे असी पिजी मिटी दी खुशबूनू मान दे ते कुम दे चकनू टिक-टिकी लाके वेखदे रंदे दीवे बनदे ता साड़ी समझ चौंदे पर जद ताया रत्तू खां चौ मुखिया दीवा बनओंदा ता साड़ी सोच पल्टा खा जांदे लेकिन जदों मशाल बनओंदा ता बाल मन फेर विश्वास्ट आ जांदा सिर्थे दीवे आंदा टोकरा चुके जद तायी रेम ती वेडेच वड़दी ता मेरी दादी मानू उच्चिय वाज मार दी टोकरा ला चुन्नी नू दोहां हत्थांच फाड़के दादी मानू मत्था टेक दी चा तरके मान दीवे आनू पाणी दी परिबाल्टी चुपे ओंदेंदी दादी माने रेम ती गल्लान लाग जान्दी यां मैं पाणी चुपे जे दीवे आन दी खुश बोवनू मानन लाग जान्दा मा परोला फेर रही हुंदी करकर दीवे वंड़दी मुडदी हुई रेम ती फेर साड़े कार रुख जान्दी मिर्चांदी या चारनल रूटी खान्दी उची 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 गल्लां कर्दी चा पीमेंगी रेम ती ये मान दूरें पुछ दी ते होर होन उदे बोलांच सचे सुचे रुजगार ते कम मुकालेंदी टनक ते मैक वी हुंदी उदे बोलां तो उथ शाहित हो के चुल्ले वीच लट-लट अग माच रही हुंदी आज ता लोकी वडियां कारां विच मैंगे गिफ्ट लदी फिर दे इना दीवियां ते ताई रेम ती कोडो मूँपो आंके लंग जान दी हन अध्यापकां दी निरंतर काट रही गिनती ते चंगे अध्यापकां दी अन्होंद कारण पेंडू खेतर दी सिख्या पर नाली डग मगा गई है विद्यार्थी नैतिक कदरां कीमतां तो वन जेरेन लगे हन दस्वी जमात दा एक पीरियड याद आया जदोंसी अपने अध्यापक नूँ उस दे नाम पड़न दी जिद केती सी साध्ये अध्यापक जमात नूँ ग्राउंट चिले आयाई उना मनी प्लांट देक पत्ते नू तोड़ेया ते गिल्ला करके उनू कागस दे टुकडे वांग पाल लिया अंदरों हरे रंग दे गुद्दे नू वखा के कैन लगे इसनू क्लोरू प्लास्ट केन दी हन पत्ते अपना पोजन के में बणों दी हन उना ने इस किरिया नू बाख हुबी समझाया उना पौदा वी ग्यान दिया होर किरिया मां फोटो रिस्पेरेशन ते फोटो पिरियाडिसम बारे वी दसया जो पामी कॉलेज दी पड़ाई दा हिस्सा सन उना ने साधी एक सै पाठन तो गीत वी सुनया चर्खा मेरा रंगला विच सोने दिया मेखा फिर क्यान लगे तुसी फोटो सिंथेसिस बारे पुल जाओगे कापियां ल्याओ ते लिखके वेखलाओ दोडो शूट पक दड़ जै मच गे दो तेन विद्यार्थी उपरों थल्ली डिगे हसन हसोन वड़ा महाल बन गया पीरियड खतम होन तो पहला उना साननू शाम वेले टेलिवीजन ते ओन वड़े हिंदोस्तान ते पाकिस्तान होकी मेच बारे वी याद कराया उना सड़े उदास देननू वी कई रंगांच रंग देत्ता सी लेकिन आज जाद वे दियार्थियां दा देल उदास उन्दै ता नशीलियां गुलियां ते कैपसूल उना दा सुवागत कर दे विद्यक दारे नौजवानानू से देन ते जीवन जाच दे पूर्ने पौन लई महत्तपूरन प्लेटफॉर्म हान मुडली विद्या इस सफर दी चंगी शुरुवात वांग है साहितकार प्रिंसिपल जुगिंदर सिंग साल 1995 दोरान अपनी उर्दूदी किताब चप पौन लई सहार्न पूर्वेखे मोन लाल नामी परकाशक कोल पौनचे किताब दा खरड़ा फ्रोल दे फ्रोल दे उ प्रिंसिपल जुगिंदर सिंग दी खुश खत लिखाई तो परबावत हुन दे गए कुजी सफे पल्टे सन के परकाशक मोन लाल दी दिल्चस्पी विशे तो सुन्दर लखाई वल बदल गई सी मेरे उस्ताद अक्खर पौन्दिया कलम ते कलाई नू किमेक मोना है बहुत जोर देके समझों दे सन मोन लाल ने बचपन दी बहुत पुराणी याद प्रिंसिपल जुगिंदर सिंगनल सांजी की ती उना एन गैन वली शा मुखी लिपी दी पंक्तीनू लिखे विख्या उन यादां दे सुमुंदर चे डूंगे उतर गई सन जेत उसी बुराणा मनावुत मैं अपने उस्तादली दो मिंट इबादत करलमा जिना कोड़ों मैं साल उनी सो पैंती विच गुज्रामवला जिला लायलपूर्तों प्राइमरी दाइमत्यान पास केता सी उना एनकां दे मोटे शीशियां वेच दी प्रिंसिपल जुगिंदर सिंग दे चेरे ते टिक्ट की लगा के पुछिया दरसल ओ उस्ताद प्रिंसिपल जुगिंदर सिंग दे पिता मास्टर दिवान सिंग सन ते आपो दो में प्राइमरी तक दे हम जमाती सन जो साठ सालां बाद पहली वार मिले सन जिन्दगी दे इस अन्सुखा में मोड़ते सानू अजहे उस्तादां ते विद्यार्थियां दे पाए पूर्नेयां ते चलन दी लोड़े की तुसी नशियांदा तरा तल्फिक्का करन लई कोई यतन करोगे जे तुसी अजहा सोचया ता खजूर दा रुक, दीवा, रतूखा, रह्मती, साइन्स अध्यापक, स्तीश कुमार, ते मास्टर मद दिवान सिंग तु अड़ी अगवाई करन गे तान बाद सरदार गुटप्रीत सिंग तूर लिखत पुस्तक जीवे जवानी दा अगला लेख है नशियां दे मन्हूस परचामी बरनालेवेच साल 2011 जनवरी महीने दुरान पुलिस ने छे औरतानू ग्रिफतार की ता वुना कोल नशिलियां दवढ़ैं़ दिया शीशियां ते गोलियां दे वी वी पच्ची पच्ची पत्थे ब्रामध हुए सन वो मोटर साइकल स्वार नौजवानना नू खत देके रूक दियां ते 21 शीशि ते गोलियांदा पत्था फडाई जन दियां अते सौर पया लेलन दियां सन। इना नौजवानानू नशीलियां दवायां वेचना इना ओरतां दा तंदा ही है। शाम वेले कंटा दो कंटे खास थामा ते इंज कुम्णा ते जे हजार रुपै दी कुल विकरी हुवे ता दो सो रुपै कमाई हुजान दिया। उना विच्चों दो औरतां तां हफ्ता कु पेलनाई जेल चु आया सन। एवी स्पष्ट होया के लुद्याने शेर्थुए दवाया वेचन वळा व्यत्ती वड़ा मुनाफा हासिल कर रहे है। तो आटु आई ते वंडवंडाईले वकरी लोग सामने आई। एक अटना समाज दियां कई परतानों खूल दिया है। रहे हैं के समाजिक दिया व्यत्ति प्रस्थितियां कशर नशियंदा मारूपरबाव होर वी का तक हूँ लगया है। पहलां-पहलां संज परवार ते संज कमा कारां वेच जे कोई व्यक्ती नशाकरन लगदा है। तो दा परिवार सांजे परवार दा सहारा लेके जीवन किनारे पॉंचन दा यतन करदा सी लेकिन अज टुट गए सांजे परवारां ते लड़ खड़ा गई आर्थिकता ने अजई परवारां लेई खड़े पैर टेर सारिया मुश्कलां खड़ियां कर देती हैं प्रिष्टाचार ते बेरुजगारी दी मार हे ठाई इना परिवारां दी होंद असमान चो टुटे तारे वांग है एक मुहला नवासियां ने समुहक रूप वेच एक औरत वरुद शिकायत किती के उदे कर बारले बंदियां दा आउन जान रंद है जिस नाल साड़े बच्चेयां ते परिवारां ते बुरा परबाप पेंद है उस ओरत ने इकल्यां गल करके स्पष्ट किता के मेरा पती नशियां कारंद दासवरे पहला मर चुक है अपने तिन बच्चे पालन लई मेरे कोड़ोर कोई चारा नहीं है हुन मैं बार अंदर आउन जान देवी समरत नहीं है इस परवार दे दुखांत दा अगला वर का साड़ी गैरत नू गंबीर जखमी करन वाला है अते गंबीर सुवाल है के औरत दे इस दुखांत दी जिम्मेवारी कौन लाएगा ए पिछले वरे दिसंबर्दी गाल पती पतनी दे चगड़े सबंदी एक कनाल जमीन वेचन दे सुवाल नाल व्योत्ता जीवन पहले साली टुटन के नारे आप उज्जा सी दरसल उस औरत दा पहला पती शिराप पीन करके सड़क दुरकटना चमार गया सी उदे सौर्यान ने एक एक कनाल जमीन माँ पत दे नाम लवा के उसनू अगे बठा देता बच्चे वली जमीन नाम करौन लगयां उना शर्त लाई के ए जमीन वी वरे वेची नहीं जा सकती इक कनाल दी कमाई नाल बच्चे दी पड़ाई दा खर्चा पूरा किता जावे दूसरे जमीन दे टुकडे ते अज़ाई कोई शर्त नहीं सी वो दा दुजा पती नशाई है ते जमीन वेच देना चोंद है इहो लडाई दा कारण है उस औरत दी गोदी चुके डेड़ साल दे बच्चे दे पैरां ते लीराल पेट के सेब्बे बनने होई सन उस बच्चे दा एक पैर मैनू सामनियों वखाई दिन्दा सी साट के में लगई मैं उस वरत नू पुछया ताउने दस्या के नहीं साट नहीं बूट है नहीं पौन नू उदा बोल पा रहो गया उदा उत्तर सुनके यहों लगा जिमें वीवरे शर्त वाली जमीन दा टुकडा वी विक चुका हू जन्वरी दे अखेरले दिना दी गल्ले दिन दे छुपा वेले चार नौजवानने रुमाल नाल मू टक के खिडोने पिस्तौल नाल स्कूटर स्वार पती पतनीनू लुट लेया ओ दोमांदा पर्स पतनी दियां वालियां तियो मुबाइल फोन खोके ले गई अगली स्वेरे वालियां दा जोडाओना मुगे वेचिया चारा विच्चों दो नौजवान बार्मी विच्चों फेल होके प्राइवेट इम ध्यान दे रहे सन ते दो उसे स्कूल दे दसमी जमाद दे विद्यार्थी सन वड़े दो में नशीलियां गोलियां ते कैपसूल दा नशा कर दे सन ते उना ने छोटेयां नू हेर कलर कराउन ते को मन फिरन ले उपरोकत वारदात ले प्रेर ले आ सी अज़ें यां कटना माँ पिछे होर वी बहुत कुछ लुकिया छे प्यार रह जान दा है इसे फर्वरी दी गाल है पुलिस विबाग चिसे पाईयां दी परती ले फिजिकल टेस्ट दा आखरी देन सी सब तो पहला वी वी नौजवानानू सोडां सो मीटर दोड ले पजाया जान दा जो उना सड़े छे मिन्टांच पूरी करने हुं दी सी इक नौजवान शुरू तहीं बहुत तेज पजिया जिमें ए सो मीटर दी ही दोड हुए मैं उदी ये गलती अपने साथी अफसरनल सांजी कीती हर गेडे उदी रफतार कट दी गई पर फेर वी ओए दोड ती चाली सेकिंड पहला पूरी करन वड़ा सी जादे फासला पंदरां को मीटर रह गया तो ओगेडा खाके ट्रैक्ट यों डिगया जिमें कोई उड़दा परिंदा शिकारी दी गोड़ी नाल डिगदा है इत्थोए दोड रिंग के भी समय सिर पूरी कीती जा सकती सी पर ओजया भी ना कर सक्या मुडली सहाइता तो बाद जादो सुनू टीका लगाया गया ता दर्द मैसूस कर दे उन्हें खुद ही किया के मैंनू कोई दवाई ना दियो मैं नशा किता हुए है तीसरे दिन मैं उन्हों दुभेरतो बाद अपने दफ्तर बुलाया अते नशा करके दोडन दा कारण पुछया एवी मैसूस कराया कि उसरीरक तौरते पूरी तरां फिट है लंबी ते उची छाल मैं असानी ना ला सकदा दोड़ प्रती मैनू थोड़ी शंका से उमर दी हद पक्खों ए आखरी मौका होन कारण मैं गलती कर बठा दोड़ ते पच्ची वरे उमर टप जान दी हद कर देयां गल कर देयां उप भी रोण लगा रोजगार हासल करन लई इस तो वद मानसिक तनाओ मैं पहला कदे नहीं वेखिया से उनू दिलासा दिन दियां मैं विशा बदलन लई कंट्रोल रूम तो दिन दियां कटनाओ वारे पुछन लगा दो एक्सिडेंट होए पर बंदे बच गए एक मुंडा जैर पी गया सर दाखल करवा देता है एमर जन्सी चा आखरी बोल मैंनू रसीवर रखदेनू सुनाई दित्ते ओदे मामबाप एमर्जन्सी दिबार बैठे सन फॉज ते पुलिस ती परती लेई कई वार कोशिश किती पर नौकरी नहीं मिली फेर जन्टा मगर लाखे 6 लाख रुपया फास गया प्यो ते माने करमवार इक-एक कारण स्पष्ट किता जिद्धन दिया परती शुरू होया रोजी अपनी लंग गई उमरनू चूर दारंदा सी पतानी केडे वेले दवाई पी गया मान दियां खांचों दो तिन हंजू पाणी दे तुपक्यां वांग फर्ष्टे डिगे सन मैं हस्प्ताल तो बार निकले आता बतियां जग चुकियां सन बदल गार जरेया सी लिश्क दी बिजली दा चानन काले बदलांते पया चराट्टे दार मी नाल गड़े भी पैन लगे एमरजंसी दे दर्वाजे थरके मेरे पंजाब अजय हालाता विच की तैनू लोक नायक दुल्ले दी मान लद्धी वांग ड्रोने सुपने नहीं ओंदे तेरे सिर्थे मंड्रोंदे वाव रूले तैनू दिस्दे क्यों ने सुक्किया स्मुंदरी लेराने तैनू हालों बेहाल करतीत य तेरे सुहपन दे गीत गौन वले बच्चे रा पठक गय ने उनना दे साशक ते रा दसेरे केडी नीन सुत्ते पैने तू बोलदा क्यों नी, जे तू इंज चुपपी रहा, ता तैनू बुलाण वालियां हजारां अवाजान दे, सदीवी खमोश हो जान दा, बहुत वड़ा खदशा है, तानवाद चीवे जवानी पुस्तक दा अगला लेख है, नशियां दी काली बोडी रात कालीज दे दिनां दे गल है, पंजाब खेती बड़ी उनिवस्टी लुदियाना दे खोज के इंदर च, मिटी रसाइनेक विग्यान, स्वाइल केमिस्ट्री दा प्रैक्टिकल करोनियां, साधी परफेसर साब ने पहला पानी लगी, कंक दे, खेत ते योरिया खाद दा छटा देता, ते फिर सानू पुछया, नाइट रोजन दी किन्नी मात्रा जड़ा राइं पत्यां तक पहुंचेगी, किन्नी गैस बनके अकाश्च उड़ जाएगी, ते किन्नी मात्रा तर तीचर इसके व्यर्थ हो जाएगी, सानू डौर पा और होई वेख होना समझाया, कि ए अ संकडे कठे करना ओखा काम है, पर चौवी कंटेयां बाद कंकदे कोमल पत्यां दा निरंतर गुडा हो रहा रांग, इस गालदा संकेत है कि पाई गई खाद पौधियां तक पहुंच रही है, इसे तरह नौजवान पीडी ते नशियां दे दिते जारे छट्यां दे कातक प पर बावांदी मुकमल तस्वीर पेश करनी ओखा काम है, पर निरंतर वापरियां कटना ओँ, संकेत के इशारियां तो अगे लंके सानू लगातार खबरदार कर दियां आ रही हैं, इस लिखत वेच कुझ अज़ियां कटना ओँ वर्नन करन दा यतन कीता जा रहा है, इक आप उधी छोटी पैन ते माम बाप मेरे समने बैठे सन, दरसल उसता छोटा पर अनशियां दी लिपेट चा चुखा सी, ते ओ मापयानू मरंदी तमकी देके पैसियां दी मंग करदा रहन दा सी, उसने कार दियां कई चीजां चोरी चुके वेच दियां सन, मैं पुछे अगे राख दियां, दो हस्पतालांदा रिकॉर्ड पेश केता, जित्ते ओ दो वार जैर खाके दाखल होया, ते बाच गया सी, उने छोटे प्रादी हाथ लिखत अरजी वी विखाई, जिस्च उने प्रादे मापयोदा नाम लिखे, तंग परेशान करन दे दोश लाए सन, एक बार महले दियां, दास पंदरा औरतां, बच्चेयां समेत, मेरे दफ्तर पहुंचन तो पहले इंखडियां सन, एक निश्याई औरत दे पती ने एक कमरे वळा अपणा कारवेच देता सी, खरीददार पाटी रात नूँ एक ट्राक ले आके, ओदे परिवार नूँ समा अन समेत, दूर छड़ के मकान दा कबजा लेना इसी, बौधियां गल्ला कर दियां उना ओरता नूँ में पुछया, केडा केडा नशा कर दाय दा पती, गोडियां गपे, शीशियां कैपसूल, शराब, कबाब, अफीम, फूम, जुआ जा, ते लेटरियां, फैटरियां, परता नूँ खोलया, इस एकाठवे चो औरता वी शामिल सान, जो अजय पतियां थो तांगा के जिन्दगी दे सफर चों अकड़ दियां, देव पार दे अडियां ते डिग पया हन, इंच ही नशियां दे मन्हूस पर छावें लेख पड़के, इक औरत टेलिफोन ते समा ल है कि मिलनाई, टेलिफोन ते सिस्क दियां उने इननाई दस्या सी के मेरा पुतवी पैड़ी संग चिपा गया है, मैं उस लड़के नू शराब ना पीन बारे समझाण लगा, नहीं ए गल नहीं, उस मा ने गोडियां ते कैपसूलां दे दो खाली पत्ते मेरी मेज ते रख जंकिया, दुवाईया खान लग पिया, एदी हाथ पर कंब दे रंदिया, नू पेके जा बैठीया, हर गल दस्याओ गंबीर हुन दी गई, दो कप चाक मैं होर मिलन वाले आनू दस मेंटली रोक दिता, उदी मानू भी बार उडीक करन लिया ख्या, उदा हाथ पढ़के मैं उस तो कई प्रशन पुछन लगा, पिंड दे किन्ने कू नौजवान नशा कर दे हन, पंजाब पचवंजा, बिना मेरे पुछियाओ, उँ उना दे नाम भी लेंड लगा, एखो लेख पढ़के एक कॉलेज विद्यार्थन अपनी सेली नू नान लेके दफ्तर में लड़ा उने वेखिया हन, मैं पुछिया कि थे, मेरे हथो पैन फढ़के, मेरी कपी थे यो नक्षा बना लगी, एक गोल चक्कर मारके उसने लिखिया, बस स्टैंड, दूसरे पास ये अपने कॉलेज दा नाम लेक देता, फिर उस सडका थे भी हम बना लगी, उने दस बारां या निशान है, पर इस समस्या केवल पुलिस दे ही वस नहीं है, नशियां दी हो रही, बरा अम्दगी, नदीना दे पत्ते सुतन वांग है, जदो के समाजिक हालात, अजेग्या कुरीतियां ले, जरखेज जमीन त्यार करन ले, निरंतर यतन शील हन, नवंबर दा पहला दिन छिपन दा विला, मैं अपने सहाइक नू नाल लेके खेतां वलनू सैर करन लगा, बाजरे ते चरी दे दुम्बेयां ते आए खेत नू पाणी लाग रहा सी, इस खेत दी बुकल्च नरमे दा खेत, फिक्के हरे रंग दी गोच पीले ते लाल फुलाने मेरा त्यान के परिया खाल एक मोड कटके चरी बाजरे दे क्यारे च दाखल हुंदा हुंदा, छोटियां छोटियां लेरां दा सुन्दर द्रिश पेश कर रहा सी, वक दे पाणी दी सता ते तितलियां मंडरा रहा सन, चरी ते बाजरे दे दुम्बेयां ते कालियां पेलियां चिडियां दा एक जोडा चै चोहान लगा एक बाजरे दे सिट्टे ते ब्याट दीते दुजी चरी दे दुम्बेत ते ते फिर दुमें उड़ उड़ के कई वार अपना अपना स्थान बदल दिया रहिया मेरे सहायक ने मेरा त्यान मोड़िया उसते हाथ विच एक चोड़ा सी जिस विच लोमो टिल गूलियां दे पंदरावी पत्ते सन उने होली जी दसिया अपनू वेहके उस व्यक्ती ने चोड़ा नर्मे देखे च सोड़ देता सी हुने हुने मेरे कड़ों लंगे एक सतर कू साला बज़ुर्ग नू में आवाज मारी चिट्टा सफैद दाड़ा किर्त दे लंबे सफर जो गुजरिया पतला चांटवां सरेर मैनू शक होया के चोड़ाए ओदा नहीं हो सकदा लेकिन मेरे पुच्छन तो पहले यो बज़र्ग बुलिया कि उस तो गलती हो गई उन्हें दस्या के खेतांच कम करदाओ पोस्त खान लगा पोस्त ओखा मिलन कारणों स्वेरे शाम इना गोडियां दाई के पता खालन दै मैं पुच्छिया के गोडियां लेके तुसी खेत विच्कियों को मुद्यों फुटियां फटियां चुगावियां ते कपा नर्मा पुट दे बंदे वी ये पते खरीद लेंदे हन। मंडरौनियां तितलियां चरी बादरे ते सिटेयां ते खेट दियां चिडियां पर होनों थे कुझ भी नहीं सी। जदों कोई फर्यादी दरखास लेके आंदा है तब मैं पहला होदा नाम पढ़दां ते फिर अरजी दे विशे ते सरसरी निगा मारदां। कई विशेई दिल टुम्बवे हुन देहन पती ते पुत्तर वलों तंग परेशान करन बारे एक औरत दी अरजी दा सिर लेक सी। इक अधखड उमर दी औरत शैर दी टेंपू योनियन नेडे एक ब्रोटे थले चुला ते गैस राखे चा वेच के गुजारा करन लगी। उदा श्राबी पती स्वेरे स्वेरे आंदा ते चा करन वाले पांडे ते सलंडर वेच के बोतल्या लंदा। उदा पत शामनू आंदा ते हथो पाई करके दिन दी वटत खो लंदा। उन शीलियां गोडियां ते कैपसू लंदा दी हो चुका से। मैं पुछे मुश्कल किया। उन्हे क्या की करा। पती पांडे चुके पाई जन्दा है। जद मैं ओदे मगर पाई दियां तब उत पैसे चुके ले जन्दा है। ओदी आविच पंजाब दा दुखांत चुपया हुए। रेटायर्मेंट तक पुथ वल्लों जानमाल दी रख्याब भारे। इक स्कूल अद्यापका दी अर्जी दा विशासी। उन्हें कल्यां गाल करन ली बेंती किती। जाद उस विद्वा द्यापका दा पुथ दस्वी जमाद दी प्रिख्या विच मेरिट सूट ची चाया तो उन्हें स्कूल च लड़ू वंडे ते कार जाके गरीब गुर्बियां नहीं लंगर लाया सी। लेकिन कॉलेस चाके ओधा पुथ नश्यां दी लपेट चागया। लपेट वी अजई के कुछ वर्यां चीज जिन्दगी नू लंगडा कर गया। कार दी जेडी वी चीज समने अंधियो वेच दन्दा। चोरियां ते लुट्टां खोहां उदी जिन्दगी दा हिस्सा बणन लगे। ओधे नश्याई साथियां ने उनू सला दिती कि अपनी मानू मार दे। ओधे वाली नोकरी तैनू मिल जाएगी। फिर नशेक रिदनल पैसे दी कोई थोड नहीं रहेगी। उन्हें इक वार मानू मारन दिया सफल कोशिश वी किती से। दुख दस्तियां दस्तियां उरोन लगी। ओधा मूं हंजुआ नल तो ता गया। उनू स्थेर करन लई मैं उस तो त्यान हटा कि हूर लोकानू मिलन लगा। अचानक मैं वेख्या कि वो उंगलां दे पोटेयां थे कुछ गिनदी गिनदी बोल रही सी। तेरा, नहीं, नहीं, चौदा, मैं पुछिया कि हाले चौदा मी ने रन्दे ने रेटायर्मेंट। उफेर रोन लगी। नशे पंजाब दी जवानी ते मामा नाल सुलूक अजया करंगे। कदी चित-चिता भी नहीं सी। नशे ने सर्वन पुत्तर वरगे मजबूत रिष्टियान यां तंदानु वी तोड मरोड के पठी विच चोक देता है। अठाई कु वर्यांद एक नौजवान ने थाने आके अपने बाप दी गुमशुदगी बारे रिपोर्ट लखाई। ए नौजवान नशेयां दी पूर्टी ले बाप कुडों पैसयां दी मंग करदा रेंदा सी। हालात हत्थो पाई तक वी अपड़ जान दे सन। वो अपने हिस्से दी जैदाद अपने नाम करौन दी जिद करन लगा। रिष्थेदाराने सला देती के जैदाद स्कूल च प तर त्यार होन लगे पर अमल नहीं हो सक्या। उस व्यक्ती ने अधी रात वेले बापनू मार के खेत नाल लग दे पशुवां वले कोठेच दब देता। आप ओधी जुत्ती पाके सुवे सुवे तुर्दा गया ते जुत्ती ला के वापस मोडाया। दोस्ता नू नाल ल ते फेरेस गल उते पक्केत और ते मिट्टी पॉंडले उन्हे थाने रप्ट लिखवाई सी। कटना दी छानबीन कर दियां उदे हत्थों ही बाप दी लाश नू कडवाले आ गया। मिहिन्ने को बाद उस नौजवान ने जेल चे खुद कुशी कीती। दो वरे पहला उद मां दी मौत वी शक्की हाल तां छोई सी पर रिष्टेदाराने जल्दी नल ससकार करवा देता सी। नशे इना तिनना लाशानू वेंगी विच पाके पंजाब दे पिंड पिंड तुरे फिर दे हन। परून हत्ते अवरुद यतन करदे लोको तुसी इना पंखडियानू किते सुटना चौन देओ। एक नौजवान दी दास्ता है जो मुंडियान नल रलके गोडियान ते कैपसूलन दा नशा करन लग पिया सी। उदा व्या होया पहले ही देनों दे साथियाने उनू मुबा पियल फोन ते साथ के नशा देता। अगले देनिक तोफ़ा पेट करके सरीरक तौर ते तकड़े करन दा वादा भी कीता। अगली रात उनू स्मैक दे तिन सूटे लोआए गए। उए नशा पहली बार कर रहा सी। चौथा सूटा उसनू आवाज मार वापस मोड के लोआ समाज ने उस मौत नू दौरा आखके मेंदी लाई बैठी उस गुम्सुम कुडी नू अपा गणाख देता सी। जेत्तो अडेकूल बंजर ते पत्री ली तरती है तो तो अनुफुलांदी पनीरी खरीतन दा शाक अगे पालनां चाहिदै। शराप ते होर नशयांच तो त अपने पिछे पत्नी ते पंज वर्यांदी छड के एस जहानों कूच कर गया। ओधी मौत द्वाली तो एक दिन पहलां होई सी। शेरों खरीदो फ्रोक्त करके वापस पिंड मुर्दे लोकानु वेह के ओधी ती आपनी मानु पुच दी। ममी, आपां कदे कार नू रांग नी कराया, कदे कोई नमी चीज नहीं खरीद दे। जून कट दी ओ औरत पिछले सात वर्यां तो हर दवाली थे, अपनी ती नू एकको उत्तर देंदी आ रही है। तेरे पापा दूर चले गये, जद वापस वाणगे, फेर मनावांगे नश्यांदा आद्धी हुया, इक पैंती को वर्यांदा व्यक्ती, खर्चे पूरे करदा करदा जायदाद वेच्चन लगा। टेरी निरंतर खुर्दी जारे सी, इसे कारण पती पतनींच कलेश रैन लगा। पिछले एक वरे तों ग्रिस्ती जीवन दे हालात डावन डोलस इक शाम लंबे सफर तो आई पती नाल पतनी दा तकरार हुया, दोहांदी अवाज उची होन लगी, पती ने हाथ चुक्या ते रोन लगी, दो कम्रियांवाले कारदा मूरला वरंडा मक्हियां तो बच्चन ले जाली लाके पूरा टक्या हुया सी, पती बोलदा बोलदा द अंदरूं बंद कीता, अल मारी चुप स्तौल कड के पेटी ते सिर राके रुंदी पतनी दे सिर्च गोडी मरी, दुजी गोडी नाल अपनी पुड़ पुड़ी उडाले, जाली दा कुंडा पुट के जद लाशां चुक्कन लगे तो उनादी सात वर्यांदी ती दोहां ल शांदी विचकार सुन होई खडी सी, माम बाप दे सिरीरां चो वेंदे खून दियां तारावा नाल उदा इक इक प्यार लत पत होया प्या सी, एक एवल दो मौताई नहीं सन, पर दे पिछे इस तो कई गुणा कातक दुखांत चुपया हुया है, ओ व्यक्ती पतनी नाल ब बोल दियां बोल दियां अपने पतने वेडेच उलेंगया सी, उन्हें वेडेच खड के अवाज़ा मार और दर्वाजा लंक के खब्बे पास से गया है, पर बच्छा पेंड खिदन निकल गया सी, उस बच्चे नू बाप नें मौत अवाज़ा मार रही नें उस दिन नश बूरी वस बच्चियां ते रैम कर गए। सूफी कभी बुले शाकेंदे ने। उठ जाग कुराडे मार नहीं। ये सौन तेरे दरकार नहीं। तानवाद। चबी जून नू अंतर राष्ट्री नशा विरोधी दिवस मौके एक नाटक कराया गया सी। इस नाटक दे अंतवे चाकर मापे अपने नशाई पुत्र गोल्डी नू नशा छड़ाओ के इंदर विच दाखल करौंच काम्याब हो जान्दे हन। मां सुखां सुख दी हस्प्ताल विचो दे सराने बैठी रन्दी है। लेकिन एक दिन अचानक गोल्डी उसके इंदर विचो पाज जान्दे है। मां दी हालत नीम पागला वली हो जान्दी है। वो कर नहीं जान्दी हस्प्ताल चपने पुत्र दे मंजे कोडी बैठी रन्दी है। जद उनुका अर्चलन लेई मनाया जारे हुन्दै तब बारों आके कोई सुनेया दन्दै पिंडदे बार एक लाश मिली है। कुरलाट मच जान्दी है। पर्दे पिछो संगीत गुंजदै ए मामा ममता दियां च्छावां पुत्तां तो वारियां जान। दिल दियां सद्रां दिल विच लेके दस किद्धर नू जान। मैं पुछया, परोदे हाथ विच फड़े पॉलिथेन दे लफाफे विच तां तेन चार दवाई वालियां शीशियां ही सन। ए दवाई नशाच डावू के इंदर वलों दित्ती गई सी। स्वेरे दो गोलियां दुपैर दे खाने तो बादिक ते रात नू दो गोलियां। परचियां ते लिख के चिपकाया हुया सी। पोत दी दवाईया मैं पुछया। हंजुआ नहीं उत्तर देता। कल वाले नाटक दी उही अवाज मेरे कन्ना विच गुणजन लगी। ए मामा ममता दियां चामा दस के दर नू जान। लब जाओ। थोड़ी देर बाद के उन्हें पुछया। इस लेख विच अजय नौजवाना नू ही लब बनदा यतन कीता जा रहे है। नशेयां दी रोप थाम दे तिन मूल सिदान थान। सप्लाई नू रोकिया जावे। नशयी व्यक्तियां दा इलाज कराया जावे। ति लोकां विच नशेयां वरुद जागरती पैदा किते जाए। पासे नशे वेचन वड़यानियां बहु परता समाज वेच पैदा हो चुकियां हन। स्मगलरां तो इलावा बच्चेयां तो बुड़यां तक ते ओरतां तो अपाहज व्यक्तियां तक बहुत लोक नशेयां दी सप्लाई नू तंदा बना बैठे हन। इसे मी निदी गल्ल चौवी वरेयां देक नौजवान नू स्मैक पीन दा आद्धी हो जान ते माप्यां वल्लों ही शिकायत करन ते पुलिस वल्लों बुलाया गया सी। इक कॉपी ते पैन देके मैं उनू आख्या कि व अपने पिंड दे स्मैक पीन वाले होर नौजवाना दे डाम लिखके देवे। उन्हें छबी व्यक्तियां दे लिस्ट बना के देते। मैं आख्यायना विच्चों उन्हा लड़ी नंबरा आगे गोल चक्करला जड़े स्मैक पीन देते वेच देवी ने। छबीयां विच्चों उन्हें नौ नावानू सर्कल कर देता। उसे शाम उसे पेंड़ दाई खोर व्यक्ति ठंगवली दुवाई दियां शीशियां ते कैपसूल गोलियां वेच दा फड़े आ गया। उन्हें पेंड़ दे बत्ती व्यक्तियां दे लिस्ट बना के पांज नावानू सर्कल कर देता से। नशाई व्यक्ति होरानू नशा करन लों दे हन ते उना कोणों चटपट अपना खर्चा करणा शुरू कर दे हन। लोग अक्सर सुवाल कर दे हन। सरकारां चोण ता नशे शामनू बंधू हो सकदे हन। सरकार अदेश देके नशे वरुद तकड़ी पावना मुहया करवा सकती है इस समय पावना से खरते है पर जेसी खंग वाड़ी दुवाई नूही नशा समझ के पी रही है शीशियां ते कैपसूल वेच के रुजाना दो सो तो तेन सो रुपए तक दिहाड़ी खमा रहे है तांकी किता जा सकता है नशे एक पेचीदा ते गुंजलदार समाजिक समस्या है पिछले बरे दी गाले नशे वेचन दियां कई शिकायता मिलन ते बरनाले शेयर दी एक बस्ती ते पूरी सक्ती किती गई एक मिने बाद इशेयर दे दुजे कोने वेच नशेयां दी सप्लाई लाईन चालू हो गई सी इसे मी निदी गाले कतल दे दोश दी इन जेल वेच बंद एक नौजवान पंदरा दें दी चुटी आया ओदो उस नौजवान दे कर बाई वर्यां दा एक मिस्त्री मुंडा नमे बढ़े कमरे नू दरवाजे ला रहा सी पल्लेयां ते रंदा फेर दे मुंडे दे मुड़े ते हाथ राक के जेल चुवाए नौजवान ने पुछया किन्नी दे हड़ी पैजन दी है होरवदिया कम लब्या तेरे ले स्मैक दा सूटा लौने उन्हें एक सुजा आ देता पहले दिन उन्हें मिस्त्री मुंडे नू एक सूटा लौाया ते फिर तिन चार दिन दो दो सूटे लौन दा रहा जेल वापस जान दिया उन्हें अपना मुबाइल उन्हें फड़ाया इक परची ते स्मैक पीन ते खरीदन वाले आंदे आठ नौ फोन नमबर लिखके दते स्मैक कित्थूं प्रापत करनी है ते किमे वेचनी है उन्हें सब कुछ समझा देता उन्हें नशा वेचन दी रिहर्सल भी करके विखाई ए फोन शामनू सरफ पांजतू आठ वजे तक खोलने फोन आएगा तागलेनू दाना मंडीच बातरूमा दी पिछे ओन्दा समा देने आप जाना नी कोठे चड़के उन्हों वेखने ते फिर अद्धे कंटे बाद मूह नेरा होनते चपड़ते ओन दा समा देने पर उ किर्थी मुंड़ा पहले हफ़ते ही फड़िया गया हालात अजै हन के पाई लालो दा वारिस पंदरा दिना दे अंदर अंदर स्मैक पीन्ट ते वेचन तक दा सफर तय कर चुका सी नश्यां दी रोक थामले नश्यां दा इलाज महत्तब पूरन कड़ी है क्योंके पके नश्यां दी सप्लाई लाइन टुटन नहीं दे दूसरा ये हालात कई लोकां दी कमाई दा सौखा ते वड़ासादन बने रहन दी हन नश्याई व्यक्ति दी कॉंसलिंग डॉक्टरी इलाज ते मुडव सेबा इस किरिया दे तिन पड़ा हन इस समय इतिन्नों पक एक दूजे नड़ो वद के कमजोर हन नशाच चड़ना एक वड़ी का लणा है बहुत नौजवान एक कोशिश करके फिर वापस मुड़ जान्दे वेखे गई हन जद कोई नौजवान समैक पीन्दे फड़े जान्दे उननों तो पुछे आ जान्दा कि हूर किने नौजवान समैक पीन्दे हन ताओ दास्तों वी नौजवाना दे नाम लिखा दिन्दे हन ठले बैठे उक कंदनाल सेर लाके इलाज कराउनली ले लड़ी अंकड़न लग दे हन पिछले मीने दोरान मेरे दफ्तर वी तो वद नौजवाना ने इलाज कराउनली वास्ता पाया पर सिस्टम ते समाज दी डड़ी असमर्थता मैसूस किती गई इक नौजवान नूँ हस्पिताल दाखल करवाया गया ता लोड अनुसार परवारदा एक मेंबर हस्पिताल रेना जरूरी सी पर उस परवारदे हालात जय नहीं सन इस खेतर विच बहुत काम करन दी लोड है मनुखी सेवाले सिरड़ दी पावना रखन वालिया वाली किसे गैर सरकारी संस्थानू लंबा सफर तै करना पएगा नश्यावरोद जागरती पैदा करना सब तो वद त्यान दी मंग कर दा है हर हीला वर्त के नमी पीडी नू नश्याँ देरा पैण तो रोक्या जावे इहो पर बावशालियादार है नौजवाना नू स्मैक दा पहला सूटा लौन तो बचा लेना समेधी वड़ी लोड है खेड का बड़ी, जिम कल्चर, डीजे सिस्टम, ते कॉलेज बाथरूम्स अत्त नाजुक था माहन पिछले टाइमी हिन्याँ चो स्मैक पीन वड़े पंजात वद नौजवाना नाल्व रूबुरू होन तो पाया गया के हरिक दियां बाहां तौन ते स्रीर ते टैटू उक्रे हुए सन। सेर्दे वड़ानू रंग, कन्नाविच वालियां, टैटू, वदपार, टी-शर्ट, ते जीन्स, ते मोटर बाइक नशियावल सफर दे पक्के संके थान। मापयां दे आपकां तार्मिक ते समाजिक संस्थावां ते यूद कलबबानू ए रूजा अनुरूकन नहीं संजाओ पुराला करना चाहिद है। इस समे नशावेचन वालियां ते कोई समाजिक दबा नहीं है। पेंडूखे तरवेच इस पक्कों पंचायतां दे मोत बर व्यक्तियां दी वड़ी जमेवारिया। दिवाली ते गुर्परोब साड़े सांजे त्योहार हन। इवी दिन नशियां दी रोक्ताम व्रुद विशेश यतन करने चाहिदे हन। देसी में नयांदा हर पहला दिन नौजवाना दी साम संबालनू समर्पे थोना चाहिदे। समाजिक हालात वी नशियांदा कारण बन दे हन। प्राइवेट विद्यक संस्थामा वेच संचालकां दे निज्जी हितां ते पारू होन ते अंग्रेजी मादियम दे दबाने नौजवाना नू विर्से नलो पिछां खिच लिया है। जिंदगी दे हर पहलू दा वपारी करन होन लगा है। किर्थ ते सब्याचारदा रस नौजवाना दे जीवन विच्चों मनफी हो रहा है। शराब दी बहुत वद वर्तों ते व्याहां ते फजूल खर्चे परदे पिछे नशियांदा तरा तल सिर्ज रही है। मैं नौजवाना नू अक्सरे स्वाल पुछदां तुसी की कम कर देओ। केड़ी खेड़ खेड़ देओ। केड़ी किताब पढ़ देओ। टेलिवीजन दा केड़ा प्रोग्राम तो अनू पसंद है। ते तो अड़ा रोल मॉडल कौन है। वो हर प्रशन नू खाली छट जान दे है। असी नौजवाना नू योग अगवाई देन विच असफल होई है। नौजवाना कोल हान दा रुजगार नहीं है। ते असी उनानू रुजगार दे हान दे नहीं बढ़ा सके। प्राइवेट नौकरियां कामयानू पाणी विच डुबो डुबो के वेख दिया है। अमीर लोकां दे पैसे प्रती लालसा ने आम बंदे दा जोना दुबर कर देता है। एस वर्तारे तो नौजवान सब तो वद पर बावत होई हैं। नशे कारण पांज वर्यां बाद ही पती पतनी दा एक चगड़ा पुलिस वमेंस सेल कूल आप पहुंचियां। पुच्छन ते उस नौजवान ने दस्या क्यो प्राइवेट नौकरी कर दे। उदी तनखा 5,000 रुपे प्रती मीन हैं। ते कर्तों उदा आउन जानदा कराया 6 रुपे प्रती देन हैं। उस नौजवान दी विद्यक योगता रुजगार्दी किसम वेतंदर ते इस कमाई दे बजार ते समाज विच मुल ने उस नौजवान नू निवानवल मोड़ देता से। सिस्टम ने नौजवाना नल मुतिये ते त्रेक दे फुलानों खुशबू पैनतों पहलाईं। मरुंड लेन वरगा वर्ताओ कीता है। असी सदारन होन दा मान ते सहज जिंदगी जीन दा सलीका गवा चुके हैं। एदी लिशकोर जद नौजवाना दे चेरे ते पैन दी हैं, ता ओ कच वांग तिडख जान दे हैं। खित्तां विच काम कर दे काम्यां दी जी गिंती कराई जावे, ता पंजाबियां दे पंजाबी नौजवाना दी गिंती बहुत काच चुकी है। ए गेंटी सिफर वलवद रही है, नौजवानानू हार हीले हत्ती काम करनां चाईद है, पुराणीं गाल्ले ओदोल्लू दियाने जिले दे कई पिंडां विच टिब्बे हुन देसान, पिंडतों टाई तेन मील दूर काम्मे जद मूंखफळी पोटके, खेतां विचों वाप पस मुडन लगदे, ता अग बाल के मूंखफळी दे तेन चार थब्बे लटलट मच दी अग दे सुट दिन्दे, मूंखफळी यान चोक्के जेबां पारलांदे, स्यानी उमर्दा एक बंदा नौजवानानू गुडदी एक एक रोडी वी वांडदिन्द, मुडदे होयो साइकलां थे चड़दे नहीं सान, हीर वारस गौंदे तुरे जान दे, रेत ते पैयां काम्यां दियां पैड़ां, पुझदी मुंखळी दी खुशबू, अलणयानू मुडदे पंचियां दियां डारां, अनुखा रंग बजदा, हुन कदे कान्या विच दी होके सूरज उन्ज चेप्यावी नहीं, कम कार्विच रुज्या बंदा आर्थिक समाजिक सब्याचारक ते रुखानियत जीवन दा उत्तम नमोना हुन दै, जदके नशे, जुर्म, गैर सबंद, मुटापा ते बिमारियां वेले बंदे दे लचन हन, वेला ते बेकार बंदा समाजिक रिष्टियां दी बुकल ते सब्याचारक निग तुमी वन जारे जान दै, डीजे ते वजदे गाने, खुशियां दे रंगानू फिक्का ते रिष्टियां दी यां तंदानू बुद्धा करी जारे हन, इक समासि जद व्याशादी समे पिंडां दे बनेरियां ते, उस्ता लालचंद यमला जाटदेया जै गीत गुंज दे सन, शुब काज तेरा होरया, पुत्तर तुकेडी कुखदा, पत्तेव जावन तालियां, हार डान चुमे रुखदा, नशियां दी मनूहूस पर छामे लेक पड़की, फिरोस्पुर जिले दे एक व्यक्ती ने मैनूच ठी लिखी, मैं दिन राद शिराव दे नशेच तो तरेंदा, ठेक का खुल देयां इन ठेके अगे खड़ा हुंदा, पतनी दो वार रुस के पेके चली गई, परतियां दी ममता वस फेर वापस आ जान दी, अध्यों वद जैदाद मैं वेच चुका सी, जिगर दी बिमारी शेर दे बड़ी हस्पिताल च दाखल रहा, पंदरा वरे पहलां स्याल दी एक स्वेर दी गल्ले, तो अंधहाले लथी नहीं सी, मैं ठेके गया, ता उना उद्धार बोतल देन तो ना कर देती, मैं वापस मुड़ेया ता दुजे पासियों मेरी प्राइमरी स्कूल च च पढ़ करके मैं पुछेया, पढ़न नू माननी करदा, मैं उद्धे सिरते हाथ फेरया, किताबा नहीं, फीस नहीं, सिस्कियां लेंदियाओने क्या, स्कूलों नाम कट्टिया गया, उद्धियां खांचों दो तरालां फुटियां ते चेरे दा सफर तै करके, चिटियां ते असमानी रंग दियां, छोटियां छोटियां डबियां वाली कमीज नू गिला करन लगियां, ओदा गड़ा इंज गिला हो गया, जमें पानी दा गलास डोलेया होए, मैं गर्दन ते हाथ रखके वेख्या ओदा सरीर ठंडा सीत हो गया सी, कारा के मैं ती इदे वर्दी वाले कमीज नू शराब चड़न लई, सिरड़ दा परतीक मान लिया, ओनू बैठक चो अपने मंजे सामने किली ते टंग लिया, सरीर ठोटदा रिया, उल्टियां लगियां, वुखार चड़िया, उस कमीज नू मैं कदे गुट ते लपेट लेंदा, सिर दुखदा ता उस मुड़के नलपे जजान्दा, मैं उस कमीज नलपा आफ देन वांग, मत था पोला पोला नपदा रन्दा, तैल आके छाती ते रखदाता नेंदा जान्दी, मेरी पतनी ने मेरा इलाज कराया, उस सजण दी ती आज कॉलेज वी द्यार्थने, उदा कमीज उदे बाबल ले अजवी मारग दर्शन है, उदे बाबल दा हंजवां पे जया खत, मेरे ले मारग दर्शन है, दुख दी चोटते ती यांदा प्यार, नशियां दे बिखडे पैंडियां तो वापस मुड़ाउन ले, वड़ी संभावना रखते हैं, तानुवाद जीवे जवानी पुस्तकदा अगला लेख है, जिन्दगी दे हाशिये तू डिगदे लोक राजे महराजियां दे अवल्ले शौक हुन दे सन, हाथी नू उचियां पहाडियां नियां टीसियां ते चाड के ड्राया जन्दा, उपछानू पाजदा ते रुडदा रुडदा थल्ले डिगदा, हाथी दे बोजल सरीर दा टलान तो वहा, ते ओधियां दर्द परियां चीकां ही राजेयां दी खुशी दा वसीला बन दियां सन, एहल कारां दियां सलाम मांते दोआमां दियां वाचडांच, ओ लोग चुक चुक अजय दरिशानू मान दे रहन दे सन, आज कल कुझ सर्दे पुझ दे लोकां वल्लों वी अजय शौक पाले जा रहे हन, अते सिस् लुड़क दे लुड़क दे गम बेर जखमी हो रहे हन, वी कुवरे पुराणी गाले एक नौजवान पुलिस विपाग विच एस्पीयो दे तौरते परती हो गया सी, परिवारे कोकडां कारन उसने नौकरी 1995 चछट देती, विदेश जान दे यतना चपामियों थोड़ी ब मुंबई एरपोर्टों वापस मुड़दा रहा, वियाजू पैसे लेंड वाले ने उदे बापनू कचेरियां तक ले आनदा से, हम भार के उस साल 2005 विच पैपसू रोड़ वेस्ट ठेक के उते ड्राइवरी करन लगा, ते पट्याडा जमूरूट ते चल दा रहा, हुनों मैं उस व्यक्ति नू कई प्रशन कीते सन, ते उने क्या, ठेकेदार चार हजार तो वद ता कुछ दिन दे नहीं, पूरी कोशिश दे बावजूद भी कुछ नहीं बचदा, हफ्ते च पांच दिन करोंबार रहना पन दे, सरकारी नौकरी होवे ता प्रांथ तो बार जान ल ते रुजगार ते बेरुजगार नौजवाना दे हालात मेरे सामने को मन लगे, तू अपना पार क्यों ए नवदाया, असलियत तो पासे जानली मैं उन्हों ए सुवाल कीता सी, ते डवेक मट वरगा, दांद के में टुटेया, मैं जल्दी नाल मानवे चुठरे विचारान बदल लेना चौंदा सी, उदे नाला ये 255 मेंबर सत्तर साल दी उमर टपके वी, साफ चे रहां ते पतले सरीरा मले सन, ए तेरे नलू दुगणी उबर दे हन, मैं उन्हों दी सिफ्त करन लगा, फुल्लां वाली निकर, चटे रंग दी बनैन, मलुकडा जया सरीर, पतले प खूंजी आमडा चिट्टारो माल, ते मोडे नाल होकी, ए मेरी दस्मीदी फोटो आ, मेरी कोई एक खुशी, जो मैं जेब विच रखता, उन्हे अपनी एक पुरानी फोटो मैनो वो खौंदियां क्या, उदी पुरानी फोटो ते होनो आप, मेरे लिए वड़ा चटका सी, जेना हालातां तो मैं पासे जान दा यतन कीता, उह हाथ मिलान जिनने फासले थी, मेरे सामने खडे सन, नमा असला लाइसेंस बनने बंद सन, वड़े वड़े कंप्यूटर प्रिंट कडवा के दफ्तर दे नूटिस बोड़ते, दफ्तर दे बार लगवा दित्ते गई सन, फ तो दी गलत्या नल सुनी जान दी, जे एक व्यक्ति दी दास्ता है, चड़ दी उम्रे उन्हें अपनी जैदाद वेच के सारी रकम एक आड़ती एक ओल राख देती सी, सला देन वाले ने दुबई दा वीजा लवान दी हमी परी सी, बाकी रकम दा परवार व्याज खाई ज पर हालात ने उदा फैसला जल्दी किता, शाहुकार कई करांदे पैसे लेके पाज गया, उन्हें नेड़े दे शैर एक शैलर वेच पच्ची सो रुपय प्रती महिने ते नोकरी शुरू किती, पर पेंड दे लोकां कोड पेत खुल जान दे डरों ये नोकरी छड़ देती, कार्तों दूर एक वड़े शैर वेचो नेक गयने यांदी वड़ी दुकांते चोकी दार दी नोकरी शुरू किती, पेंड उन्हें दस्यासी के वो बैंक वेच नोकरी करता है, समा पाके उन्हें दा कार्वी बैंक वालेंदा कार्व वजण लाग पेया, कोई राही पेंड चोंदा, ता लोकी निशानी दास्ते के बैंक वालेंदे कार्तों खब्बे मुड़ जाना, ओधियां तेन तियां हां, कार्दे हालात वेच के एक नानके कार पेज दित्ती गई, ते दूजी नोधी पू अले गई, रेंदी इक तीनों पालन लई, ओ जिंदगी नल जदो ज जयद कर रहा सी, उन्हें अपनी निज्जी जीवन दियां कई परतां खोलियां, ओन मैनू 4,000 रुपई प्रती मीहिना मिल दै, मालकां कोल जद मैतन खावदा उन दी गल की थी, ता उना किया के जे तू लाइसेंस बना के राइफल खरीज सक्दै, ता हजार रुपई प्रत में नवदाया जा सकते, इसे मांगनू लेके ओ दफ्तर आया सी, बैंक वालेयां दा कर, आम बंदे दी टुट रही, आर्थिकता दे कई पे छुपाई बठा है, वरा पुराणी गाले, चौवी कु वर्यां दी अम्रित नामी लड़की ने शिकायत कीती, के इक लड़का व् नाच गाणेयां वाली टोली दी मेंबर है, ते एकल्ली रह रही है, पंजाब दे उत्री जिले दे कसबे तो चल के, एक शेर तो दूजे शेर, वो पंजमे था इस शेर वेचायी सी, हर शेर चो दा नाम बदल दिता जान्दा रहा, उस कुडी दी अजीब ते दर्दना कहान मापयो विचे तकरार रहान कारण उन होस्टल च पादित्ता गया सी, ओ संगीत सिखन लईक कल्च्रल गुरूप दी मेंबर बनी, ते तेन चार वरे आंचे डीजे ते नच्चन वाली पेशावर कुडी बन गयी सी, लोकी डीजे बुक करवोंदे ता मंग रखदे कि अम्रत जरूर आवे, अजय हालातां विचो कुडी अजय यां कई उल्जनाच किर चुकी सी, दोवें पार्टियां अपना अपना पाक पेश कर रहें सन, लड़के ने किया कि पहला ये मेरे नाल दो वार लिखती समझाता कर चुकी है, इम मर्जी नाल मेरे नाल रह रही सी, कुडी ने मोबाइल फोन दियां दो रिकॉर्डिंग सुनायां, उनानों सुन दियां एक पुरानी याद मेरे जेंच को मन लगी, प्राइमरी स्कूल च पड़ दियां दे चुटी विले मलाई बर्फ वेचन वाला एक मुलूकडा जा व्यक्तियां ना हुन्दा सी, लकडदी हरे गरम पट्टी दार कपडे चो लेटेया बर्फ दा टुकडा, उत तिखी कारदनाल बर्फ दे टुकडे तराश तराश के बोड़ दे पत्यां ते पाके बच्यानू दिन्दा हुन्दा सी, पाणी च पे उन्ते हरे हरे पत्ते ते ओना उपर दूदिया बर्फ दे का वापस कर देयां क्या, कुड़ ये खोटी चो वनिया, कल बदला के लेयां में, ए गल सारे बच्चे ने सोन लेई सी, छुटी खतम होन तो बाद कंटी दी, कट दी अवास दी आडवेच, एक बच्चे ने क्या खोटी अम्रत, बखी बच्चे हस पै, तो उची उची उच से डी भी खोल गए सी, अधियापका ने बहुत जोर देके उनुच चुपकर आया, चुपकर दी-कर दी हो बूली, मेरा कोई कसूर नहीं, अम्रत कोई कसूर नहीं, अधियापकाने उसारे बच्चे न Mensch τις सारे वास वी च्चु इही और अम्रत क्या भात्चे है से हुआतू उन्हे ता लग खुशियां पाथशायां जे सत्गुर नदर करे दा गायन कीता सी। ये वक्री गाल्या के परिवारक ते समाजिक हालाता ने उन्हों बाहां तो फड़के स्टेज दे लियां दा। ते लग 28 कुडी दा, 47 वेट कुडी दा जहे गाणियां दी ताल ते नचाया ओस अमरत तो इस अमरत तक किनियां अमरतां खुटे होन दे दोश्दा सम ताप हडा रहया ने। उचिडी ते कांद यां बातां जया जीवन जियों रहया ने। अजैयां कटनावां बाव परती हं दिया हन। उअमरत नशियां कारण विद्वा हो चुकी है ते ए अमरत कई व्यक्तियां दा साथ होनते वी सुहागण नहीं अख्वा सकी। एक लड़की ने शिकायत किती के ओदे सौरयां वलों उनू तांग परेशान किता जा रहे है। उदा पती श्राबी है जो हाथ वी चुकद है। ओ लड़की पंचायत समेत अपनी दरखास्त विमेंस सेल एक वड़ी उमर दे व्यक्ति ने वास्ता पाया। मैं उस लड़की नाल आई हर व्यक्ति नालो दा रिष्टा पुछन लगा। दो दूर दे रिष्टेदार, एक कौरत पंचायत मेंबर, कुल छे व्यक्ति उदे नाल आय सान। कोई सका नहीं। मैं पुछिया कोई प्यान प्रा, एदा प्रा सुमुंदर च डुब गया सी, पहले व्यक्ति नहीं दसिया, उदा प्रा माल्टा बोट ट्रेजडी दा शिकार हो गया सी। छांगे गये रुखतां दुबारा भी फोट जान दे हन। पर इंज छांगे गये मनुखां दी होंद असमान चो टुटे तार् जो लोप होन तो पहला दुखां दे लंबे सफरां ते रगणा खा खा के कण कण स्वाह हुंदे रंदे हन। शेर तो पांचे किलोमीटर बार सडक किनारे गंदले पानी दे टोये चों एक लाश मिली सी। मूँपानी च डुब्या होया ते पैर गारे च तसे होये सन। पांचे दास रुपए दे कुझ नोट ते दूसरी जेप चों नशीलियां गोडियां दा एक पत्ता मिले आ सी। लाश दी पहचान लगपगोन वले सी। इकी वर्यां दे बदकिस्मत करम जीत दा कर एस थां तो किलोमीटर भी नहीं सी। दो कमरें दे इस कर तों पेंड इन प्राइवेट काम ते ला देता गया। शुरू विच उनू दो हजार उपए में न मिलदा सी। दो वर्यां चोंने काम दियां चार पांच थावां बदलियां पर उदा मान किते भी ना लग सकिया। इक दिन उदा सी दे डूंगे आलम च उन्ने अपनी मानू वदेश जान स्वाल पाया। पर करेलू हालात लोडीन दी रकम ले इजाज़त नहीं दिन दे सन। उच चंडी गाडे सी दा काम सिखन चला गया। लेकिन जद वापस आके काम शुरू किता फेर भी किस्मतों देते मेरबान नहीं सी। पिछले एक वरे तो उसकोड कोई काम नहीं सी। उ नानकीन जान्दा ता मुंडिया ना लगये तो अगे निकल जान्दा। उन हालात उदा दिल लवान लग गये सन। नशीलियां दवायां दे तसकराने उनु अपने तंदेच शामल कर लिया सी। इत्थुई उदा नशाई जीवन शुरू हुया। उपने एक साथी नल दिन चिपे एसी बस्ट बैठता ते दुवायां दे दो वड़े बैग लेके रतो रात वापस आ जान्दा। हफते विच एक जन दो गेड़े लग दे सन। हर गेड़े उनु हजार रुपया मिल जान्दा। हुनो तीजे चौत्थे दिन कार मुड़ दा। मा मैं कमते लगया। उदे चेरे ते रौनक वेके उस रात मा ने दुद वालियां सेवियां बड़ायां सन। आज उदी पैणने पढ़देयां पढ़देयां रेडियो भी सुनेयां ते बापने राद दी रुटी खाके पिंड विच गलां करन जान दा होसला कर लेया सी। कोई सुआनी जिस तर नमी चादर विचा के चटपट कठी करलां दी है। इस कर दियां खुशी अंदा वी एहो हाल होया। कैमीकल नशे ने उदे सरीर नू थोड़े समेची खोखळा कर दरता सी। अक्सरी उदी चाल लड़ खड़ां दी रंदी। इना हालातां ची उस सड़क किनारे गंदले प आगया। बाप ने कॉले नल लगके ता मारी ते उदी मां वेडे वेच चुफाल डिगी सी। उदी चिंदी प्यान दियां चीका लाश नाल टकरा टकरा के वापस मुडन लगियां। अन्ते मरदास वले दिन तक करम जीद दी जिन्दगी बारे पिंड वेच गला हून दिय होगे। ए अर्ज ही इस लिख्त दाओ देश है कटो कट इना जरूर करना डिग देते मरदे लोकानू सलाम आखना जिन्दगी दे कैरनू हराम आखना तानवाद। जीवे जवानी पुस्तक दा अगला लेख है किर्थ दियां मिट दियां पैडा। चान चाननियां रातां रेत दी हिकनू छूके ठंडी ठंडी हुन्दी हवा। उठांदे गल पायां टलियां दी टुनकार। बालडी रेशमा उठदी रसी फाड शांत ते खुली फिजाच गौंधी जांदी। पशुआँ दे मेलेयां ते मजजारां ते कवालियां सुन्दी सुन्दी हो सोच दी। रेशमा अल्ला करे कदी तुम्ही इंजगा सके। रब करे कदी तेरा भी नाम होवे। उठा मुरे तुर्दयां तुर्दयां उपणियां निकियां निकियां पैडानू तौन कुमा के वेख दी रहन्दी। मुडलियां लोडां प्रंथ हर आदमी रेशमा वांग अपणी होंद ले यतन शील हुन्दै। पर गय गाच पद्दर दे प्रेश्ट समाश चों। आम आदमी जिन्दगी दियां मुडलियां लोडां नाली टकरा टकरा के मिट्टी दियां डलियां वांग पुर्दा जान्द है। प्रांत वेच किर्थ दी होंद नू फिक्का करके लोप करन लई। काले तन ने मूल ते परमुख रोल ने बाया है। अंगिने पैसे दे स्रोती इस काले चित्तर दा कैन्वस बने हन। टेक्स्चोरी इस पंडार दा मुडला दार है। व्यास दे दित्ती रकम जिसतरां बिना कोई कर्म की त्याम दनी दा साधन बनी रंदी है। इसे तरह टेक्स्चोरी चोई कठा होया पैसा काले तन दा निरंतर पसार करदा रंदै। अंगिने पैसे दा इनना तेज वहा आम आदमी दियार्थक ते समाजी खूंदली गंबीर खत्र है। शेरां नेडलियां ते मुख सडकां ते लगदियां जमीना दी खरीदो फ्रोखच इस वहा आनू वेख्या जा सकते। काले ते चिटे पैसियां च निरंतर वद्धा फासला कामियां दे मूँचों बुर्कियां कड लंदै। कुझ सरकारी कर्मचारियां नेवी किर्त दी होंद में टौनली बड़ा रोल अदा कीता है। लोक सेवा दी परिबाशा तो दूर खड़े होके उस समाज विरोधी अंसरा नाल के ओखे चड़ी होन लगे। प्रिष्टा चारदा परचामा जद समुच्चे सिस्टम पे तेपया तो बहुत कुझ काले रंग चरंग या गया। चालां ते टलानां बड़ा के जिस तरह नेरां ते सुयां दे पाणियां दी रफ्तार नू निरंतर यकीनी बड़ाया जान्दै। इसे तरह कुझ एम दफ्तरा ने काले तांदी रफ्तार नू यकीनी ही नी बड़ाया बलके उनू मन पाउंदियां दे शावां भी दितियां हन। अजय हालात विच लोक सेवा दे नेडे तेडे रैन वड़ा छोटा जया हिस्सा असे पीडा दा शिकार होन लगा। दफ्तर जो अपने किसे काम माये नौजवान स्कूल लेक्चरार नाल में पेंडू स्कूल लांदे डिगदे मियार बारे गलां करन लगा। उन्हें दस्या सी चार पंजद्या अपक इकठे चा पानी पिन दे ते समाजिक समागमां ते जान दे ओंदे सी। इम्तिया नांदे नेड़े मैं बार्मी दे विद्यार्थियां ले स्कूल समे तो पहलां ते बाद हिससाब ते साइंस दे वाद्धू पीरियड लॉन लगा। अखबारां चो चंगे आर्टीकल नोटिस बोड़ते लाके विद्यार्थियां उसाहित पढ़न लेवी प्रेर दा। मेरे साथी मैनू मखौल कर दे रन दे ते मैं तो पासा बटन लगे। मैं एकल्ले पंदा शिकार होन लगा। ते बदलीक रोण तो असमर्थ रेन ते ही मेरे वलों विदेश जानली अरजी दायर कीती गई सी। मेरे दफ्तरों पुलिस कलियरंस सर्टिफिकेट लेन आया सी। ते तीजे देनी उने कैनेडा दे कैलगरी शेर ले उडान पर ने सी। दफ्तर दे कामचोर करमचारियां नू काबू करन ले। मैं उनना दे मुखी नू उत्षात करन लगा। मेरियां कई गलां सुननतों बादों बोलिया की कीता जा सकता है। जे किसे नू थोड़ा बोता भी टोक देयां ता मुलाजम कई तरह दे दोश लाके चूटियां गुम नाम शिकायतां कर देंदे हैं। ओदा बोल पा रहूं लगा। साल पहला मेरे वरुद कई चिठियां पादतियां के औरता नू दफ्तर बुलाके छेड़ खानियां करदा रहन दै। मैं तिन जवानतियां दा बापा। एक चिठि मेरी स्कूल अधियापका तीदे पते ते पोस्ट कर देती गई सी। अजय हालातां करके मैं पचवंजा साल ते रेटायर्मेंट लेंड लगा हां। आखरी वाको काफी वक्फे बाद बोलेया। मौजूदा हालात मेनत मुशक्कत ते सेवा पावनानाल नौकरी करनवले बंदेनू जिंदगी दी स्टेज तों चुटकियां मार मार उतार दंद उगड़ दे रंगानू उकरंदा यतन किता जारेया। दिन चेप चुक्या सी पादोंदा आखरी हफ्ता हुमस कारन मन काला पेरया सी पर फेर वी में मन मार के नैर दी पटडी ते सैर करन लगा। दोपरा चोटा जे टेंट लाके इस फैद्यां चु शैदियां मक्यां दे स आखु डबे राखके बैठे हुए सन। ओ पिछले पांज छे वरियां तो यहो तंदा कार रही हन। तेन मी नियो पंजाब दे नीम पहाडी जिलियां ते ही माचल परदेश चे डबे ला जान दे हन। जिते लीची ते खैर दे फुलां तो शैद हासल हुंदै। स्यालां द से शेहतू दे द्रखतां चे डबे राखलें दे हन। मैं उननल रुजगार ते परवार बारे गल्लां करन लगा। बाप कभीलदारी नबेड देयां जदी पुष्ती जैदातो हाथ तो बैठाय। मैं उननल इस तंदे चामदनी बारे पुछया। दो में प्रापोटेयां दे बहुत देर कुछ गिन दे रही। फिर कैन लगी। साल दी तिन कुलाख हामदनी ते दो कुलाख खर्चा हो जन्दै। छोटे प्रादे पैर ते लीरां बनियां हुयां सन। मैं पुछया के सट लगी है। नहीं साप सोंग गया सी। हर साल सौन महीने जखम रिसन लग ज वड़े ने उठके अग पार्चल पेटे ब्रेड दे चार पीस मैनू वखाए। इहो ओना दा रात दा खाना सी। बाप की कर दा है। कुछ नहीं। मा है नहीं। साड़े होश संबालन तो पहल नहीं मर गई सी। हर उत्तर मेरे मननू तो उपार्या सी। कोई सौखा स्वाल पुचके मैं उठो उठ जानां चाया। व्या होया भई थोड़ा। कुरसी दी टो छड़ दियां मैं पुचया। वडपरा निवी पाके पैर दियां गुठे नल तरती ती लिकांजी यां वोंदा रिया। छोटे नहीं नांच सेर मारिया। इंज जिन्दगी जीन दी हुम समने पाद्धों दी हुमस कुझ वी नई सी। चारती यां दी एक माने पुच्चे लोंदियां मालक औरतानू गलां कर दे सुने। बंदया मांग फुन पंजाब दियां ती औरतां वी द देशांच मिजदूरी करन जान लगियां हान। दरसल ओ कस्बे दियां दो जवान व अपस आयां ते दिवाली तो बाद फिर मुड़ जानियां सन। उनना दे रेंड सैन खान पीन बोल चाल बारे उस ओरत ने सुनेयां ते देखिया सी। उनने गिले फर्ष ते पईयां अपणियां पैडानू वेखियां नालेतियां सौखियां व्याईयां जान गियां। अपणियां कुडियां नानके चाड़ दितियां ते दोमें बढ़ियां दा वीजा नाल लवालिया। ट्रेवल एजेंट ने उननानू चौवी दिन दा सैलानी वीजा ही लवाया सी। वीजा खतम होनते उननानू ओवर स्टे कारन जेल पेज दिता क्या। मन्दी बेचैनी दूर करन ली उचुनी दा पला गिला करके जेल दे शीशे साफ करदी रन्दी। उजिते बैठती अपने सूट दे अगली पले नल फर्ष साफ करदी करदी। जेल अधकारियां ते रब बगेर जुन्यां करदी। दो मिने बाद उस परवार नू डिपोर् ट्रेवल एजेंट खिलाफ कई अर्जियां देन तू बाद उधे पती ने कोरो दासी ते आलमच खुदकुशी कीती। उस तो मिना कू बाद उँ मेला जया दुपटा चिट्टा दुपटा लेके जाने पछाने फर्षां ते फिर पोचे लोन लगी। एक पैंती कू वर्या ते ती मेरे समने पैया कुरसियां ते एको लाइंच बैठ गया सन। उना दोश लाया के उना दे परवार नल तोखा हुया है। में हाथ तार के खाली कान वखाए। ओधी पत्नी ने गले ते हाथ फेरया ते अपनियां खाली उंगला वखान लगी। ओधा हार ते चापां 25,000 वेचियां गेंगां सन। जदों तिन्नों बोल रहे सन ता बची चुक चुक के उना दे मुआवल वेख दी रे। ताड़ी जथे वांग तेन्नों वारी वारी बोल के अपने दुख दी गंबीरतानू दर्साण लगे। साधी ता उद्धन दी कुडी स्कूल नहीं गई। ठगी वाज गई। पाई। पशुआं दी मंडीच कोई चार सो भी कर गया। कार सोने दी कनी भी नहीं एस कुडी नू कीप आवांगे। करम वारो व्यक्ति उदी मा दे पतनी दे बोलसन। गल कर देयां कर देयां पतनी डुसकन भी लगी। चुला बालननू रू नहीं कर दी। पठे पॉनननू मानने मन्दा। उदी मा दे बोलसन। टेलिफोन दी कं अंटी वजन कारन मैं उनानू इशारा करके चुप करायां। रसीवर रख दियां मैं पुछियां फेर। उत तिन्नों हुन बुत बढ़े बैठे सन। पर बालडी उची-उची रून लगी। मैं अजए लोग का नालवी स्थार पूर्वग गल बात करन ले यतन शील रंदा हां। ताके उनान दिया मुश्कलाणू जड़ां तो समझया जा सके। पर कुछ लोग मेरे नालवी इंज गल बात करन ले यतन शील रंदे हन। ताके जिन्दगी दी सिखर बारे कुछ समझ आया जा सके। शेर दे दो अमीर व्यक्ति तत काल पास्पोर्ट बणवाण ले दफ्तर आये सन। उना दे कम कार देन ले दो महत्त पूरन व्यक्तियां दे टेलेफोन भी आये। दरसल ओ पांज छे व्यक्ति कठे होके हर साल सेंगापर जा मलेशिया तो समुंदरी यात्रा पाते को मन जान दे सन। उना दे पास्पोर्टां दी म्याद पुग रही सी। इंज चेंज हो जान दी है। उना अपने टूर दा उदेश स्पष्ट कीता। जिनी देर कागस त्यार हो रही सन। उन मैन्नू वी अजय सफरली प्रेरत करन लगी। पामे सान जासी पर वी चार मेल नहीं खा रहे सन। जे मैं समुंदर च वेंदियां ठंडे ते गर्म पाणी दियां तारा वांदी उत्पती ते व्यादी गल करदा। तो मच्छियानियां के समां ते स्वादानियां गलां च रुज जान दे। जे उक्रूज ते मिल दियां तरां-तरां दियां सुहूलता दियां बातां पाँदे ता मैं समुंदरी पंचियां बारे पुच्छण लाग जानदा। लोडींदी कागजी कारवाई मुकमल होनते मैं उना नुशुब काम नामां देतियां ते उना हाथ मलांदियां मैंनू अगले वरे नाल चलन लेंodoma. पक्का करवाया, प्रॉमिस, पक्का, दोवाने अंतच एक एक बोल सांजा केता। आदक ते मत्हा लगदा, वो कुरसी तो उठके दुबारा बैठा, वो मैंनू लैप्टॉप ते जमीन दियां तस्वीरा मोखान लगदा। खड़ी कणक चीट्टां सुट के चार दुवारी कीती जा रही सी पेंडु वाले आनू क्या दता मुफ्त च वड़लो उन नाल नाल कोमेंटरी भी करदा गया दो पारियां टालियां पुटियां पयां सन लाल टालिया उन्हें एक पोरे दी तस्वीर नू फोकस कर देयां आख्या मैं बचपन दियां यादांच चला गया गुर दुवारे दी हल्टी तो थोड़ी दूर उचियां लम्यां दास बारां वड़ियां पुराणियां टालियां दे रूक सन गर्मियांच पॉन छण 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 लंग दीता पतासयां वरगे पते गल्लां करदियां और तां दे कांट यां वहां चू मन लाग जन दे इना टालियां ते दो मोर रेंदे सन तकड़े वड़े मोर रात नू टालियां दी सिखर ते सोंदे सन कोठे तो चुबारा चुबारे तो खेता मलोंदे कच्चेरा उत्तोंदी सिद्धी उडान टालियांदी सिखर नूपर दे अथन्नू रहराज साब्दा पाठ शिरू हुन्दा तो मोर वारी वारी बोलदे ते पूरे पिंडदी फिजा संगीत तक हो जांदे साड़ी 21 खेड जद मोर बोल देता संग्णियां टालियांचो मोर लब के दूजियानू अपनी जितव खोणी हुन्दी सि देग लेनी गुर्दवारे दियां टूटियां ते नहोना ते मोरानू लबणा शामानू इन्ना कुझी सि मैं उस व्यक्तिनू पुट्टी हुई टाली दुबारा फोकस करन लिया ख्या इस वार मैंनू मरे हुई मोर भी वखाई दे खास बंदियां वलों पैसे दा इन्ना तेज वहा तेज पैसे नल जिंदगी दियां सहूलतानू मानन दी लालसा ने समाज अंदर कई खतरनाक रुजान पैदा कीते हैं किर्टनू एक पासे रख कमाई दे शौटकट ते असिद्दे टंग होंद वे चाहिए हन अजय हालात थोड़ा सफर तै करके ठगियां चोरियां बाहू बल ते लुटां खोवांदा कारण बन दे हन एहो हालात नश्यांदे प्लेटफॉर्म हन एक बेरुजगार नौजवान ने बाप ते दो लाख रुपैदी मांगदा दुबाप आया दरसल काले बजार ने उन वर्गला लिया के ए पैसे हफ्तेच दुगणे हो जाने सन जैदाद वेच के यजया संभव सी परवार ने पंज लाख देके दस लाख दी आस राख ले दो सालां बाद एहो सोद दा बाप दी मौत दा कारण बनिया प्यव पुत्तर दा एक चगडा थाणी तका पंचया सी पुत्तर एक वपार शुरू करना जोंदा सी जिसले बाप वलों आर्थक सहायता नहीं कीती जा रही सी अमरीका दीक कंपनी ने स्रीर ते टैटू पॉंड ले एक उच पदर दी नीडल ते स्याई त्यार कीती नीडल एन्नी सूखम के चमडी दे सेलां दे तोरंदर तक स्याई नू पॉंचा देंदी स्याई येनी पक्की ते चमकतार के चमडी दे सेला नू पूरन लिश्का दिन दे उने वड़े शेर चोंस वपार नू वेख्या ते अपनी बान ते चित्तर उकरा के लिया आया चित्तर पौण दी कीमद 2000 तो लेके 10,000 तक कई चित्तर आकार मुताबिक 15,000 देवी हन अद्यों वद बच्चत उन नौजवान इहो रुजगार शुरू करना चौंदा से जिसले यो जैदाद वेच के बड़ी रकम लेंड लेई जिद कर रहे हैं से जिन्दगी चे रींग दियां ते जिन्दगी नू मान दियां पैडा नू रलन ना दित्ता जावे नेर किनारे शैद दियां मखियां पाल दे परामा करां चौ पोचे लॉन लेई मिलेशिया चौ रुजगार लबन दी कोशिश अते गांदे सौदे च ठगे गए परवारक मेंब्रा दियां पैडा नू लब के लोहे दे किसी पांडे नल टाक लें जाए इस लिख्त दा सिर्फ इनाई उदेश है तानुवाद सरदार गुर्प्रित सिंग तूर दी पुस्तक जीवे जवानी दा अगला लेख है सूलांच किर्या चिडियां दा चमबा जदोवी नौजवानानू नशियां दे सेवन जाँ विक्री ले गृफ्तार किता जन्दा ता उना तूँ विस्थार पूर्वक पुछ गिच किती जन्दी नशियां दे कारणां दी छानबीन करदेयां मैं इस सिट्टे ते पुझदा के बेरुजगारी, मियारी सिख्या दी काट ते इमानदार सिस्टम दी अन्होंद इस ते मूल कारण हन निरास्ता ते पटकना नौजवाना नू नशियां दी दलदल विच ले जान दिया हन नशियां दी स्थिती, कारण, उपा ते स्माजिक परबाव कई पक लिखती रूप विच लोकां सामनी ले उन्दा यतन कीता जान्दा साल 2011 दे फरवरी में ही निविच सिपाईयां दी पर तेली स्रीरक प्रिख्या लई गई सी हफ्ते पर चली इस प्रिख्या दोरान बेरुजगार नौजवाना दा दुखान ते उन्हादी पीड परी मानसिकता मैसूस कर देयां मैं इक पैर ते खड़ी नौजवान पीडी लेख लिख्या सी कुझ पाठकाने मैंनू ठकोरिया इकलियांस मस्यामां दा जिकर करन्दा की फाइदा हल भी दसने चाहिदी हन कुझ कुने उलंबा भी देता नौजवान हथी कामता कोई कर दे नहीं निके निके कदम कोहां लम्मी वाट से लेख हेट नौजवानानू मेन तते सार्थक जिन्दगी लेई प्रेरन वड़ा लेख लिख्या गया ए लेख पढ़के एक कुडी ने फोन की था तुसी बेरुजगार नौजवाना दियांस मस्यामां बारे लेख लिखे हन इना देना विच्ची मैक में वलों आदेश प्रापत हुया के मेला सपाइया दी परती लेई सरीरक प्रिख्या दा काम दो तिन देना चुही नबेड ले आ जावे हतली लिखत अजहे हालात दी उपज है बारा मई नूँ सरीरक प्रिख्या लेन ले योग अमीदवारानू दाखला पत्तर जारी कीते गये सन इस काम ले सारे अमीदवारानू इकको देने बुलाया गया सी दो साल पहलां परती हुयां कुडियानू ही ए जिम्मेवरी सौम्पी गई उना चार काउंटर लाके डेट डेट सौमीदवारान ले दाखला पत्तर जारी करन दा काम शुरू कीता ओ अपने अपने गरुपनू इक थांते बिठा के समझो दिया ते फेर वी पच्ची कुडियां दी लाइन लवाके दाखला पत्तर जारी करन लगिया सुखाडा जया महाल वेक के उना दे नालाए मापे चुप चपीते दूर जा बैठे सन उमीदवार कुडियां इना मुलाजम कुडियां तों कई तरां दे स्वाल पुछ दिया दोड किन्ने मीटरा नंगे पैरीं पाज सक दिया उची छाल के निया कैंक कुडियां वर्दी तारी कुडियां दे बराबर खड़के अपना कद वेक दिया एक दोने उनादी वर्दीनू हाथ लाके वेक या पैने तुसी भी कुट दिया हून निया एक कुडि ने इक कदम पिछे हटके पुछिया ओ हत्थों छुटियां सटिफ केटां दियां कापियांनू चट पट संबाल लेंदे। एक कुडी तेओ दा बाप इस इकठ वेच ओपरेजे खडे सन। ओ कुडी नाता दरियां ते बैठियां कुडीयां दे किसे इकठ दा हिस्सा बनी ते नाई लाइन च लगी सी। मैं मुलाजम कुडियांनू पेज के पता कराया। ओ मैंनू दफ्तर वेचे कल्यां मिलना चौन दे सन। गाल बात शुरू होन तो पहलाईं प्योती दो मई रोई। उस कुडी दे हाथ वीच दो वरे पहलाँ होई परती दा प्रॉस्पेक्टस सी। दरसल जिस दिन उस परती लेई स्रीरक प्रिख्या होनी सी। उस्तों दो दिन पहलाँ उस्ते प्रादी सडक दुरकटनाच मौत हो गई सी। इस करके उस स्रीरक प्रिख्या नहीं दे सकी सी। मौजूद्धा परती समे उस दी उमर दी हद तिन दिन टप गई सी। इस परती लेई इक जन्वरी उन्नी सो पचासी तों इक जन्वरी उन्नी सो बन्वे विचकार जन्मियां कुडियां ही पाग ले सक दियां सान। उस कुडि दी उमर उनती दिसंबर उन्नी सो चुरासी सी। की कुझ हो सकद है। प्योती ने संबल के कठ्याई पुछिया। मैंनू चुपवे के उस कुडि ने प्रोस्पेक्टस दा आखरी वर का पल्ट के अपने मर्गे वीर्दी तस्वीर मेरे सामनी राख देती। चार पैना ही पैना हाँ, आमदनी दा कोई साद ने, कोई रुजगार ने, ये उस अपागे कुडि दा आखरी यतन सी। वीवी कुडियां दे पूर नू पहचान लई, चेस्ट नंबर देके पहलां कद मिनेया जान्दा, फिर उनानू 800 मीटर दाड लई दोडाया जान्दा। जो दाड उना चार मिन्टांच पूरी करनी सी, ते फिर लंबी ते उची छाल दे, दो टेस्ट पास करने सान। जेडियां कुडियां दा कद पांज फूट तेन इंच तो काट हुन्दा, वो पहली पॉडी तों ही बार हो जान्दियां। उना तो दस्ट खत करवाये जान्दे, ते चेस्ट नंबर वापस ले ले आ जान्दा। वी कुडियां दे पूर्चों पंज छे कद विच्चों फेल हो जान्दियां। इंज फेल हुईयां कुडियां दी मानसिक वस्था देखन वली सी। वो हस्दियां हस्दियां मिनती स्टैंड ते चड़ दियां, ते रूंदियां रूंदियां उतर दियां सान। काद चो फेल होई एक कुडी तो जद चेस्ट नंबर वापस मंगया गया, तो उने हाथ पर तणिया वळे कपडे नू रख लेनली बेनती कीती, जद उनू कारण पुछिया तो फुट फुट के रून लगी, ओ इस कपडे दे टुकडे नू ही रुजगार समझी बैठी से, इ दरसल मामा तिया ने पांसोर पैउदार लेके बूट करे दे सन, दौड लौन तो पहल नहीं फेल होई जान कारण उस कुडी ने ए बूट दुकान दारनू वापस मोडन दा मन बणा ले आ सी, ओ नंगे पैरी तेजी नाल स्टेडियम दिया पौडिया उतर गई, बेर आहम शबद हन, जादे दो में इकठे हो जान दे हन, ता नौजवान पीडी दा कान हुन दै, फुट दिया कुरूंबलानों, आगदिया लाटन दे साड़े आ जान दै, चौदां पंदरां कुडियां दे पूर्चों लगपग अधियां कुडियां दौड चों बार हो ट्रेक दा दुज़ा गेडा मुकमल कर दियां कर दियां, जो कुडियां फेल हो जान दियां, उप पारे मननाल ट्रेक चो बार हों दियां, साहो साहो जान दियां, उस स्टेडियम दे एक पासे अखां बंद करके लेट जान दियां, पल पर अखां खोल दियां ती असलियत द सामना करन्दा यतन कर दिया, उनानू जिंदगी तुंदली ते फिक्की फिक्की नजराओं दी, इन्ज दौर्च फेल होई कि कुडी तां पूरा दिन उठी न सकी, वो बहुत थोड़े फासले ते फेल हो गई सी, वो अखां बंद करके स्टेडियम दिया पौडियानू टोला के बैठी रे, दौर्चो पास होईयां कुडियां उदे सामने लंबी छाल लौन लगियां, वो छाल लौनियां कुडियानू वेख दी ते फिर रखां बंद कर लंदे, इक मुलाजम कुडी हाथ उसलेई पाणी ना गलास ते चादा काप पे जया गया, पर उसने ना कार दि थी सी, थोड़ी देर बाद मैं वेख्या उथे नहीं सी, दिन दा काम मुका के जद मैं स्टेडियम चो बार निकलन लगा, तो ही कुडी स्टेडियम दी बार लीकांद नाल टोलाई खडी सी, सरीरक प्रिख्या चो पास होईयां कुडियां नू बहती कंबीरता नाल वेख द फिर होली होली, उना दे मगर-मगर तुरन लगी, मिठी मिठी रुत, स्वेर दावेला, मिठी दे पांडेयांच कक्का रेत वचाके जवान दे बीजानू अक दे पत्या नाल टाक दियां, दलांच बैठियां दरियां बुण दियां, निमदी छामें बैठ क्रोशिय नाल द जाने दार चादरां ते तोते ते चिडियां पांदियां, देन टले हत्थां विच खदर दे पोने फड़ी साग तोड़न जान दियां कुडियां, अज जिन्दगी दे किस मुकाम ते आपुजियां हन, सद्रां ते खुशियां दे दीवे जगौनियां कुडियां, अज दे बुजरे दीवियांत दे तुएंच तुँ अंखियां जा रहे हैं। कुडिनू व्यातो बाद विदेश नहीं बुलाया जा रहा सी। कुडि दे माप्याने शिकायत की ती के उदे पती वलों जान बुज की इमिग्रेशन पे प्रांच रुकावट पाई गई सी। व्याती आये कुल खर्चे दा कुछ हिस्सा मिलन ते गाल रफा दफा हो गई। लेकिन ती दे व्याते खर्चे दे रूप विच तिन एकड़ पोई गैने प्या गई सी। इस असफलता तो बाद माप्याने ती इनू स्टडी बेस दे बार पे जणदा मान बढ़ाया। एक ट्रेवल एजेंट ने चार लाख रुपई विच जॉर्जिया देश च तिन मिन्ने दे होटल मैनेजमेंट दे कूर्स ले वीजा लवा दता। येथों बॉर्डर पार करके तुर्की जाना से जुथों यॉरप दे किसे देश ले अन अधिकारत उडान पर नी सी। जिस कामलेई विदेश बैठे उस कुडी दे रिष्थेदाराने उधी मददले हाम्मी परी सी। जॉर्जिया उसनू अथे पल नहीं बैठे पच्चीती मुंडे कुडियां समेत तुर्की दा बॉडर देखाया गया जो उनाने हनेरे सुवेरे ते चोरी छेपे टपना सी। इस किर्यानू डुबकी लोना अख्या जान्दा है। उनानू तुर्की पाशादे बोलवी सिखाय गय सन। असीता रापुले रागीरां। पुलेस नाल सामना होनते हाथ खड़े करके चटपटे शबद बोलन ले समझाया गया। पर उस कुडी ने डुबकी लोन तो असमर ते गंबीर लोड है। रोजगारनू पाल दे हुई उस जिन्दगी जियोन दे चोरस्ते ते खड़े हां। नौकरियां नाम मिलन कारणू हर ही ले विदेश जाना लोच दे हां। पिता पुर्खी तन दे सरकारी नौकरियां प्राइवेट अदारे ते स्वय रोजगार ओ प्लेटफॉर्म हां। जित्थे खड़के उनाने अपने जीवन दी उडान पर ने हुंदी है। मौजूद्धा हालात विच बहते प्लेटफॉर्म खोदी कंब रही हां। अते कुझ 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 जान बुझ के कंबनी पैदा कर रही हां। सरकारी नौकरियां पंजाबी ज जीवन दा अटोट हिस्सा रही हां। इना दा इंज लोप हो जाना नौजवना ले सब तो वड़ा चटक है। बारले सुब्या मिच परती करन वाले अजय अदारे ते स्टेट सविस कमिशन रेगुलर तोर ते परती कार रही हां। लेकिन साधे सुब्य दा की हाल है। असी पली पात जानुआ। इना नौकरियानू जारी रखन ले सरकारी का जाने दी बेवसी साधी टेक्स ना देन दी रुची दा परतक परमान है। असी एड़े वड़े खप्तकार हां के जे पूरा टेक्स देये ता सारियां खाली असामियां कुझ समे वेची पर यां जा सक दि पर बड़ी दूरा भूआ राजे अदली दा। सुदरे भीजान दी रूप वेचे ना नौजवान मुंडे कुडियानू सिस्टम रूपी जिस तर्तिवे चसी भीजणा चौनेयां जियो खुद जैर उगल दी है। ता मोतिये ते चंबे दियां कलियां दी खुशबूआं आस के में रखे जा सकते। इना रुत्बियां दे दर्वाजियां दे चोड़िया डी खड़ियां हन। समेने वड़ी करवट लई है। अजो मुंशी बन जाना लोच दियां हन। मरगय वीरदी तस्वीरदा वास्ता पौन दियां। कदियो तिन दिन उमर दी छोट मंग दियां हन। कदियो मजबूरी वास नमे लए बूट चाट पटला दिन दिया हन। जिन्दगी दे वाव रोलेंच रोल दे छोटे-छोटे रंगदार खंबाउं दे दास्ताने कुडियां। सरदार गुर्पृत सिंग तूर दे लिखी जीवे जवानी नामक पुस्तक दा अगला लेख है सम्मी। मोबाइल फोन दी कांटीने मैनू पैर दे पहले तड़के जगा देता सी। एक इसे लड़की दा फोन सी। उन्हें मेरे नाम तो मेरी पहचान तस्दीक कीती। सत समुंद्रों पार मैगजीन च। सूलान चिक के रिया चिडियां दा चमबा लेख तुसी लिख्या है। संबल के मैं हांच उत्तर देता। उसने कैनिडा दे शेर दा नाम दस्या जित्तों बोल रही सी। एवी दस्या के उन्हें ए लेख हुने हुने पड़िया है। बे वक्त टेलिफून करन ली उसने अफसोस जाहर कीता। दरसल मैनू नींद नी आ रही सी। उन्हें स्थितीनू होर स्पष्ट कीता। इस लेख्च वर्नन कुडियां दे दुखांत वांग मेरी वी एक दुखदा एक कहानी है। मैं चौनियां के मेरा दुखवी शब्दां दा रूपतार के एक सुनेहा बन जाए। कि तुसी अजया कर सक देओ। उन्हें कुझ शर्तां रखियां। मैं उन्हों दास मिंट बाद दोबारा फोन करन ले आख्या। शमिंदर दो पैनां ते एक प्राचू वड़ी है। साउ सुबा ते सादगी सुहपण दा हासल बन जान दे हन। अपने गुणांकारनों स्कूल दे दिनां तों ही माप्यां दी सुच्च जीती एक वोन लगी। चौंका चुल्ला हुवे जां कपडा लेडा माधियां पैडां ते तुर्धी तुर्धी उपद्रेरा बनालन्दी। कॉलेज दे पहले वरे उदे व्याग करवा के विदेश जान बारे उने माधियां कन सोवां सोन लेंआ सन। तेरे सहारे सारा टबर किसे तन पतन लग जओ। उस समय उनू माधियां कई गलां समझनियां सन। कॉलेज वेची ओधी किसे जमातर ने शमिंदर नू पहली वार सम्मी क्या के बुलाया सी खेत्री यूथ फेस्टिवल हुवे जा किसे खेट दे अंतर कॉलेज मुकाबले अजयी दिनाच ए पेंडू कॉलेज सजावती रंगदार चंडियां वांग कई रंगांच रंगिया जान्दा है इस वरे यूथ फेस्टिवल दी वारी सी सम्मी कॉलेज दी गिद्धा टीम दी मेंबर चुनी दी आज अखीर वेच लोक नाचांदा देन सी गिद्धे पंगडे वेखनली विद्यार थी तितली आवांग मंडरों दे नजर आए सम्मी दी से हेली ने वारी तोड के बोली पाई हीर के हीर के हीर के नी अखांजा लडियां कोंडचीर के नी इंज क्यों होया दोहानू कुछ पता नहीं सी गौर्मिंट कॉले दे पंगडे दीवारी अखीर चाई जेडियां टीमां पंगडा गिद्धा पा हट दियां ओ स्टेज दे नेडे स्टेज दे कुरसियां विचकार खाली थां ते विच्छाईयां दर्यां ते बैठ जान दियां अंत तक रंगडार पुशाकां पीलियां हरियां चुनियां ते लाल गुलबी शमलियां वाली हस दे मुस्क्रों दे चेरियां दा मन मोहक इकठ नजर ओन लगगा पंगडा शुरू होन लगगा से अलगोजियां दी गूंज ते टोल दी ताल ते रवी ते उदे साथी जित्थे खड के बुलियां पौन लगगे सम्मी ते उदियां से हिलियां तो थोड़ी दूरी बैठ यां सल ओ किड़ा सोना रंगला पंजाब हानियां मेले विच पेंदी एत माल हानियां रवी दे पहले बोला नाली पंडाल च सन्नाटा छागया एक तो बाद दुजी बोली जंके से गीत दियां सत्रां ओ जिंद माई बाज तेरे बाज तेरे कुमलाईयां ओ तेरियां लाडलियां लाडलियां पर जाईयां ओ रती तेरी ओ टोल मेरे लुंगी वे वट पुआनिया मैं रेशम दियां डोरां ओ कोई ओंदा ओंदा खोन ले हो गया वे मैं दूर तू पच्छान दियां तोरां स्याने टोली ने अवाज दी टनक ते टुनकार नू पांप दियां तोल दी अवाज नू मद्दम कर लिया लोक नाच सिख्रां वलवदन लगा तेरियां तक्तों बख्तों बन के पालयाने लहौर वाले रा तेरा पुत्तर वे नूर खां बन लिया जेडा वैरियां ले बुरी सी बला ओ मेरी जुगनी दे तागे बगे जुगनीयों दे मूहों फब्बे वो जीनू सट इश्क दी लगे वो वीर मेरे जुगनी केंदिया ते नाम साइंदा लेंदिया स्टेज ते नेडे बैठे मुंडे कुडियां बोलियां ते गीतां दे नाल नाल गौन लगे ताडियां दी गुण्ज संगी तते बोल हवा विच मैक वांगरल दे गई इंज मैसूस ओन लगा जमे नाच सार्यां दा सांजा नाच होवे मेरे चर्खे दी टुट गई माल वे चन कतां के ना किन्नी वरी गंडिये ते किन्नी वरी जोडिये साड़ा कतना होया मुहाल वे चन कतां के ना रवी ने बोल बदल दिते सान, तोल दी ताल ते पंगडे दी चाल बदल गई सी, पर सम्मी दी से लीने उदा, कन फड़ के गीत दे इसे बंदनू मुकम्मल कीता, की होया की होया नी अडिये, तैनू सक्खियां करन सुवाल वे चान दसां के ना आखरी लोक नाचनू पहला स्थान प्रापत होया, ते सम्मी लड़कियां चो वदिया डांसर चुणी गई सम्मी ते रवी दे पुंगर दे प्यार नू ताडियां दी गौंज चो लोक बोलियां दे गितां दी चो प्रापत होया सम्मी ने मानाल गल संजी किती उस रातो दे मां बाप जल्दी सोंगय सन स्वेरे उठते आई माने ती नल्ब देश तो आ रहे रिष्टे दा वास्ता पाया असी ता दो सालां तो लगे यां मां दे इना शब्दां विच कूर सी साड़ा ता सब कुछ दाते लगया हुया दूर खड़े बाप दे बोल सन इस रिष्टे दे पके नाम लई जात पात ते परवारिक पदर दी कोई अच्चन नहीं सी समी ने मामियां दा सहारा लिया रवी दे बाप ते समी दे मामियां दी जान पछान भी सी पर कुछ नहीं हो सक्या वदेश्च व्या करवा के परवार नू बार लै जान दा दबा रवी दे वी सी दोवा ने कई यतन किते पर परवार नू वदेश लै जान दी मजबूरी सामने हर यतन फेल हो जान्दा पंगडे दियां उस दिन पाईयां बोलियां मैनू लिखके देणियां समी ने आखरी मुलाकात समय मंग कीती रवी ने उस दिन पैरी पाईयां पंजेबा निशानी दे तौरते मंगियां अखरां वट्टे चांदी समी दे जुआपते दोमें हस पै इस हासे पिछे चुपया रोना उदो उनानू पूरी तरह मैसूस नहीं होया सी लोक साजां ते लोक बोलियां दी चांहेट पुंग्रिया प्यार परवारक मजबूरियां दी पार्थल्ले दब के दम तोड़ गया वदेश तो आए लाड़े दी खबर वचोले ने दिवाली वाले दिन दुपयर तो बाद देती सी दीव्यां वाली थाली समी हाथ फड़ा ओधी माने एक थाली ते रोटी ते लड़ू जलेबियां रख लेग्या गुर्दवारे मत्था टेकन जान देयाईं माने ती नले गल सांजी कर ले सी तीजे दिन देख दखाईदा कामे के तिहासे गुरू का रचोया मत्था टेक देयाईं समी ने सब कुछ रभवाले कर दता सी बारों आए मुंडे दा व्याहो के तलाक हो चुक है वो चोले ने अपनी स्कीम नू बदल देयाँ एथे गल खोल लेनी ठीक समझे समी ते उदे मापयां लेई ए दूजा चटका सी दोहां दी उमर्च दहाके तो वद दा फरक सी ते गुर्मीत दा सिरीर पारा हो चुका सी समी पहले चटके दियां गिंतियां चे उल जगेई सी वो चोले ने देग लेन दियां दो तिन वार वाईगरू वाईगरू आख्या जिमें उपुल बक्षार्या होवे सोखनल परवार कैनेडा चला जा उपाई उन्हें समी दी मानू संबोध थुन दियां किया समी ने सोचानू इक पासे रख परवार नू वदेश ले जाना ही अपना उदेश मित लेया सोचां विच डुबी समी ने अपने काशनी दुपट्टेत इक खूंजेनू गंड मार लेसी कारा के उन्हें पेट्टी ते पै ट्रंक ते ठोड़ी रख के पंजेबां वली खाली डबीनू खोल के देख्या दो अत्रुवोदे चेरे दा सफर तै करके डबी विच जा डिगेसनू व्याली सड़कते लगदा न्याई वड़ा खेत वेच दित्ता गया व्यादा दिन रखन लेग गल चली गुर्पुरुप तो अगला दिन रखली विचोला किसे मानसिक बोज विच सी मैरिज पहले स्थी बुकिंग मिल जानते इहो दिन पक्का हो गया चौवी पच्ची लख रुपिया व्याते खर्च होया आठ लख दी कार वखरी दित्ती गई दसंबर दा आखरी हफता उखरीददारी करके वापस मुड़ दिया सम्मी दे कॉलेज चा किनली रुग गया कॉलेज च छुट्टी हो चुकी सी कैंटीन ते युवक मिले वाली स्टेज वेच कोई बौता फासला नहीं सी दो कपचा ते समुसे समी ने एक कुरसी अपपी खिच के गुरमीत नू दे जती ते आप स्टेज दियां पौडियां ते बैठ गई स्टेज दे पिछले पासे दूर तक हरे पर एखेद कंक दे खेद सन विच विच सरुन दे पीले फुल जिवें हरे रंग दी दरी ते टुकडियां पाया हूं ब्यूटिफुल कंट्री साइट गुरमीत ने अखां बंद करके इस कुदर्ती नजारे नू दुबारा तक या स्टेज दा उही खुंजा समी नू गुरमीत दी एदा प्यारी लगी सी उने शाल दी बुकल खोल के दुबारा मारी गीततां ते कुदर्ती नजारे नू जरूर कोई सबंद हुएगा स्टेज दे खड़के चादी कुट पर द्यां समी ने सोच्या कुदरत किसे काटे दी पूर्ती ले हार संभव यतन करन लगी तों दना पेंदी ताव होर देर तको थे रुकणा चोंदी सन नमा वरा मुबारकाग गुरमीत वापस चला गया सी समी दा वीजा तिन चार मिन्या चोंदी उमीद सी परे उडीक लंबी हुंदी गई दरसल कैनेडियन अमबैसी गुरमीत दे पहले व्यादी चाण बीन कार रही सी ओदी तलाक वाली कारवाई भी मुकमल नहीं होई सी उस दे इमिग्रेशन रिकॉर्ड नू कोख्या जा रहा सी अमबैसी ना भी कर सकती है असमान्च मंडरों दे बदल दे टुकडे वांग एक ह्याल सम्मी दे मानचाया तौं सिरीरक दे मानसिक दूरी पीडा च चंजोडी गई मानदी बेचैनी नाल न जिठन लई इनतियां मिनतियां गल्त कार बैठी सी इना दिनाची उदे कार ती ने जनम लिया जेडियां औरता नमा बच्चा वेखणों दियां जांदियां हुईयां दरवाजेच खड के पुछ दियां साच गुड़ी दा कुछ बढ़िया नी हाले डैम दे पाणी दी सता वांग परवार ते ती दे उदेश जान दा बोज निरंतर वदन लगा उदासी दा परच्चामा सम्मी दे चेरे तेवी नजरोन लगा कोई वी रिष्थेदार मिलन ओंदा ता सम्मी दे वीजा लगन दी देरी ही गलांदा विशा बाण जान दी हर कोई सिलाहां दिन दा जे ए बच्ची ना हुंदी ता कुछ होर वी सोचिया जा सक्दा से दुख वंडौन दी कोशिश कर देयां इक व्यक्ती ने अंजाने च चुव में बोल बोले सन अजें यां सोचां तो खेडा चुडान ली यो कोठे ते जा चड़ी तालियां उपर दी हुंदी होयो दी निगात तरे कामले खूते जा पई नियाई वाला खो जो कदे उदे बाबल दा हुंदा से उन्होंने वेख्या उथे एट्टां सुटियां जा रहियां सन बचपन वेचो स्कूल तो आके पैन प्रा नल बाप दी चा लैके जान दी ते मुर्दी होय साग तोड़ दी उदी निगाख खाल दे नाल नाल वापस को उठे मोड़ाए यादां दी तस्वीरों दे सामने को मन लगी उन्हों अपने अमडी चल दे टीविल ते कपड़े तों दी विखाई दिती सोच्चा तो छुटकारा पाण लियों जल्दी जल्दी पौड़ियां उतर दी फेर वेडे चा ली उन्हों ओस्ती ती तों पासे किता जा रहा है बच्ची नू गवंडियां देका अरपा देता जान लगा उन्हों बालडी उची उची रोंदी सुनाई देती एस सुपने चों समी त्रब के उठी उन्हें कूक सुती बच्ची नू एक पासे तो चुक के दुझे पासे पालया गुर्मीत दे कैन तेती दा पासपोर्ट बना उल्ले ओ कैनेडियन अमबैसी गई बच्ची दा वास्ता पौनियां वीजेली बेंती पत्तर भी पासपोर्ट अर्जी नल दाखल केता गया समी तो ओदे पती दा पहचान पत्तर मंगया गया ओदे वर्गी कुडी नेही ओदी तीनू फोल पेंट कर दिया समी नू अद्धे कंटे दी उडीक करन ले आख्या समी नू न्याई वले खू जिड़ा ठंडा चौंका मैसूस होया सी हवा दे बुले उदी चुन्नी नू लहराउन लगे उन्हे नमे बढ़े पासपोर्ट ते तीनू इको नजरनाल वेख्या मिही न्याबाद उन्हों सुखावे पल्ब मैसूस होय सन। पंदरा दिनाच दोवे पासपोर्ट वीजा लगके कर पौँच गए विदेश जान दी उडीक मुकौनियां उन्हों चार वर्यांतों वद समा लगा जद सम्मी अपनी तीनू लेके एरपोर्ट तो बार आई तो गुर्मी तीनू बाहां च चुकके उन्हों सिर्थ उपर कर दियां चार चुफेरे को मंगया ब्योटिफुल कंट्री साइट सम्मी ने आख्या त्यो दूमें हास पै सब दुख तकलीफां पुल होन सम्मी नवी जिन्दगी चरचन मिचन लगी चोटे पैन प्रा ते माप्यानू कैनेडा बलान लैन दी ओधी रीजनू बूर पैन लगा परिवारिक वीजे दी लोडीन दी कारवाई ले गुर्मीत ने उदा पूरा साथ दिता पर कदी कदाई हरी परी दिस दी वेल नू भी फुल नहीं लग दे फुल नां पत्या नाल पर ए रुखां दे भी पंच्छी आलना नहीं पौंदे एहो हाल सम्मी दियां री जान्दा हुया टाई सालां बाद एक दिन कपड़े फ्रोल दियां उन्हें काशनी दुपट्टे दी गंड नू खोल के देख्या जिन्दगी दी बुकल चों बहुत कुछ किर्श चुका सी परिवार दी इमिग्रेशन ली कागस पर दियां पर दियां उदी छोटी पैन पहला ही ओवरेज हो गई सी हुन दे बाप दी मेडिकल क्लियरंस नहीं हो रही सी चाती दी एक स्रे विच कोई दाग सी ते पिछले छे मिने दवाई खानते भी एक स्रे रिपोर्ट ने कोई हामी नहीं परे सी अमबैसी ना भी कर सकती है सौन तो पहला एक ख्याल उदी मंच को मन लगा इसे उदासी दे आलम च उन्हें सत समुंदरों पार मैगजीन च उ लेख पढ़े आ सी समीदी ही एक शर्त अनुसार इस लिख्त बारे मैं उदा प्रतिकरम जानना चाहा इस लिख्त च वर्नन की ते प्यार नू दो नल तकसीम कर दियो ते विदेश जान ली हंडाएगे दुखां ते मानसिक पीडा नू चार नल जरब दे दियो देश छड जान ले इतियां पुत्रां ते इनना बोज क्यों है मेरे पंजाब तेरे वेडे के होजे हालात बन दे जा रेने अच्चानक छराटे दार मी आ जान नाल सुआणियां जिस तेजी नल कारदा समान संबाल दियां हन जही तेजी नाल तेरे बच्चे तैनू छड जानली मजबूर क्यों ने मापे बचियानू इस तर्ती तो हर हीले तकेल देन दा संग ताप क्यों हंडारे ने मैं चोनिया मेरे इबोल पत चार्च डिगदे पत्यां वांग हर कार दे कोठियां ते डिगण इना पत्यानू इकठे करके जला देता जावे तुख दी आगदा तुवां हर पंजाबी लेक सुनेहा बने परवार नू सेट कर ले तियानू पॉडियां क्यों बनाया जा रहे है नौजवान मुंडे कुडियां दी हालत पंचियां दे टुके मिट्टीच रोल दे अद पके फडा जई क्यों है गोड वंडदियां कुडियां वांग तुख दी आगदा तुवां मेरे बूलानू हर कार दे दरवाजियां तक लेके जावे बस यही इच्छा है मेरी उनेक्या अगला लेक है नौजवान पीडि दी दास्तान साल 2011 दोरान पुलिस विपाग जो मुंड़ियां ते कुडियां दी दो वार परती हुई इस तो पहले वरे भी परती हुई सी फिजिकल टेस्ट पास करनवले उमीदवारां दे इंट्रुवियो उपरंद मेरिट सूची त्यार किती गई सी पांज हजार तो वद नौजवाना नू पजदियां नठदियां विख्या गया ते लगपग हजार तो वद नौजवाना नल अमने समने बैठके गल बात किती गई इंज नौजवान पीडी नल रूबरू होन दा परपूर मौका मिलिया उना दे स्रीरक विद्यक मानसेक ते रूजगार दे हालात विचारे जारे सन इस लेख विच बेरूजगारी दे तुफान चोन टुट दे नाजुक टानियां ते किर्थ दियां टेंदियां इमारतां दे मलबे थले दबी गई नौजवान पीडी दे दर्दांदा जिकर है इस पर तीले फिजीकल टेस्ट पास करना जरूरी सी उस्सु प्रंत जे नौजवाना दे कद ते पड़ाई मेरिट दाधार बन देसन मुण्डियां ले 5.7 एंच काद ते 10 नंबर ते हर एंच ते 21 नंबर वद दा जानदा सी 6 फोट जाउस तो वद काद दे 15 नंबर लग दे सन इवें कुडियां दे 5.3 एंच काद तो उपरवल 8 एंच तक 15 नंबर सन पड़ाई चो बारवी दे 10 ग्रैजुएशन पाग पहला दे 11 दूझे दे आखरी पाग दे करमवर 12 ते 13 नंबर सन एमे दे 14 ते एंफिल ते पी एच डी दे 15 नंबर सन इंट्रिव्यू लई चार नंबर रखे गई है रानी बली गल है के स्पाईयां दी पर्ती दे रिजल्ट नुवी पार्ती सिवल सेवावां दे रिजल्ट जही उत्सुकता वांग वेख्या गया इना पर्तियां चो सेलेक्शन लिस्ट दा हिसा ना बन सके मुंडे कुडियां दी हालत बड़ी तरस योग है खास करके ओ नौजवान जड़े असफलता दे नाल नाल परती लई उमर दी हाद टपदी हुए सदाले सरकारी नौकरियां तो वंजे हुग है सन हेठा वर्नन की ते कुझ आंश प्रांत वेच बेरुजगारी दी तस्वीर पेश कर दे हन जिस दिन रिजल्ट कड़े अगया उस अदी रात नौँ टेलिफोन दी कंटी वज़ी ते एक व्यक्ती दे रून दी अवाज सुनाई थिती उन आजवान कैन लगा मैं अठवी परती देखी सी इस वार भी फेल हो गया मैं उनू दिलासा दिन दे होर यतन करन ले परे रहा परो कैन लगा के मेरी उमर दी हाद टप चुक्की है ते ए मेरा आखरी मौका सी जीन नू दिल नहीं करदा जे माना हुंदी ता मैं आज जी मर जाना सी जैर पेशन दिल करदा मेरे कई सुवालां दे उसने थोड़े जे उत्तर देते सन गलां दा कोई होरादार बाकी नहीं बचया सी पर उस नौजवान दा फोन कटनू दिल नहीं कार रहा सी अजय नौजवाना दी होंद हत्थां चोग किर्दी रेत वांग है सिलेक्शन लिस्ट दा हिस्सा ना बन सकी कोड़ी अपने बापनू नाल लेके दफ्तर आई मेरा कद पांच फूट साड़े आठेंच है उन्हें प्लास्टिक देक लफाफे चो इंची टेप कड़ेया ते हाथ च फालेया मेरे च कमी की है उगंबीर होन लगी मैं बारवीं फस्ट ड्वीजन च पास कीती है मेरे हसाब चो बानवे नंबर ने अंग्रेजी चो स्थाट साइंस चो 88 सारे विश्यां दे नंबर उनों जबानी याद सान मेरे च कमी की है हंजुआं दी लापोदियां खांचो किरी लफजां तो बेवस होई ओ इंची टेपनों अपनियां उंगलां ते ले पेटन लगी उस तो बाद उस वलनों बोलिया हर शबद हंजुआं चो कुल के बे अर्थ होन लगा स्थाई नंबर लेके सिलेक्ट ना हो सक्या एक होर नौजवान रिजल्ट निकलन तो पंच को दिना बाद दफ्तर आया उदी आखां लाल संते गल कर दियां उकबराट विच सी उन्हें दसिया कि उकई रातां तो सौन नहीं सक्या पामें कि उन्हें एलप्रेक्स दियां गुडियां खाके सौन दी कोशिश भी कीती सी उन्हों रुजगार दी तुरंत ते वड़ी जरूरत सी उदी डावान डोल होई मानसेक ते स्रीरक हालत संतुलन वी गवा चुकी सी मैनू मैसूस होया जबे मैनू मिलके उसनो कुछ स्कून मिलया होगे मैंनू क्या कि तुसी रिजल्ट तो अगले दिनी मैनू मिलना आजाना सी उन्हें दस्या कि मैं दो-तिन वार कोशिश भी कीती पर तुसी मिले नहीं पिछले पंच दिना विच उन्हें एक होर सफल कोशिश भी कीती सी रिजल्ट आउन तो हफ्ता को बाद सिलेक्ट ना हो सक्या एक होर नौजवान दफ्तर आया पतला च्छांटवां सरेर, चिटी कमीज, साफ लड़ां वाड़ी असमानी रंगदी सोनी पग पतले पतले बुल, हलकी दाड़ी, ते अखा हंजुआ नल परियां हुया उने दस्या मेरा कद पांज फोट साड़े आठेंच है, ते मैं पुगो ओलदी है मेहां मेरे करमवार ग्यारां ते चौदां कुल पच्ची नंबर सन मैं पच्छडियां शिरेणियां नाल वीस बंद रखतां पर फेर मैं फेर भी सिलेक्ट नहीं हो सक्या उदा बूलिया हर शवद मेरे लिए कई प्रशन बणके सामने आया उन्हें अपने सारे सर्टिफिकेट फाइल चसलीक के नल सामबे हुए सन उमेनू इकला इकला सर्टिफिकेट वे खौन लगा उन्हें कॉलेज मैगजीन च लिखे अपने आर्टिकल्स दियां फोटो स्टेट कापियां भी संबालिया हैं सन दो मिंट होर दियो कहके उन्हें एकलफाफे चो कालेज समेदी पड़ाई दियां कापियां कड लिए तरीकां पाके लिखे हुए मुतियां वर गे एककर उन्हें दसन लगा कि उकलास दो बाद कुछ नोट कारा के लिखदा रहा सी उदियां कापियां फ्रोल दियां फ्रोल दियां मैं वेख्या किते किते लिख्या सी एक क्योंकार सत्कुर तेरी उट मेर्या रब्बात वेना नौजवानानू बेरूस गारी दे बूयां चे कल्यां चाड़के किते चला गया है जेडे नौजवाने सिम्त्यान विचो पास होई उना दियां खुशियां भी गंबीर सन इक औरत ने दस्या कि उदे कार्नू लग्या जंद्रा ठारां वरियां बाद खुलन लगाया उदा परती होया पुत्तर चार वरियां दासी जद उस औरत दे पती दी मौत हो गई सी कार्नू जंद्रा मारू पेके पेंड बैठके अपने पोतनू पालन लगी रोंदी रोंदीयों केंदी अचानक सबाब बणया जंगालियां जेंगा दो कुंजियांनू उन्हें जोर दी मुठीच कोट लेया दो स्पाईयां ने एक बंदी इमारत कोल मोटर साइकल रोकया पिछे बैठे करमचारियां ने जेव चोकड के कुछ कागज फुरोले ते एक व्यक्ती थे उदे बापता नाम लेया उपर नू इट्टा वगोंदा एक मजदूर मुंडा चो पवाट गया सी जान लगया नू मिस्तरी ने पुछिया के गल की है उना दस्या के ये लड़का पुलिस दी नौकरी ले चुणेया गया ते असी उनू सूचित करन ले लब देया हत्थांच इट फड़ी बैठे उस नौजवान ने अचमबेच इट नू परनू वगाया ते उही इट मुड़दी हुई उदे सिर्च वजजी समाज दे मौजूदा हालात के हुजएने आम आदमीनू गमिया ते खुशिया दोमें जखमी कर रहियाने नौजवाना ते दोश लगदाय क्यों स्रीरक तौर ते पूरी तरां चुस्त दुरुस्त नहीं हन फॉज ते पुलिस्च पर तीत दे पजण नठन दे म्यारां ते पूरा ना उतरना इस गल्दा परमान वी दिन दी हन अजया क्यों है उनाने खेती अदारत ते होर हथी कम करना चाड़ देता है मौडन जिंदगी ने उना दे स्रीरक गती शीलतानू सीमत केता है नवीन जिंदगी दे मन पर चावियां ते सुक सुहूलता कारण उना दा खेड़ा विचोरू जान कटिया है बदल रहे समाजिक ताने बाने चु नौजवान इकल्ले पंदा शिकार हो रहे हन लेकिन पिछले डेट साल चु पुलिस विपाग चु हो रहे हैं परतियां दोरान इना नौजवानानू वेख दियां इक होर पक सामने आया है के उना दप वेखा निश्चेत है ए चोरा नौजवानानू स्रीरक ते मानसिक तोर ते निरंतर कमजोर कर रहे है रुजगार लई यतन शील इना नौजवानानू जदिस्पष्ट होया के परती लाजमी ते मेरिट देदारती होएगी ताप फिजिकल फिटनेस विच निरंतर सुदार दे अंश नज़र आई है इसे तरह कुल असामिया लई प्रापत होया कुल अरजियां दी दरविच भी वड़ा वदा होया बेरुजगार नौजवानानू आस दी कोई किर्ण दिखाई दे उना दे जखमी होया आतम विश्वास नू अराम महसूस होन लगा पल दो पल उपने चों स्वे मान महसूस करन लगा इना नौजवाना दे स्कूल सेटिफकेट विश्यां दे डिग्रियां दी छाणबीन कर दियां महसूस होया के साड़ा मुडली विद्यादा म्यार दे विश्यां दी चों निवान वाल जा रही हैं विद्यादा निरंतर प्राइविट होई जाना कई स्वाल खड़े करता है बहते नौजवाना दी ग्रेजुएशन बी सीए पाई गई जदोना तो पुछे आ गया के बी सीए कितो कीती है ता विद्येक संस्थामानू लबदयां लबदयां दुकाना ते हटियां नजर आया 75 प्रतिशत विशे टेक्निकल खेतर नाल सबंदत पाए गई इंट्रिव्यू लई आये नौजवाना नो कोई विशादास के 3-4-17 पंजाबी च लिखन ली आख्या जंदा सी वो चोटे-चोटे अक्खर ते टेडियां लाइना लिखते जिवें के पंजाबी को यो परीपाशा होए जदों के राजस्थान ते हर्याना तो आये नौजवाना ने पंजाबी नौजवाना तो वदिया लखाई लिखी सी अजया क्यों है? कोई सिख्या शास्त्री ही ए गुंजल खोल सकत है मैनू प्राइमरी स्कूल दे अध्यापक याद आई ओ कलमा कर दे कर दे सानू बोल दे बच्यो अनार दे दाने वांग लिख्क दे मुतियां वर गे अक्खर होने चाई दे हन मक्की दियां चलियां दे दाने वांग सिदियां सत्रां लिखके वखाओ मुडली विद्या नौजवाना चों साहित पड़न दी चेटक लौन तों वी असमर्थ है हर दूजे नौजवान तो पुछे आ गया के पंजाबी दियां कोई दो किताबां दे नाम दसो सरकारी नौकरियां तो बाद नौजवाना लई प्राइवेट ते स्वेर उसगार दे हालात वी डमांडोल हन दरसल छुपदे सूरज दी मद्दम हो रही लोवांग पंजाब विच किर्ट दी होंद मिट दी जा रही है शेरा नेडलियां ते सडकते लगदियां जमीना दी खरीदो फ्रोकत समय काले तन दे वहाने किर्ट दी होंद नौई ना छोटियां कर दते है के आम आदमी जिन्दगी चो एक कदम भी पुट्टन तो असमर्थ है दुजे पासे काले तन दे इन्ने तेज वहाने जिन्दगी इन्नी चकाचोंत पैदा कर देती है के आम आदमी खड़ा-खड़ाई डिग रही है मौजूदा सिस्टम दोवारा किर्ट तो बेमुख कीता गया मनुख हने रेज पटक रही है बेरुजगारी ते प्रिष्टाचार दे कोप हने रे चो नौजवान पेड़ी सब तो वद पर बावत हो रही है ओ ठेड़े खा रही हन ते जखमी हो रही हन उना दे जखम रिसन लगे हन ते उना नू सदीवी बुखार रेन लगा है जिन्दगी दे अजय हालात इच नौजवान गुमरा हो रही हन उन नशियां ते जुर्मां दी लिपेट वेच आ रही हन नौकरियां जाव देश उन जिद्धरवी कदम पुट दे हन जिन्दगी दी दल दल वेच तसदै जा रही हन तेन मीने पुराणी गाले दो मोटर साइकल सवार नौजवाना तो अफीम फड़े जान दी सूचना मिली मैं उन्हों नौजवाना तो पुछगे च करन लगा उन्हा विच्वो एक नौजवान बी ऐस सी नौन मेडिकल सी ए तसदीक करन लगी के की ओ सच मुझ साइन्स दा ग्रेजुएट है मैं उस तो साइन्स दे कई प्रशन पुछन लगा ओ निरंतर ठीक उतर दे जा रहा सी सेट्री फ्यूगल फोर्स की है सिर्फ एसे सुवाल थी ओटके आ सी गल्लां करदेयां करदेयां मैं ओदा पर्स फ्रोलन लगा मैं वेख्या के उस विच लागले जिले चो पुलिस पर ती दा दाखला काड वी सी उन्हें दसिया के पिछले डेड साल वी चो ने तिन वार पुलिस पर तीली कोशिश कीती सी तिन्हों वार फिजिकल टेस्ट पास वी किता पर चोन नहीं होई मेरा कद पांच फुट दासेंच है उदे तेरा नंबर हान मैं साइंस दा ग्रेजुएटा उदे वी तेरा नंबर हान कुल छबबी नंबर पर मेरी चोन नहीं हो सके मेरे पिंड दे पची पची नंबरा वाले दो नौजवान स्लेक्ट हो चुके हैं इना असफल तावान तो तिन मिने ते बीएसी करन तो डेड़ वरे बात तक ही ओ नौजवान अफीम वेचन दे तन दे तक किमे पहुंचिया इना पैडानू नीज नालवे खंदी लोड है एक रॉंग्टे खड़े करन वाली दास्तान है एस सफर पंजाब विच बेरुजगारी दे दुखांत नौजवाना दी पट की मान सिक्ता ते प्रांथ चों समाज दे हालात दी मूँ बोल दी तस्वीर है नौजवाना नू संबल नई हेट लेखे पक एमर्जंसी वांग तुरंत त्यान मंग दे हान पैला मुडली ते मियारी विद्या दी होंद अत जरूरी है सिरड ते शिद्धत नालपड़ान वाले अध्यापकां दी वड़ी लोड है दूज़ा एक समासी जदों विद्यार्थियानू क्या जान्दा सी के मैट्रिक दे नंबर सारी जिंदगी काम मौन दी हन पार आज नौवी दस्वी ग्यार्मी ते बार्मी दी पड़ाई ते डिगरी चों विशे दी चोंड सारी जिंदगी काम मौन दी हन अध्यापकां ते माप्यां वलू नौजवानानू साहित पड़ंदी चेटक लोनी चाहि दिये जे सो चंदा उगवे सूरज चड़े हजार एते चानन होंदेयां गुर्बिन को उरंदार ही राख दी जोगियाचू उठाखे कौन रुठडे यार मनाम दाई लोए लोए परला कुड़िये जे तुझ पांडा पर ना शाम पई अज़े इकलाईनी बहुत है पूरी जिन्दगी अक्खा मुंद के अनंद मही जीवन जी ओन ले फिर असी केड़े पैकेजां तो पर बावत हो गई हैं नौजवान पीड़ी, गुर्मत, किस्सा ते सूफी काव तो बहुत दूर हो गई है चौथा टेकनोलोजी तो पर बावत हो के समाजक विश्यानू इंज विसार देना वड़ी पोल ले टेकनोलोजी नाल सबंदत विशे बौ मंजली मारतां ते पै पटक दे दीवियान दा चानने जदके सुमाजक विज्यान साहे ते मन नाल सबंदत विशे दर्या किनारे जग दे दीवियान दी लो वांग हैं पजवान मनुखनू जिन्दा रहन ले आकसीजन दी जिन्नी जरूरत है नौजवान पीड़ी नू गिरावट तो बचाउन ले सरकारी नौकरियां इन्नी ही महत्ता रख दिया हन सारियां सरकारी असामियां दी परती रेगुलर ते मेरिट देदार ते परती इत तिन्नो ओ थम हन जिना ते नौजवाना दा पवेक निरबर है पर साधी बदकिस्मती है के प्रांत विच स्पाईयां दी परती ही पिछले 17 वरियां बाद हुई है पंजाब सिवल से वामां दा इमत्यान अठ वरियां बाद हुए है चेवा काले तान दे वहा ते प्रिष्टाचार दी रोक थाम अत जरूरी हैं हर कोई टेक्स देवे अमेरी गरीबी दा फासला कटना चाईदे किर्ट दा मान ते मुल होना चाईदे सत्वा विद्याद जीवन जाच दे अनि खडवे अंग होने चाईदे हैं विद्या प्राप्तिदार्त सिर्फ नौकरी प्रापत करना ही नहीं होना चाईदा जिंदगी, जियोंले, सुच्चजी, सेध प्रापत करना विये दा एहम हो देश होना चाईदे नौवा, नौजवानानू संबन दी लोड है, जिन्दगी देस ओखे मोड़ते, उना दा स्वेविश्वास जगाउन लई, उनानू समाजवलों प्यारते सत्कार दी, वड़े लोड है, थानवाद जीवे जवानी पुस्तक दा अगला लेख है, एक पैर ते खड़ी नौजवान पेड़ी, ट्रेवल एजन्टा वलों ठगगे नौजवाना दे केसां दी चान बीन, पुलिस विपाग दी आर्थे कपराद शाखा वलों की ती जान दी है, अजय इपांज छे मामलियानू विच आर्दियां इन नौजवाना दी तरास्ती दा चित्र उक्रिया जा सकते है, नौजवाना कोल रुजगार नहीं है, वो हरी करांती दे बुड़े पे ते सरकारी नौकरियां दे सोके दा संतापडा रहे हैं, किर्थ दे मुल्दी अन होंध ने उना दी स्वे रुजगार दी स उनानू खथेली ते रख फूका मार मार उडा देता है, वो आलने उन डिगे बोट हन, उना दी मौजूदा होंध डोर नालों टुटे पतंग वांग है, जो डिक डोले खांदा रहेंदा है, मूल नालों दूर जा डिग देते कदे भी असमान दा हिस्सा नहीं बनदा, इस स हमें नौजवान हम दर्दी दे पातर हन, मैं सविकार करदां के उना नालवी कुछ गलं करन दी लोड है, पर दुखा नल चंबे बंदे नू जिंदगी दे फल्सफे दी बात नहीं पाई जा सकती, इसलही वकरा यतन करना होएगा जेकर असी वीमी सदी दे पंजाबी जीवनों ते चात मारिये, ता अजादी तो बाद हरे इनकलाब ने पंजाबियानों पर्मा हुंगारा देता सरकारी नोकरियां पंजाबी जीवन दा हिस्सा बनन लगियां फॉजी, पटवारी, थानेदारतिय द्यापक पंजाबी जीवन विच विशेश था रख दियां खेती दियां रोजाना लोड़ा इना तनखाहां तो पूरियां हुंदियां रहें इना नौकरियां तो ओंदी मासिक तंखा खेती उत्पादन दी चमाईयां बद्धी उडीक नू मिठा स्विच बदल दी रही है पेंडू परवारां दा कोई न कोई मेंबर रोडवेज, कोपरेटिव सुसाइटियां, नैशनल बैंकां ते होर सरकारी गैर सरकारी अदारेयां मेंजे समौन लगा ते दुझे परवारिक मेंबरा ने खेती ते सहाइक तंद्या नू अपना लिया इस तरह परिवार दे ते पिंड दा टुक्वा आर्थिक तंचा काइम हो गया पिंडां दे बनेरियां ते गीत गुंजन लगे, पाखडे तो आउंदी एक मुटे आर नच दे जंगल दे विच खुआ लुआ दे उत्ते रखा दे डोल, ओ सखिया नाम साइन दे बोल काश ए रुथ पंजाब ते लम्मा समा रह सकती, पारे सार्थिक आर्थिक ते समाजिक टांचा हत्थों छुटे काचदे गलास वंग टुट गया इना नौकरियानू जारी रखन लई सरकारी खजाना खाली होन लगा क्योंके मजदूरी ते किसानी दे बराबर सफर करन वाले, दोमादारियां वपार ते उद्योग ने पूरा टेक्स देन तो ना कर देती सरकारी नौकरियां जो पंजाबी जीवन दा अटुट हिस्सा बन गया सन होली होली पर देतों लूप होन लगिया इस नाल नौजवान ते खास तौर ते पिंडू खेतर असे पीड़ा दा शिकार होन लगिया ए इस सदीदे पहले साल दी गल है एक सरकारी अधकारी ने वास्ता पाया कि ओदा पुत्तर जैदाद वेच के विदेश जान दी जिद कर दै कि ओनू किसे सरकारी नौकरी ते लगवा सक दियो ए मेरी मजबूरी बन गई है वो बहुत गंबीर हो गया दरसल मैं एक वारी कोशिश भी केती सी वो रुक गया उदी आखा नम हो गया ते बोल पा रहा हो गया मैं पुछया केड़ी असामी ले असामी नहीं मैं दफ्तर विच जैर खा लई सी ताके मैं मर जावा ते तरस देदार ते वो एड़जस्ट हो जावे पर उल्टी आउन कारण बच गया उने क्या एक सरकारी अधिकारी दफ्तर तो कार पहुंचिया ही सी कि उनू गंबीर दिलदा दौरा पया हस्प्ताल वे चो दी पतनी ने जोर पाया कि उकारता पहुंचे ही नहीं सन दफ्तर दे किसे करमचारी नहीं उनू दाखल करौन ले रिकार्ड वे चैंट्री करवाई उस अप आगी औरत दे पती दी मौत हो गई ते तरस देदार दे उदापुत कलर्क परती हो गया उप रोकत दोमें तत परांथ विच सरकारी नौकरियां दी थोर महत्ता दे मौझूदा प्रस्थितियां दा संके तक प्रक्टावा हन नौजवानाा ले सरकारी नौक्रियां दे भूए पूरी तरां तो दिते गई हन असी नौजवाना ले किता मुखी कोर्षां दी गल्टा कर दे हन पर इना कोर्षां चो नौजवाना ले रुज़गार दे पूरने पॉन दी पूरन सम्रता नहीं है इमान्दार ते हां वाचक मंडी दीवी थोड़े नौजवान दोमें पासियां तो हार रहे हुंदे हान वो पारक प्रस्थितियां उना नल शिकार नू पजा पजा थका के फड़न वड़ा वर्ताओ कर दिया हान खेती दे सहाइक तंदियां चुवास्ती किरन नजर जरूर होंदी है पर जेड़ा वी फोल किर्त दी वेलनू पैन लगदे है वो काले रंग दी पेट चार जान दे अन गिने पैसे दा तेज वहा स्वेर उस गार दे बूटे दियां जड़ा नहीं लगण दिन्द पैसे दी दोड तरती ते दोड़ी जानी चाही दी सी पर अमीर लोक असमान वल भी पजण लगए अजय हालात तां विच काम्या ते किर्तियां दे कार्त्रेडकन लगए ते परवार जखमी हून लगए चत्तां ते कंदा विच पैयां त्रेडां हुन सरीर विच वी गुजरन लगए प्राइवेट नौकरियां दा वेतन दर बौध काठ है काम दे हालात प्रस्थितियां ते मेडिकल दी सुहूलत सब कोजी कटो काट मनुखी मियार दी हादतों बौध थल्ले है विक्सत देशां विच जये कामियां दी किमे संभाल कीती जान दी है एक वर्नन योग पहलू है इस तरा नियां कई नौकरियां दा ध्यन करन तो बाद मैं इस सिप्टे ते पुजां कि नमियां बढियां सडकां दा खर्चाई कठा करन ले टोल पलाजा ते गडियां नियां पर्चियां कटन ते स्क्योटी ते लगे कर्मचारियां दी नौकरी सब तो चंगे पदर दी आखी जा सकती है इना दी तनखा चारहजार रुपए प्रती मिना तक है ते ड्यूटी समा अठ कंट है प्राइवेट नौकरियां या मुश्कलानू दर्सोना अखा कम है एक साबका फोजी ने शिकायत कीती के उने एक फैक्टरी विच तेन मीने कम कीता सी पर उसनू आखरी मीने दी तनखा नहीं दिती जारे पर बंदक ने दस्या के नौकरी देन तो पहलां सी कुझ शर्ता लिखवाईयां सान जिवें के नौकरी छड़नी हुवे ता एक मीन पहलां दसना पाएगा हाजरी लोण वाले ने तनखा कटी दा फैसला सुना देता सी मैं आउनू पुच्छया के तुसी नौकरी बिना दस्या क्यों छड़ी ओधिया अखांचो नीर वगया ते हंजुआ दे तुपके फार्ष वी सिल्ला कर गए संबल के उने दस्या पतनी पूरी हुगई सी मर नौ प्रांतो दिया रस्मान बौणियां सान इक दिनों सारी अधी इन बंदियां पांज छे मार तानू वेखन दा मौका मिलिया निया पुट्टन तो लेंटर पौंड तक इना पंजाबी नौजवाना विच्चों थे इकनूवी कामते नहीं देखिया गया इदी जिम्मेवारी केवल इना नौजवाना सिर नहीं मड़ी जा सकती काले तानने पसीनना वहाके की ती कमाई दे मुलनू बहुत छोटा कर दता है इंज कमाई डेट सोर पैदी बजार तेर सोईच कीमत अध तो भी काट रह जान दिये नौजवाना लेई ये बहुत वड़ा संताप है एथे अमीरी ते गरी बीच केवल पैसे दा फरकी नहीं है संचार साधना ने सारे संसार नूई को प्लेट फॉर्म ते खड़ा कर दता है एथे खड़के ओ पटकना दा शिकार हो रही हन जित्थे जान लियो तांग दे रंदे हन ओथे हला ते दे उल्ट हन ओथे अठकंटे काम करन दा बहुत वड़ा मुल है एक साल विच्ची तुसी बेस्मेंट विच कार लै सक दियो कार खरीद सक दियो ते माप्यानू मिलना सक दियो ओथे आम ते खास आदमी दुमें बराबर हन अमीर ते गरीब विचकार पैसे दा कोई अंतर लगपग तिन वरे पुराणी गाल है नशीले पदार्था दे सेवन ते वेचन सबंदीक नौजवान नू जेल पे जनतो पहला मैं नशा छट देन ली परे रिया जमानत होन तो बाद उनू दफ्तर आउन दा सद्धा दिता ते रोजगार लबंच मदद दी हमी भी परी दो मिन्या बाद वापस आउन ते उनू दो वार कामते पे जया गया पर उट्टेक ना सकया तीसरे यतन चो एक प्राइवेट व्यक्ती दा पैंती सो रुपेज ड्राइवर लग गया कार मालक ने उनू सपष्ट कीता क्यों हफ्तेच दो तिन वार चंडी गड रिंदा है नशे तो दूर रहन लई मैं उनू दुबारा परे रिया शिराब भी नहीं मैं उनू ओके पैंडे दा असास भी करवाया तो अडेनल मुबाईल ते गाल कार सकदा क्यों नहीं मैं उनू उद्षाद किता मी नवी दिना बाद ओदा फोन होंदा उदी हर गाल कोई न कोई मुश्कल जा स्वाल हुंदी सी मैं उनू संबलन ले होसला दिन्दा रेंदा एक शामो दा मालक अपने एक साथी नाल रात दा खाना खाके अधी रात कार मुड़िया कार दी अगली सीट दे बैठियां उदे उन्हे खाने दा बिल कार वेची छाट दिता सी उस रात उन्हे मैंनू साड़े बारा मजे फोन कीता उनू नेंद नहीं आ रही सी मेरी मी नेदी तनखा पैंती सो रुपई है ते मेरे मालक दा रात दे खाने दा बिल छती सो रुपई उदे स्वाल दा मेरे कोल कोई उत्तर नहीं सी एक नौजवान अपनी मांत ते पंचायत समेत दफ्तर आया एक ट्रेवल एजेंट ने उत्तों बारां लख रुपई लुट लेया सी उदी सारी जयदाद विक चुकिये उना पुलिस वलों कोई कारवाई अमल विच ना लियाये जान दी शेकायत कीती पंचायत ने परवार दे दुखांत दा खुलासा कीता के उदी पैन दा व्यावी पेंड ने पैसे इकठे करके कीता है तिन वरे पहला एक ट्रेवल एजेंट ने जाली वीजा लगवा के इन विटली पेज दता सी उत्यों दो मिने जेल चरिया फिर उन्हों बॉडरेट पादेता गया वो बेल्जियम स्वीडन ते आस्ट्रिया देशा मिच लगपाग एक वरा जेलां चरिया पिछले वरे जादो दिली हुआया डे ते उत्रिया ता जाली वीजे दी शिकायत ते ते हाड जेल पे इस दता गया उस ते मुकदमां होया ते छे मीनिया बाद उधी जमानत हुई मेरे नाल गल बात हुंदेया उधी मां दो तेन वार रोई ते आपे चुप कर गई उधी यां अखां दे कोई सुक चुक के सन उस नौजवान ने दो वार आतम हत्या करन दी कोशिश भी केती सी उधा पेंड रेलवे लाइन तों चार किलोमीटर दी दूरी ती है उखेता विच दी छोटे रस ते रेलवे लाइन तक आया दसंबर दा मेना अधी रात संगनी तोंद समेते स्थान दी पाल कर दाओ रेलवे लाइन दे विचका अर्तुरया जा रहा सी वट्यां दे खडाक कारन हड़ा रोडी दे कुत्ते ओदे मगर पैगे सन दुजी वारी ओ पटडी ते लेट गया सी माल गड़ी ने कूक मारी गोल तेज रोशनी वट्यां उपर दी ओदे वलपजी आ रही सी बीबी की करेगी इस वार इस ख्याल ने उनू चटके नल पटडी तो उठा देता सी तीजे देने उने मा ते पंचैत नू नाल लेके रुसी होई जिंदगी नू मनाउन लेई मेरे दफ़तर ओन दा एक होर हम्बला मारे आस इस कटना तो हफ्ता को बाद दी गल है चंडीगर स्थित कैनेडियन कॉंसलेट दे दफ़तर तो एक लेडी अफसर दा फोन आया के तो अडे शेयर वेचिक हैंडी कैप कैनेडियन सिटिजन नौजवान नू उना दे मापया ने बंदी बना के रख्या हुया है उदा पासपोर्ट ते इमिग्रेशन पे पर चुपाले गए हन पुछ गिच दौरान पता लगा कि कैनेडा वस्ता एक पंजाबी परवार पिछले दस वरियां तो पंजाब आके रहन लग पे है उना दे पुतर दियां दो में लटता जमांदरू इकामनी कर दियां वो वीलचेर ते इतुर फिर सकदा है मापया नाल मू मुटावा होया ता उसने कैनेडियन कॉंसलेट नू फोन कर देता सी मैनू आणवाला फोने से कटना दा सिटाई सी उस फोन ने मैनू कई गलना तो ट्रॉक्स भी कीता ये ना होवे पुलिस कार चली जावे ते मापय होर भी तंग परेशान करन लग पैन उसने अपनी योजनावी दसी असी गड़ी दा परबंद कर लिया है उदा पासपोर्ट दुबारा बना के जल्दी उनू कैनिडा ले जा मांगे मैं कई एरलाइन्स नू एमरजंसी टिकेट ले रिक्वेस्ट पा चुकी हैं उने क्या अद्दे कंटे बाद ही उन नौजवान मेरे दफ्तर सी मैं फोन मिला के उस औरत नूए दे सूचना दिते तानवाद कर दिया उनने नौजवान नालगाल करने चाई दो तिन गल्ला बाद उस सिसकन लगाते फिरोन लग पया उन औरत हुन बहुत गंबीर हो गई सी चटपट उने कैनिडा दे विदेश मंत्रा ले राई मैं उस नौजवान दी तुलना हफता पहला मिले ट्रेवल एजेंट वलो ठगगे नौजवान नाल करन लगा कैनिडियन कॉंसलेट दे दफ्तर दी औरत दे पामी में बोली सुने सन पर पता नी क्यों उदी तुलना उस अपागे नौजवान दी मानल करन लगा सिस्टम वलो नौजवाना ते नागरिकां दी साम संबाल दी पावना ते यतना च किनना वड़ान तर है इहू अंतर नौजवाना नू हर हालत विदेश चानली मजबूर कर दै माल्टा बोट ट्रेजडी इना हालात तां दाही सिटा सी पिछले वरे मैनू अंतर कॉलेज युवक्त मुकाबलियां दोरान लोक नाच वेखन दा मौका मिलिया अल गोजियां दी गूँज ते टोल दी ताल ते पाई पंगडे नहीं मैनू बहुत परबावद कीता रू नू सरूर देन वालियां बोलियां पायां गया असी गबरू देश पंजाब देश मेरा खुशियां दा खेड़ा देखना ता रंगला पंजाब देखलो ओई मिलियां चुवस्ता अन्तवे चो नौजवान ए मेरा पंजाब बेलीयो ओई मेरा पंजाब गोंदे गोंदे स्टेज दो वेदा हुई उथो सिद्धा में दफ्तर आया थी लोकानू मिलन लगा इक औरत ने शिकायत की थी के शिराबी पती ने उनू कुटेया है सट्टा वो खौंदी और रोन लगी दो नौजवाना को लो नशीलियां गोडियां ते कैपसूल फड़े गय सन सूचना मिली के एक मजदूर ने खुदकुशी कर लईये एक माधा जवान पुत्तर सडक दुरकटना चमारेया गया सी दो कंटेयां विट मैं वी पच्चिय जय व्यक्तियानू मिलिया कसीदा कड़ दियां कुडियां जमें रंगदार लीरा नाल मिला मिला के ताग्यां दिया रिलांख रीदियां हन इमें मैं पंगडे वाले पंजाब नू असलियत नाल मिलाउन लगा पर इकवी गलने मेल ने खादा पंगडे दियां बोलियां दे रूप वेच रंग बरंगे कपड़े आनिया टाकियां जरूर सन परेनानू मिलाउन लई जेडा भी डबा खोलियां हर रील काड़े रंग दी पाई गई नौजवान पेड़ी इस कालक तों सब तों वद परबावत हुन दी है पिछले बरे लोहार तो आई कला कारा मलों खेड़िया चोब कुसुम्बडे दी नाटक वेखन दा मौका मिलिया नाटक दी डारेक्टर हुमा सफदर ने नाटक शुरू होन तों पहला नाटक बारे कुछ बोल बोल ले सन कुसुम्बडा लाल रंग दा एक रत वनना फोल ले जिन्नू रंगन ले वरत्या जान्दाय एक किर्तिदार उसगार जरूरे परिसनू चुन देया चोबाओं दियाने दर्दा हुन दियाने नी सयो नी में कसुंबडा चुन-चुन हारे ए सतरों ने गाके सुनाई इसता अपना रंग लाले पर काम्याँ दे जीवनानू ए रंग नहीं चड़दा ए रंग पक्का नहीं ए ए तो पचोड जान्दा है ते तो तेयां डब पैजान्दे ने ए नाटक वपारी करनवलों काम्याँ दे जीवन दे शोशन दी कहानी पर दर्द दी इंतहा एवे के कञ्याँ दे जीवनाच चोबाई चोबाने दर्दाई दर्दाने चीज दी कसीश्च उनादा पूरा जीवन लंग जान्दै नाटक डिरेक्टर दे ए बोल पंजाबी बहू टुक देने कुछ समा पहला तियाने रभगे अर्दास किती सी हे रभा पंजाब ना कलने कुखा विची मार मुकाँ देने पंजाबी नौजवाना दे सरीरां चो रुकसत होन तो बाद ए दुख खुद अजैई कर दास बढ़नगे हे रभा इना अपागे नौजवान दे लेखा विच ना लिखी जिना दे जिन्दगी विच केवल असी ही असीया होर कुछ नहीं है तानवाद जीवे जवानी दा अगला लेख है विद्या ए चर्चा दा विशारिया है के नौजवाना दी साम संबाल ते उना ली जीवन जाच दे पूर्णे पौन लेई मापयां ते अध्यापका विच्चों वद्ध जिम्मेवरी किस दी है मापय बच्चे दा पालन पोसन कर दे हन कारविच यू बोलना ते तुरना सिख दा है मापया नू पहले अध्यापकोन दा दरजावी दित्ता जान दा है पर तोतले बोलना ते लड़ खड़ाओं दे पैरानू लाम बंद करन दा मान प्राइमरी स्कूल दे अध्यापका नू जान दा है स्कूल कुछ सिखन ले जाना बच्चे दी जिन्दगी दा पहला उदेश बन दा है इत्थी उदी जीब दी उंगला नू सिदाया जान दा है लाड़ प्यार तो बाद जी उ किसी व्यक्ती नू नीजनाल वेखता है तो प्राइमरी अध्यापक ही है प्राइमरी स्कूल दे अध्यापक नू पहला रोल मॉडल होन दा मानवी प्रापत है प्राइमरी स्कूल विच खड़के उस समाज नू देखदा ते जाचना शुरू करता है जिन्दगी दे वखो वाख खेतरां विचों विचार योग सफलता हासल करनू वाले तीकू व्यक्तियानल गल्लां करनते सोडां व्यक्तियाने अपनी जिन्दगी दा सेरा अपने अध्यापकानू देता इना विचों बारां व्यक्तियाने प्राइमरी ते मिडल स्कूल देयादे आपका नू अपना मारक दर्शेक दसेया हाई स्कूल देयापका अथे कॉलेज दे परफेसरां दा रोल इस नी ते मुगलकाल दी पवनकला निर्मान वांग नौजवाना दे पवेखदियाँ शांधार इमारता सिर्जन दा है इक प्रोग्राम दोरान मैनू सर्दारा सिंग जौल सापका वाइस चांसलर जी दा नौजवाना दे विकास लियाद्यापका दा योगदान विशे दे लेक्चर सुननन दा मौका मिलिया अध्यापकां दी महत्ता दर्सों दे इस लेक्चर दे कुछ अंशेट पर हेट लिखे अनुसार हन मेरा जनम पच्छमी पाकिस्तान छोया सी मेरे स्कूल दे चौथी जमाद दे कुछ बच्चे पड़न वेच कोई दिल्चस्पी नहीं राख दे सन इसे खिजवेच साड़े अध्यापक साड़े दस-दस डंडे मार के पड़ना शुरू कर दे ओ आउंदे ही केंदे तो अनुपढ़ना ओना ते नहीं उठो खां लओ डंडे ओ साड़े रूल मार के पड़ना शुरू कर दे करो हत मैं पुछया मास्टर जी कोई स्वाल ता पुछया नहीं ओ कैन लगे तो अनुगेडा होने गल्ला कर देयां कर देयां रूल मार दे जान दे का रहा कि मैं स्कूलों हटन दी मांग रखी ता मैनू साड़े पिंड तो थोड़ी दूर पाउतियाणी मिडल स्कूल वेच दाखल करवा देता गया उत्थे सुखी मोहमद दीन साड़े द्यापकदा नाम से जद उना जान पच्छानली मैनू जमाज खड़ा किता ता मैं आदतन दो में हाथ उना दे अग्गे कर देते उना पुछेया अजेया क्यों मैं दसेया के तुसी डंडे नी मारने उस मौलवी जी ने मैनू बुकल चला लिया आप कुर्सी ते बैठे किनी देर मेरे मुड़े ते हाथ राखके मेरे वलवेक दे रहे उना दी अख्छा नाम हो गईया उना मैनू प्यार देता ते फिर छे सत्रा मेरी कापी ते लिखके मैनू आख्या के ए दो वार लिखके लिए उनिया इहू करदा कान मै अगली स्वेर जदू स्कूल लगया तो उना मैनू उठाया ते मैं कापी अगे कीती उना मेरे लिखे नू नी जनाल पड़े आते फिर मैनू प्यार दिन्दे हुई बोले सरदारा सिंग तू वजीफा हासल करेंगा उस वरे प्राइमरी दे इमत्यान चो मेरा पूरे पंजाब विचो पंजवा नंबर आया उस सद्यापक दी आथन सुवेज दी छो ही सी के मैनू देश दे खिती बाड़ी वस्तान दे कीमत दे मुल्क मिशन दा चेर्मेन हुन देयां दे परदान मंतरी दे आर्थिक एडवाईजरी कॉंसल दा मेंबर हुन दे ना ते देश दे चार परदान मंतरियां नलकाम करन दा मान प्रापत हुया उस सद्यापक दा परतापी सी के विशब बैंक दी सेवा दौरान मैनू चाली तो वद देश को मन दा मौका मिलिया उना दस्या के अद्यापक समाई दा सब तो महत्तपूरण अंग है अद्यापक एक फकीर है पुरानी गल है के ओदो मैं पंजबी उनिविस्टी च वाइस चांसलर हुंदा सी मैं वेख्या के डेली है दा बहुत सोना पीले रंग दा फुल तोट गया मैनू दुख होया मेरे बैठियां ही माली आया मैं वेख्या उदी आखंच पानी सी रो रहा सी उस देनो कोई कम भी नी कर सक्या उदा फुल नल कोई रिष्टा सी किसे दे फुलानों पाल दा अद्यापक दी इक माली है तो अड़ा तो अड़े विद्यार्थिया नल कोई रिष्टा हुना चाहिद है उना अगे दस्या के अध्यापक दा रोल अपनी शक्सियत नू विद्यार्थिया विच तब्दील करना हुनदा है जे कोई विद्यार्थि मेरे कुणों एक साल भी पड़े आ ता मैं वदा करदां कि उस सारी जिंदगी मेनत ते मानदारी नल जीएगा मैं चौना के हर अध्यापक जेहा वादा करे अपने विद्यार्थियां चो अपनी ही शक्सियत न परवेश कर देना अध्यापक दा उदेश होनदा है जेडे व्यक्तियां ने जिकर योग, जिंदगियां, जीमियां उना चो सब तो पहली सांज चंगे दियापका तो विद्या हासल करना पाया गया है अंत्वे चोना किया पर होन दियापक विशेदियां के ताबावी नियत नाल नहीं पढ़ दे अधि अपने आपनों विशे सबंदी तरो ताजा नहीं कर दे अप्रेल उन्नी सो त्रेट ती गल्ले, मास्टर तरम चंद मिड़ा, सरकारी मिडल स्कूल रॉन्ता, ओदों जिला फ्रोसपूर ते हुन्मोगा वेखे तबदील होके हाज़त हुए सन उन्हा अठ्वी जमादे विद्यार्थिया नाल पड़ाई, बारे कुछ गल्लां कीतियां, ते फिर सिर्फ अड़के बैठ गए के बोड़ दा इम्तियान है, साधी क्लास नू कुछ भी नहीं आउंदा फिर अचानक बोले, लेकिन एक कुमीध है, केम ते आन्वी छाले दस मिने बाकी हान सोटी नू को मौदे हुए बोले, जो नहीं पढ़ना चांद एक पासी हो जा लेकिन कोई विद्यार्थी भी कुसक नहीं सक्या उना स्कूल वेची अपनी रहाइश राख ले स्कूल समेतों इलावा उस स्वेर विले अंग्रेजी ते शाम विले हिसाबदाई के एक वद्धू पीरियड निरंतर लौंदे रहे पूरे वरे दोरान उस छुटियां तो इलावा सिरफ तिन वार अपने परवार नू मिलन गे इस स्कूल दी पहलना कदे किसे विद्यार्थी दी फर्स ड्वीजन नहीं आई सी लेकन उस साल अठ्वी जमाद दा नतीजा सौ प्रतीशत रहा ते पांच विद्यार्थिया ने वजीफा हासल कीता अठ्वी तो बाद इस पिंड दे विद्यार्थी सरकारी हायर स्कंडरी स्कूल वेच पत्तो हीरा सिंग विखे दाखल होई तेन वर्यां बाद उना विचों चार विद्यार्थिया ने पंजाब खेती बड़ी उनिवस्टी लुद्याना विच दाखला लिया ते उना ने डीन, डारेक्टर, प्रिंसिपल ते वर्ल्ड बैंक दियां मान मतियां नौकरियां ते शांदार सेवा ने बाईयां डॉक्टर पाल सिंग से दू कहन लगे वर्ल्ड बैंक दी नौकरी कर दियां जद मैं हवाई अड़ेयां ते अनौंसमेंट सुन दा ता मैंनौ हर वार मिड़ा साइब वलों अठवीच पड़ाया अंग्रेजी दा विशा याद होंदाया लेकिन उन्नी सो त्रेट तो होन तक सरकारी स्कूल कित्थों कित्थे तका पहुंची हन एक उदास तस्वीर सड़े समने है स्कूलां बीच पड़ायी लोडीन दा साजो सामान अधियापकांदी गिंटी, अधियापकांदी जिम्मेवारी ते जुआब देई विद्या दा अधार हन स्कूलां बीच अधियापकांदी कट गिंटी एक वड़ा दुखानत है जिस स्कूल च मात पाशा, जान साइंस ता दे अपक नहीं, तै दा बच्चेयां दी पड़ाई थी मड़ा पर बाव सिर्फ विश्यां ता की सीमत नहीं है जै विद्यार्थियां दा पड़ाई विच मन नहीं लगदा त्यों विद्यक मुकाबले विच पहुत पिछे रहा जन्दी हन प्राइमरी तो हायर्स कंडरी तक वड़ी गिंटी विच दे अपकान यां सामियां खाली पेंगा हन अध्यापकान दी पूरी गिंटी बिना स्कूलां ते विद्यार्थियना गुजारा नहीं हो सकता लेकिन साड़े स्कूलां दी गिंटी वद दी ते अध्यापकान दी गिंटी कट दी जारी है फैलले विद्या चानन होई स्कूलान या कंदां ते लिखे जाए वाग अदे आपका वलों अपने कारज नूरी बाउनले जिम्मेबारी सिदक जवाब देही ते गजब दी वचन बदतादी मंग करते हन साड़े कोड़ जय दे आपक सन पर अज विद्या दे परदे तों होली होली लोप हुंदे जा रहे हन उना दे नैन नक्ष तुंदले हो रहे हन ते वी कठ विच बेपचान हो चुपके हन पामे के दे आपकान दी जवाब देही सरकारी ते प्राइवेट स्कूलां दी पड़ाई दे मियार दा मुख हंतर है पर फेर भी इसलए के वोले दे आपकानों ही जिम्मेवार नहीं टहराया जा सकता पामे के कुछ द्यापकां वोलों यूनियना दा सहारा लेके पड़ाउन विच दिल्चस्पी ना लेनी एक निंदन योग वरता रहा है पड़ाउना ते विद्यार्थियां दी उसारू जिंदगी विच निरंतर दिल्चस्पी लेनी पहले द्यापकां दा लगन ते शौक सी विद्यार्थियां दी सफलताई उना दी प्राप्ती हुन्दी लेकिन मौजूदधा सिस्टम ने इस रिष्टे ते गैरी चोट कीती है ओदों द्यापकां ते जिंदगी जीन ते परिवार नू पालन पोचन दा कोई वड़ा बोज नहीं हुन्दा सी कमदा मुल हुन्दा सी ते एहो रस दीवे दे तेल वांग लगन बनदा रहन्दा सी पर अज जे पती पतनी दोमें अद्यापक हन ता अपनी कमाई नल शेर वेच छोटा जया प्लोट लेके मकान भी नी बनाया जा सकता इक अद्यापक ने दस्या के रसोई गैस दी किलत वाले दिना वेच उ लम्मा समा कतार वेच लगा रहा पर प्रेस फोटोग्राफर वजों कम कर दे हो देक पुराने विद्यार्थी ने चिट दिती तां किते एक गैस सेलंडर मिल सक्या अद्यापकां दे समाज वीच कट दे जा रहे इस्जत मानने वी विद्या दे म्यार नू पिछे के चे है विद्या विचारी ता पारूपकारी समे दियां तेज तो पांविचा जय वाक फिक के पैचुके हन विद्यार्थियां लई विश्यां दी चोन सब तो महत्ता पूरन निर्ना है मापयां ती अध्यापकानू इस खेतर विच एहम पूम का निबाणे चाई दी है इस खेतर विच बहुत केंदरे थोन दी लोड है विश्यां दी चोन लेई तेहसील, ब्लॉक ते स्कूल पदर ते सेमिनार लोण दी लोड है जिस विच विद्यार्थियां मापयां ती अध्यापकानू इकठियां बैठनां चाहिद है रुजगार्दी वद्धी एहमियत कारण पर्फेशनल कोर्स, हुमेनिटीज ग्रूप, साहित ते डिगरी कोर्सां ते पारू बैंड लगे हन एवी एक नावाचक वरतारा है जे तुसी बी ऐसी मेडिकल जा नॉन मेडिकल कर देओ अध्यापक नहीं भी बन सके तावी ट्यूचना पड़ा की जिंदगी नू अगे रूड़े आ जा सकते जे चाहत अनुसार पर्फेशनल कोल्जांच दाखला नहीं मिलदा ता केड़े केड़े हूर हाल हन जे विद्यार्थियां वल्लों विशेदी गल्त चोन हो जान्दी है ता इसनू किमें सांभिया जावे अज साड़े ले ए एहम चनोतियां हन जीवे जवानी पुस्तक दा अगला लेख है रुजगार नौजवानानू मिलन वाले रुजगार नूँ असी तिन पागांच वंड सकते सरकारी नौकरियां प्राइवेट नौकरियां ते स्वेर उजगार दो वीर देईवे रभा एक मुन्शी ते दूज़ा पटवारी इ लोग बोली सरकारी अदारयां चो नौकरियां दी एहमियत दा प्रगटावा हन साठी इहो सोच अजाधी तो बाद सरकारी नौकरियां दी लोड ते एहमियत दा आदार बनी अजाधी तो बाद देश्ता विकास शुरू हुया तो दो तिन दाहाके प्रफेशनल नौकरियां दे नाल-नाल सिख्या दे खेतर तो लेके अर्द सरकारिया दारियां तक नौकरियां होंद वे चाहियां सन लेकिन पिछली सदी दे दो आखरी दहाकियां तो हून तक सरकारी नौकरियां दे गिंती कट दी जा रही है जद के रोजगार हासल करन वालेयां दी गिंती निरंतर वद्धी जा रही है ए वरताराई नौजवान पेड़ी दा दुखांत है इहो कारण है के दरजा चार नौकरियां लई वी बेरोजगारां दी पेड़ी कठी हो जान दी है फॉज विच परती समे नौजवानां दे एकठनू संबाडन लई पुलिस सहता दी मदद मंगी जान दी है प्राइवेट नौकरियां पंजाबियां दे सुबा दे अनकूल नहीं है प्राइवेट नौकरियां काम्यां दा शोशन भी कर दिया है असी रोजगार दे नाल नाल मानसन मान दियास वी रख दे है केवले नहीं नहीं जदों प्राइवेट नौकरियां दे तुलना सरकारी नौकरियां नल कीती जान दी है तो होर भी कई महत्ता पूरन अंतर पर देते पर गठ हो जान दे है क्योंके सरकारी नौक्रियां दी एहमियत चंगी तन्खा तक ही सीमत नहीं है सरकार दोरे तो अड़ी सांच बन दी है ते समाज वेच तो अड़ी मानसन मानच वद्दा हुन दै समाजिक समागमा वेच तो अड़ी रिष्टेदार तो अनू वद्द उत्चुकता नालूडीक दे हन तन्खा तो इलावा मिलदा मानसन मानते पैसा तो अनू समाजिक उच्छाल वी दिन दे हन बौते सरकारी करमचारी सो च्छाल दा सही अंदाजा नहीं ला सक दे ते गल्त कद्रां कीमतांदा शिकार हो जान दे हन कई मैकमिया वेच ताइनात कलर्क वी आलिशान कोठी अंच रन दे हन जदके प्राइवेट नौकरियां अज़ेई कोई संभावना नहीं रख दिया इंज प्रांत विच रुजगार दे समाजिक ते आर्थिक पक्षों असंतुष्ठ हालात पैदा हो रहे हन अते अज़ेई हालात सरकारी नौकरियां दे लोड ते होर बोज पा रहे हन दो वरे पहलां धी गल्ले पुखड ताल ते बैठे जेल च बंद कुछ बेरुजगार लाइन मैंज नौकरियां असी कुछ खान पेन ले प्रेरत करन लगे उना विच्चों कुछ दियां मामा प्यो ते पतनियां भी हड़ ताल कर दियां जेल वेच बंद सं दो वर्ता दे पांच छे वरियां दे बच्चे वियोना दे नाली आ गए सं वार्ता लाप दे कई अंश दिल टुम्ब वें सं इक व्यक्ती कैन लगा पैंती टप चुक्केयां जो हाले मिली नहीं किन्नी कुछ नौकरी बाकी रह जाएगी ते किन्नी कुछ जिंदगी है दुजा कैन लगा हम भार के मैंता दो मज्जा राख लेंगयां सं लाइन मैंसी नौकरीयां निकलियां मैं दो में पशू वेच दते लेकिन छे वरे लंग गए नौकरी मिली नहीं दुद पॉनदा तंदावी हत्तों निकल गया मज्जा खरीदन समें चुक्या करजा हर समें सिर्ते मंडरौंदा रहन दै गंबी इरजिया महौल बन गया सी थोड़ी देर बाद हो बुलिया मैंनू यह मैसू सुन्दा रहन दा जिमें दो में मज्जा करंट लगणनाल मर गया हूँ इक होर बुलिया रोजगार कोई है नहीं सी मेरी एको एक ती है उबारवीं चुपड़ दी है हफ्ता पहला उसले विदेश तो रिष्टा आया उन्हों पुछन लगए कि तेरा प्योकी करदें मेरी ती बुली बेरुजगार लाइन मैन इंज कहके उपो बीरून लगगा उन्हों विच्चो एक बेरुजगार दी मावी जेल च बंद ते उसे अकट विच शामल सी साड़े बार-बार कैंड ते उन्हें साड़े ली आई चादा गलास अपने आप चुक लिया ते फिर बुली नौकरी दे देओ मेरे मून उचादा गलास लाके तड़वा देओ मेरा वर्त रोजगार ले जदो जैद कर देना परिवारां दी अजीव ते दर्दनाग दास्तान है कई व्यक्ति अकसरे स्वाल कर दे हन के नौजवान इदर कोई हथी कम ता कर दे नहीं लेकिन विदेशांच जाके छोटे तो छोटा कम भी कर दे विखे गई हन इदे तिन मूल कारण हन पहला इदर मना विच बीजे सुपनेया ती हकीकत विच वड़ा अंतर है दुजा इधे किर्टदा पूरा मूलते मान भी नहीं है दुजा ओदर छोटे ते वड़े कमा विच ते आम ते विशेश बंदेश कोई खास अंतर भी नहीं है इहो कारण है कि हर नौजवान किसे ना किसे तरीके विदेश जाना लोच दारेंद है रुजगार हथो तांग आए गैर कनूनी तरीके नल परवास करनवाले नौजवाना दी अत्यांत दर्दनाक दास्ता है बहते कार बैठी लुटे जान दी हन कुझ एरपोर्ट दे बार बैठके मोड़ां दी हन ते कुझ अपनी देश दे एक एरपोर्ट तो दुझे एरपोर्ट दे जा उतर दे हन सेलानी वीजे तो लेके पज-पज सरहदान टप दे ए नौजवान आर्थेक सरीरक ते मानसिक तौर ते अकसर जखमी हो जान दे हन छे वरे पुराणी गाल एक प्रेस रिपोर्टर ने सूचना देती के लुदे आने दे एक ट्रेवल एजेंट ने पच्ची छबी नौजवानानू लुट लेया है ते ओ नौजवान दिल्ली एएरपोर्ट तो एक बस राइन लुदे आने परत रही हन प्रेस रिपोर्टर अपने साथियां तो एएरपोर्ट ते हुईयां गल्लावी पुलिस नाल सांजियां करन लगे रात अठ वजे ओ दफ्तर पुझे असी कांफरेंस हॉल वेच उनानू इकठियां ही सुनया मोड़े आंच बैग हत्था वीच जाली वीजे उड़े पुड़े ते डौर पार होई चेरे ओ अपनी अपनी विथ्या सुनान लगे उना विच बोते जमीना जै दादां ते मामा दे गयने वेच के ते व्याजू पैसे चुक के वदेश जान दे यतना चू असफल होई सन उस रात गुरू कार विच उना दे सौन दा परबंद कीता गया इक नौजवान ने वापस कार जान तो इनकार कर देता वो पुलिस राही पासपोर्ट हासल करके विदेश जान दा होर यतन करना चू दा से वो रूंदा रूंदा क्यान लगा के मैं मा सामने केड़ा चेरा लेके जावांगा मिहिना को बाद कोई सफलता ना मिल दी वेके उसने सलफास्तियां गुडियां खाके आतम हत्या कीती वद्धी अबाद्धी ते प्राइवेट नौकरियां ते स्वेर उसगार दे असन तुलन ने सरकारी नौकरियां ते विदेश जान दी लोड ते अथा बोज पाया है नौजवानानों सेथ देन ले सरकारी नौकरियां दी होंद बड़ी जरूरी है खाली खजाना इना नौकरियां दे ना परे जान दा क्मूल कारण है इसलिए जरूरी है के हर अदारा ते उध्योगिक युनिट बनदा टेक्स अदा करन सापका वाइस चांसलर ते पर सिद अर्थ शास्तरी सरदारा सिंग जौलोराने एक सैमिनार्च केहा के प्रांत विच 75 प्रतिशत टेक्स चोरी हुंदै इस टेक्स चोरी दा सिद्धा कट सरकारी नौकरियां थे लगदै जद के असिद्धे तोरते काले तंदे रूप विच मार्केट विच आयाई पैसा सदारन व्यक्ती दा निरंतर कान करदा रंदा है रुजगार जां स्वेर रुजगार दी पाल विच पठक दे नौजवान अजय हालाता विच सब्तों वद पर बावित हुन दे हन इसले जरूरी है कि पहला सालाना ती तो चाली गस्टेड परशासनी का सामिया PCS, ETO, DFSO, AR ते तैसील दाराद दी परती शुरू होनी चाही दिये इस नाल नौजवान मान मती नौकरी हासल कर सकनगे ते जय व्यक्तियां तो लोक सेवा दी आस रखनी चाही दिये दूसरा इसे पद्दर ते टाई सोतो वद क्लास वन सरकारी नौकरियां दी परती होए जे स्विच SDU, विजली बोर्ड, नैरी, PWD, सीवरेजाद शामल होन डॉक्टर ते वेटनरी, डॉक्टरां समेथ, होर सारे मैक मेयानाल सबंदत, गस्टड अधिकारी रेगुलर परती होने चाई दे हन तीसरा अध्यापकान दी परती परती प्रांत लई बहुती महत्ता पूरण वेशा है सारियां सामियां दी परती रेगुलर ते शुद परती इतिन्नो ओ थम हन जिना ते नौजवाना दा पविक निर्बर करता है चोथा प्रांद दे सारे मैकमें वेच सहाइक अफसरां दी परती होने चाई दी है जूनियर, इंजीनियर, एकाउंटस अफसर ते परबंद की अफसर हर मैकमें नू लोडीन दे पदर ते रखन दा दी कार होना चाई दै पन्जवा जे सरकारी अधिकारियां दी गल करिये ता मुन्शी ते पटवारी दा पंजाब नल सबतों पुराणा ते हंड़न सार रिष्टा है परबंद की लोड़ दे नाल नाल ते हास्वी एना नू जियों दे जागदे रखना चौन दै जूनियर रेविन्यू अधिकारी ते पुलिस दी परती जरूरी है पेंडू पदर नू कुझ रहत देन ली इत्थों बहुत वड़ी आस है छेवां सरकारी ते गैर सरकारी अधार रेंच कलरकां ते सहाइक करमचारियां दी परती परांत नू वड़ी रहत दे सकती है मैंनू अपना गुलाम बड़ा लो दरसल जिवे हुन पशुआंदे मेले लागदे हन इवे ही पुराने समयांच बंदियां दियां मंडियां लागदियां सन काम कारते अपनी संबाल ले अमीर लोग इना मंडियां विच्चों गरीबानु खरीद लेंदे सन इनानू गुलाम अख्या जान्दा से पुरातन समयां विच्च अजञ्यां मंडियां वांग हुन नौजवाना ले रोजगार मेले लगण लगए हन रब करे इना मेलेयां दा उदेश सची मुची नौजवानानू रोजगार मुहया कराना हुए पर रोजगार दे मौजूदा हालात गुलामा वरगे ही नजर आरहे हन हवानू गर्मियां विच्ठंडे ते सर्दियां चे गरम थान तोंदी लंगाया जन्दै तायों ता हवावां कमरेया नू वातावर्ण अनकूल कर दिया हन लेकिन रुजगार दी मौझूदा हालात नौजवान पेड़ी नूँ गर्मियांच गरमते सर्दियांच सर्द थां तोंदी लंगा रही हन। लेकिन रुजगार दी मौझूदा हालात नौजवान पेड़ी नौजवान पेड़ी नौजवान पेड़ी लेकिन रही हन। परचियां नहीं चिपकाईयां जा सक दियां, उना दे हान दा रुजगार, नौजवाना दे मुडली ते पक्की पिड़ी लोड है. जीवे जवानी पुस्तक दा अगला लेख है, सार्थिक सिस्टन दी लोड. नौजवान वर्ग फुलां दी कोमल पनीरी नौशियां जिस तरती विट लोडां चौनियां, वो पत्थरी ली है. केवल पैसे पक्खोई नहीं, जिन्दगी दे हर सार्थिक पद्दर्तों साड़ा सिस्टम इमानदार नहीं है. कम जिन्दगी दियां मुडलियां लोडां चौ एक है, ते आम आदमी ले किर्थ ही जीवन है. खेती जो हर करांती समे प्रांत दी ताकत सी, अज कमजोरी बन की हर करदे बुए ते बैठी है. कट दियां जमीना, स्थेरो तुपादंधर, तेल, मशीनरी, खादां ते दुवाईयां दियां लगातर वद दियां कीमतां, ते प्रेस्ट सिस्टम कारण खेती लाहिवन तंदियां दी लिस्ट चों मनफी हो चुकी है. मशीनी करन होन करके कामयां दियां मेनत मुशकत जेंगा कदरां कीमतावी फिक्कियां पैगेंगा हैं. पड़े लिखे नौजवाना ने मजबूरी वास खेतां वल्लो मूँ मोड लिया है. होर रोजगार उना नों कोई मिलेया नहीं. अजय हालात पंजाब दी जवानी ले क तक सिद हुए हैं. दुझे पासे खेती ते मजबूरी दे बराबर सफर करन वाले अदारेयां वा पार ते उद्योग विच अन गिने पैसे दे इनने तेज वहाने मेहंगाई दी दर्च बहुत वद्धा कीता है. वड़ी मात्रा विच टेक्स्टोरी आम कामयां ते कई पास खरीदो फ्रोखत मौजूदा सिस्टम ले दूरा चटक है. इंज आम आदमी दी आर्थिकता तैस ने सुन दी है. इस तरह सर्दे पुझदे लोग जिथे काले ता नूचिटे ता नविच बदल लेंदी हैं ओथे सिस्टम ते अथा बोजा पेंदा है. प्रांत विच एक श पंजाब आन अधिकारत कलोनिया विच कट्या ते छत्या जा रहे है. सडक ते लगदियां जमीना दी कीमत पजत्तर लख रुपए तों डेड़ क्रोड रुपए प्रती एकड तक है. इस खरीदो फ्रोखत विच दो तिहाई तो तिन चथाई हिसा काले तांदे रूप बरफ दे तो देवां पूरा नजर नहीं ओंदा. इस वरेलु द्याना फ्रोजपूर सडक दे दो एकड, छे क्रोड प्रती एकड दे हसाब नलविके, लेकिन रिजिस्ट्री एक क्रोड प्रती एकड दे लगपग हुई. अजये हालात विच आम आदमी दी कच्चियां रहा इक समासी जद कई हलावले खेती करदे कर, हर वरे एक दो एकड जमीन खरीद दे रन दे सन. किर्थ कमाई करदेयां कज्याने वीवी एकड वी खरीदे सन. पर आज हलात अजये हान के अजये कमाई करके कोई वी वर्यां बाद वी एक एकड जमीन नहीं खरीद सकता. क्योंके काले तानने जमीना दे पास मानी चड़ा दती हन। काले तान दा वड़ा हिस्सा जमीना दी खरीदो फ्रोखच जही जजब हुन्द है। एवी एक कारण है के नौजवान खेती वल रुचित नहीं हन। के वल एन नहीं नहीं। जद असी स्वेर उजगार दी गल कर देयां ता अन गिने पैसे दाइन ना तेज वहां खेती अदारत स्वेर उजगार कित्यां ते लगूद योगां विच नौजवान पीडी नूट टे कर नहीं देंदा। अजई कमाई दी समाज विच कोई कीमत भी नहीं है। जद के कमाई दे असिद दे ते छोटे टंगां दी समाज विच पर मार है। प्रांत विच हर दूज़ा विजटिंग कार्ड प्रॉपर्टी डीलर दा होएगा। मनुखी सेवा लई तत पर गैर सरकारी संस्थावा नल्स बंदत वियक्तियां दे विजटिंग कार्ड सब तो का ठन। शेरां वेचे कीक प्लोट अग्गे तो अग्गे कई थावा ते विकदा विकदा आम आदमी दा खोन निरंतर चूसता रन्द है। अजयी कमाई नू केडा नाम दिता जा सकता है। ये सब जिमेवारते रानलाई गंबीरता नाल गौलन वड़ा सुवाल है। आर्थिक जिंदगी दी सेज दे पैरतर रन्वडे नौजवाना ले। अजयी हलात अती नाजुखन। मैं ना हलाता नू अपनियां अखा सामने देखेया है। लेकिन ये दा प्रगटावा करन्तो असमर्था। अर्थ हते समाजिक शास्त्री रलके ये तस्वीर ला सकदे हन। काश, रियल एस्टेट च अणगिने पैसे दा तेज वहा वपार ते उद्योग च वडेपदर दी टेक्स्चोरी ती यांते पुत्रां दे व्याहांते होरै फजूल खर्चे। शराब दा बहुत वद सेवन ते डीजे दे वजदे नौजवानानू गुम्रा करन्वाले अश्लील ते अर्थ इने गाणे कंप्यूटर नू दिती कमांड वांग इको वार रोके जा सकदे हून। काले ता नल जमीना दी इंज खरीद तेजी नल हो रही है शेरी करन तो बिना योजना तो कटिया जा रही हैं कॉलोनियां अजय हालात असे पासे दे पिंडा नू लगाता निगल दे जा रही हैं। लुद्याना शेर बारे गल कर दियां एक बुजूर्ग ने दस्या के देश दी वंड समे उचे पुलतो साइकल रोड के बिना पैडल मारेयां जिते साइकल रुख जान्दा उथे शेर कतमो जान्दा से। अजे हो शेर अपने आसे पासे दे 60 पिंडा दी जमीन नू अपने विच जजब कर चुक है। जान्दा देन विले बियर रातनू शराब किसे समे कामे रहे ए लोग नशियां दे पक्के आदी बन गए हन। कोज वर्यां वेची आर्थिक पक्खों खोखले ते सरीर पक्खों पारे होये लोग शेरां दियां सडकां ते डमर्वां वांग वाजदे शाम विले थ्री विलरानू अवाजा मार मार करानू मुड़ दे हन। इना परवारां दी अगली पीडी शिरापतों बिना पक्के नशियां विच वी गलतान हो चुकी है। जमीन वेचन वले अजय लगपग सारे परवार ही बरबाद हो चुकी हैं। एक पेंड वेच चार कारी बाच सके जड़े वदेश चले गय सन। अजय इक पेंड वेच मेंगी जयदाद वेच के चंगे का रांदियां चार पढ़ियां लड़कियां वक्वक करम इच विच व्ययां गयां। साल-दो साल वेची चारां दा पसी सैमती नल तलाक होया। क्योंके चारों नौजवान स्मैक दा नशा करन दे पक्के आदीसन, सिस्टम जिथे पिंडान दे पिंड अजय काले रांग चरांग रहे है, ओथे स्वेर उजगार दा यतन कर दे नौजवानां दा की हशर हुएगा, एस स्वाल भी नौजवाना आगे मुवड़ी खड़ा है, लोग सेवा सेक्टर भी आस्ति पूरा नहीं उतर सक्या, सरकारी दफ्तरां विच कामकार्सबंदी हालात निराशा जनकान, सरकारी नौकरियां दे लोप हो जानदा मूल कारन पामेख जानना खाली होना पाया जानदा है, पर एवी एक महत्तपुरुन तत है के प्रांत वेच सरकारी करमचारी लोग सेवा दी पावना तो कोहां दूर हन, नौकरियां दा इंज खत्म हो जानदा एवी एक वड़ा कारन है, सरकारी करमचारीयां ने अपने बच्चेयां ले अपने पैरियां आपको हडा मारया है, कोई वी सरकारी मैकमा लोग सेवा पक्खों विशेश रोल नहीं निबा सकया, पामे के विद्या देखे तरवेच को जे दे अपका ने सिस्टम दी सची सुची होंद नू सदीवी खत्म होंद तो बचाई रख्या है, जेडे व्यक्तियां नू सरकारी नौकरियां मिल गई यां, उनना ने तनखा लेंड नू अपना हाक समझ लिया, हाजरी दे पक्खों बहुते दफ्तरां दी तुंदली तस्वीर है, जे किसे दा एक्सिडेंट हो गया तो उनने दफ्तर ना होना अपना हाक की समझ लिया है, कई करमचारी कंटा डेड़ कंटा बैठके सारे दिन लई दफ्तर चो उठ जान दी हम, नौकरी दे हुन्दे सुन्दे कोई होर कारोबार करना आम जाई गल है, लोका नाल वर्ताओ पक्खों भी सरकारी करमचारी कोई उचाई हासल नहीं कर सके, लोक सेवा दा अधा नौकरी दे तौरते मिल जाना कादर दाइकन मोल तो फै, प्राइवेट नौकरिया नल तुलना कर दे है, ए गल पूरन सपष्ठ हो जान दी है, सिस्टम ने तो अड़िती कैसान कित है, ए सेवा तो अनौत तार्मिक मंजिल तक भी पहुंचा सक दी है, इस सेवा वाल सरकारी कर्मचारियां दा कीर वह यह, उसी पली बात जान दे है, नौजवान अजय सिस्टम विच्वी जद लंग दे हन, ता उस जखमी हुंदे हन, उनानौ अजय जखम मिल दे हन, जो सारी उमर रिस्दे रहन दे हन, नौजवान जो कुझ आसे पासे देख रहे हन, उना दा मौझूदा सिस्टम चो विश्वास उठदा जा रहे है, सिस्टम ने उना आगे खाली पला चाड़ देता है, वडेकी कर रहे हन, ए वेक वेक, वो बे उमीद होन लगी हन, पुखे नूँ पोजन देके ओदा पेट पर या जा सकता है, पर किसे नूँ बे उमीद गीतों उपपर उठाणा जोखम पर या कम है, इसलई खास तोर ते राजनीतेक ते परशासनिक हित्तर विच, अपना आप गवा के कम करनवाले रोल मोडल्स नूँ अग्गे ओनां चाहिदै, अजये रोल मोडल्स लोक सेवाते नौजवनना लई जीवन जाच दे पूर्ने पोना ही, जिना दा उदेश होवे, हर चंगे मनोरत दी पूर्ती लई, समर्पन दी पावनां दा सबक सिखोना ही, जिना दा मन्दा जीवे जवानी पुस्तक दा अगला लेख है, समाजिक समागम, परदे पिछे नशियांदा तरातल सिर्जदे कारनाच, समाजिक समागम खास तौरते व्याहांते हो रही, अथा खर्चे परमुक्खान, इहो खर्चे सिद्धे तिया सिद्धे रूप वेच नौजवाना दे पतंदा कारन बन दे हैं, हर ती दे व्या ते कटो कट खर्चा दास बारां लख रुपई है, प्रांत विच 75 प्रतिशत वद व्या अजय हान जिनाली कर्जा चुक्या जान दा है, जान जैदाद वेची जान दी है, व्या एक पवित्तर असम है, लेकिन पंजाबियां वलू इनना खर्चा क्यों, कई आम व्या वी 3 लाख तो उपर टप जान दे हन, कैनेडा तो आए एक लड़के लेई, एक लड़की दी देख दखाई हुई, पर ती वालियां ने एक एक जवाब देदता, कि असी आर्थिक पक्खों तो अड़ी हान दी नहीं है, असी व्या दा इनना खर्चा नहीं चाल सकते, मुंडे वालियां ने पेशकश कीती, के कुझ भी लेणा देना नहीं, सिरफ ब्राद दी सेवा कर देओ, ब्राद दा खर्चा वी उना आपी करंदी पेशकश कीती, पर ती वालियां ब्राद दे खाने दा खर्चा अपने जिमें लेलिया, बारां सो रुपए प्रती प्लेट दे हसाब नल, हजार बंदियां दा खर्चा बारां लख रुपए तो वद होया व्यादा कुल खर्चा वी लख रुपए तो वद गया सिर्फ ब्रात दी सेवावाला व्यावी पंजाब विचे न मेंगा क्यों है आर्थिक तोरते टुट्या बंदा ठेके वल मुख करलन दे पैन दे व्यादे होया खर्चा परा नू आर्थिक तोरते कमजोर करदन दे बाकी बची जैदाद उसलिए योग रुजगार नहीं बन पूंदी छे वरे पहला मैंनों सिरी हर्मंदर साव विखे गुजरात दाइक व्यक्ति मिलिया उन्हें कुछ जानकारी हासल करने से गल्ला बातां कर दिया उन्हें दसिया कि मैं अपनी तीदे व्या ली पंजाह हजार रुपे अपने जीपी एफ चोकडवाए सन व्या ते तरताली हजार रुपे खर्च हुया ते बाकी बचे पैस्या नल वो पतनी समेथ पंजाब को मना गया पर पंजाब चे तरताली हजार रुपे दी असी लेडी संगीत वाले देनी शराब पी जानने है प्रांत विच व्या समें सोने शराब थे खाने थे अथा खर्चा किता जन्द है। थोड़ा सो रुपे प्रती प्लेट। थे आपी इजतां दा ताज बननी बैठे लोको। चुड़ा उना लेडी संगी तनांद कारज ते रिसेप्शन आद कई पा गंच तोड़ लिया है। खर्चे ते शराब ते सेवन पक्षों हर पागी पूरन विया है। किवल इनना ही नहीं। कई-कई समागमा विच मापपे इनना रुज जान दे हान के बच्चेयानू देन लियोना कुल समाई नी बच्चदा। बच्चे इकलता मैसूस करन लगे हैं। दिने वया, रात नू रिसेप्शन, अगले दिन कोई होर पाटी, कई व्यक्ति तटे ड़ते कार नू स्यालो स्याल सान ते लाई रख दे हैं। बच्चेयान दे नौजवानानू समा देनां चाईद है, साड़ा समाजिक दाइरा सदारन ते सीमत होनां चाईद है। अजहिस मागमा ते शराब दीव देरे वर्तों भी साड़ा कान कर रही है। कई व्यक्ति शराब पीन नू तंदा समझी बैठे हैं। अजहिस हालात नौजवानान ते मारू असर कर रही हैं। इसे वरे दी गल्ले दिन दे डेड़ वजे शेहर ते एक मैरिज पहले स्विच वीक की वरेयां ते तिन नौजवान दाखल हुए। पांज कु मिन्टा बाद अजहिस दो होर नौजवान आई। ते पहले आनू गरम जोशी नल जफी पाके मिले। अलग लग टेबलां ते बैठके उनाने मासाहरी स्नैक्स नल तिन तिन शराप दे पैग पीते। उद्धे कु कंटे बाद दो मोटर साइकलां ते स्वार होके शेहर वल्ट चले गए। मुंडे कुडी वालेयां चो किसे दे रिष्टेदार नहीं सन। ते गरम जोशी नल मिलना उना दा पुलेखा पाउन दा टांगी सी। मैरिज पैलेश शेहर दे हून जा कस्वे दे। फंक्शन देन दा होवे जा राद दा। अजेंया कटनावा निरंतर वापर रहे हैं। नौजवाना लई एक अजेया अपागा प्लेटफॉर्म है जिते खड़के सडक दुरकटनावा नशेते जुर्म उनानू अवाजा मार रहे हून दे हैं। मोटर साइकलां दे नंबर नोट करके मैं आउना नौजवानानू लब्या, ता पंजाब दी जवानी दी निराशा जनकता स्वीर मेरे सामने आई। इक समा सी, जद रात बराते देन त्योहार साल वेच एक अधिवारी शराब पिती जान्दी सी। देन विले शराब पिना ते इंज टेबल सजा सजा बैठना पंजाबियां दी मानसिक्ता दा हिस्सा नहीं साम। उदों बोतल छुपा के थले रखी जान्दी सी। परिवारिक ते समाजिक दबाव इना के पीन वाले वड़ी रात ही कर मुड़न दा होसला कर दी साम। परहुन शराब दे इनने वद सेवन ते मारू परबाव कारण पीडियां दर पीडियां खतम होन लगिया हन। अज्य हालात दा समाजते की परबाव पेंदै। इक व्यक्ती शराब दा इनना वद सेवन करदा रया के ओधी अधी जैदाद विक चुकी सी। पत्नी ने बच्चेयां दी पड़ाई दा बहाना लाखे उदा साथ बदलन लई शैर किरायते कार लेलिया। पत्ती दे हालात ओहोई रहे। पंताली साल दी उमर वेचोनू जिगर दी गंबीर बिमारी ने के रहा। हूनो दी ती एक प्राइवेट हस्पिताल विच तिन हजार रुपए ते टेलिफोन ओप्रेटर है। तो दा पुत्तर एक पार्किंग कंपनी ज़ पैंती सौर रुपए प्रती मिना विच नौकरी कर दे। दो में पैंप्रा व्याण वले हन ते पतनी दिमागी बोज दी बिमारी दा शिकार हो चुकी है। अजय परवारांदा की पवेख है। अजय हे समागमां समें डीजे ते वजदे गीत वी नौजवानानू गुमरा कर रहे हन। इक विद्वान अनुसार त्वडे नौजवाना दे बुलां ते केडे गीत ने ए सुनके मैं दस सकदां के त्वड़ा पवेख की हुएगा। मनोवी ज्यानिया अनुसार शबद मनुखी मानू सब्तों वद पर बावित करदा है। तरमवी सानुए हो समझान दा यतन करदा है। गंदे गीतां दी शबदावली नौजवाना दे अलड़ मना दे मारू असर करदी है। ते उना दे हत्थां विच गलास दे हत्यार फड़ा दिन दी है। जदो के मियारी गीत सार्थक ते मेनतकश जिन्दगी दे पूर्ने पौंदे हान। धन्वाद। जीवे जवानी दा अगला लेख है साहित। पहलां-पहल मन पर चावे ली इनने साधन नहीं सन। सो विशेतों इलावा साहित नू मन पर चावे ते जीवन जाच दे तोर ते वेले समय विच विद्यार्थियां वलों पड़े आ जान्दा सी। चंगियां किताब बां ते चंगियां रसालियां दी उडी किती जान्दी सी। साहित नौजवन्ना ले जीवन जाचदा अधार बन्दा सी, पर मौजूद्धा विद्यक्तांचे ती मौडन जिंदगी तीज रफ्तार्च, नौजवन्ना वल्लों साहित प्रतिरुजान लगपग नामत तरिये, तकनीकी विश्यां दी विद्यार्थियां ती अज़ेई पक के राहां ते नौजवन्ना ले चनन मुना रहे, जिंदगी दे हालात के होजेवी हून, सिराने पई किताब मिठी ते गुडी नेंदी हमी पर दीरंदी है, नौजवन्ना दे बौधिक विकास ले उनानू साहित दी हेट लिखी तारा चो लंगणां चाहिदे, पहला, चंग श्रोमनी साहित का रामसरू पण की अपनी स्वय जीवनी मले चाडियां विच लिख दे हन, के साल उन्नी सो बाट विच मेरी कहानी कर सालेच चपी, ता डाकिया डेड रुपैदा मनी ओडर मैनू स्कूल विच देनाया, मैं हस्ताखर करके पैसी वसूल पाई, इस सारी कटन मेरा एक साथिय द्यापक नीज नाल देखता रहा, ओदे पुछन दे मैं दसिया के अपनी कहानी चपी सी, ओदा मेन ताना मिले, गंबीर जय होया, ओ साथिय द्यापक यान लगा, के रामसरूप तेरे नाल बैठके एक गाल करनी है, अगले देनी चुटी तो बाद, दस समा मित लिया गया, ओद दा मी नेच किनी आ कहानीया लेकह लें दे, अच्खी जी ने किया के कदे दो, कदे तेन वी, अगला स्वाल सी कि किनी आ चाप जान दे हम, उट्धर सी एक कदे कदे दो वी, बत तो बत किने बैसे मील देहन, डेड जां तिन रुपे, कदे कदे दो उस सद्यापक वर्गी बन चुकी है, हर चीज नू रुपय नाल ही तोलिया ते मिनिया जा रहे है, माया दी च्छाया हदों वद संगनी हो चुकी है, इस वरे फरवरी मिहिने मैंनू अमरे सर्शताब दी ट्रेन राई, नमी दिल्ली आउन जान दा मौका मिलिया, 38 सीटां वले पूरे परे डब्बे विच ओस्तन 12 तो 15 नौजवान ते अधखड व्यक्ती मोबाइल फोन ते गेमा खेड़ दे ते गीत सुन दे रहे, 4-5 इंटरनेट दी वर्तों कर दे रहे, इना विचो बोते विद्यार थी सन, 5-6 व्यक्तियां कोल अंग्रेजी अखबार सन, जान्दे समय एक व्यक्ती कोल पंजाबी अखबार वी सी, 2-3 ट्रेंच रखे हुए अंग्रेजी मेग्जीन भी पड़ दे गई, कोज व्यक्ती मोबाइल थे वपारक लैन देन विच रुजे रहे, वड़ी उमर दे 2-3 व्यक्ती सिम्रन कर दे जापे, कोज को व्यक्ती सुते रहे, ट्रेंच खान पीन दा समान बंडन वालाओनानान खा पीके फिर सौंजान दे, एक औरत स्वेटर बुण दी रही, दो औरता अपने चोटे-चोटे बच्चिया नू सिखे लाओं दियां, पिलाओं दियां, ते लोरियां दिन दियां रहे, पर एक भी व्यक्ती कोल कोई पंजाबी दा मैग्जीन जांग किताब नहीं सी, पं आउजवानानू मैं साहित पढ़न दी प्रेरदा रहन्दा हां, अक्सरी ओ ए स्वाल पुछते हां के किताब केड़ी पढ़िये, कित्थों प्रापत होएगी, किताबां पढ़न प्रती साड़े मन दा चुका आचाहिद है, होली होली एना स्वालां दे जवाब साड़े साम किताबां ही एदा अधार हां, स्वै जीवनियां भी नौजवानानू सेथ देन ली वड़ा रोल निपा सक दिया हां, अजियां किताबां दी लिस्ट बना के पेश करना चिजिक वाला काम है, लेकिन जेडियां किताबाने मैनू पर बावत कीता है, ते जिना बारे मैं चंग सुने आएं, उनाच कुझ कुहेट लिखे अनुसार हन। आएं निपार निपाने मैं चंग अजिना दे चंग खेड़ियां सरदार अजीत सिंग चंदन, किस पैकोलो गंठडी करतार सिंग दुगल, कलामई जीवन दी तांग करनेल सिंग सोमल, खुशी दी पालविच टी आर शर्मा, पर संता दी पालविच, पूरन सिंग यूके, जिना दिस संदड़यां दुर्मत वन्जै, सरदार जिस्वन सिंग ने की, एक आइना अन्या लई, सिरी अब्दुल सत्तार इदी, शिव कुमार बटालवी, डॉक्टर जक्तार, तों सुर्जीत पातर तक दियां, सारियां कावरच नामा, गुर्बक सिंग, प्रीतलडी, निरंदर सिंग, कपूर, पूरन सिंग, यूके, करनेल सिंग, सोमल, अजीत सिंग, चंदन, सुर्जीत सिंग टे, लों टी आर शर्मा ते, हर्चंद सिंग, सरहं दीरियां, सारी वारतक, नानक सिंग, रामसरूप, अनखी, जिस्वान सिंग, कवल्त, परफेसर गुर्दयाल सिंग, बलदेव सिंग, सडक नामा दे, नौवल, पढ़न योग हन, किताब मां पढ़न दी कट, रूची दे नाल नाल, लेकानू वि जिस स्वाल जवाब करने, उधी किताब पढ़न वांगी लगता है, कंटा, डेड़ कंटा स्वाल जवाब सुन दियां, तुसी उधी जिन्दगी दा तजर्बा भी हासल कर देओ, लेकर की सोच दे, किमी लिख दे, कदू लिख दे, जद जिन्यां गलना विच्चों, कोई कोई गल नौजवान ना दी, जिन्दगी नल मेल खान दी है, ताओ स्वेव इश्वास मैसूस करन लग दे हैं, कॉलेज पढ़ दियां मैं जिलंदर दूर दर्शन तो कुलवन सिंग विरको रांदी इंट्रिव्यू सुनी सी, इस इंट्रिव्यू ने मैनू बहुत पंजाबी दे खबार खास करके एत वारनू, तुसी लेखां कहाणियां कवितामा पड़ो ते फिर हेठां देते, लेखक दे मोबाइल फोन ते अपने विचार लेखक नल सांजे करो, शबद, किताबा, शक्सियतां ते साहित दी तस्वीर तो अड्यगे खुल दी जाएगे इकोर यतन, इंज पड़ दियां तुसी पक्की जिल्द वाली कोई कॉपी जा रेजिस्टर लेके उसवीच पर बाव शाली शब्दां ते वाकां दा ग्रैन करना शुरू करो, जिवें के माटी का क्या तो पैपराणी मानस की गते ही ते अल्फ अल्ला चंबे दी बूटी विच लाई हूँ, मां बुली दा अजे आ इको वाकी साड़े सारे देननू सुनेरी रंग चरंग सकदे, तुसी कटो काट बिस्तरे च लेटन तो नेंद आजान तक दा समा किताब बाली राखवां रखना, अजे रुजान नाल जिंदगी दे सार्थिक पहलवा नाल साड़ निरंतर सांज भी बनी रंदी है, रंग मंच सानू जिंदगी दियां कदरां कीमता नाल जोड़ी रख दे, नाटक कहानी दा रूपां तर टेली फिलम सानू जिंदगी दी सार्थकता दा ऐसास करूंदे रंदे हन, कुडियां दी महत्ता दाय सास करों दा जलंदर दूर दर्शन तों टेली कास्ट होया लड़ीवार पागावालियां लोकांच बहुत हर्मन प्यारा होया इक अंतर कालज युवक में ले ते मैंनू थेटर वाले देन जान दा मौका मिलया नियों जड सरहद्दा होर वी ने आद नाटक खेड़े गए साड़ेली साड़े समाजिक सरो कारांदी इस तो वड़ी हामी होर की हो सकती है नौजवानानू चंगा जीवन जीन ले थेटर नाल निरंतर जुडे रणांच जाईद है बल्वांत गारगी, पाजी, गुर्शरम सिंग, अजमेर सिंगौलक ते आतमजीत आद नामवर नाटका रहन दे नाटक पढ़ने ते हो सके ता मौका मिलन दे देखने वी चाही दे हन पंजाबी दे रुजानना अखबार नौजवानना च साहित दी चेटक लौनले चंगी समगरी मुहिया करवाँदे हन सिर्जना, होन ते फिल हाल वरगे मैगजीन पंजाबी दे वी तो वद मासिक पतरकावांदी अगवाई करदे हन पंजाबी साहित अकेडमी लुद्याना पाशावी पाग पंजाब, पंजाबी युनिवस्टी दा पाशावी पाग दे पंजाबी लेखक सबामा दे यतन शिलागा योग हन प्रेरना ते परकाशन पकों पंजाबी सत लामबडा ने इस खेतर च निठके काम किता है इस दियाँ वी तो वाद शाखामा पूरे संसार्च पंजाबी साहित नू हर्मन प्यारा बणाओन ते विर्से दी संबाल ले यतन शील हन नैशनल बुक ट्रस्ट नमी दिल्ली वलों के ताबां दे मेलियांदा परबंद साहित नू आम लोकां तकले जानदा चंगा उपराला है पर साहित नू हर्मन प्यारा बणाओन ले सानू अजाई होर बहुत सारे उसारू यतन करंदी लोड है क्योंके एस वेले के ताबांदा मुकाबला नू जुआना दे हत्थांच फड़े मुबाइल फोन ते वज़दे गाणियां लैप्टॉप दियां तस्वीरां ते शॉपिंग मॉल्स दियां रॉनका नाल है सडक के नारे राक के सब जीवेच दे के साना वांग लेक कानू अपनियां रचनामा नौ जुआना तक पहुंचाणियां चाई दियां हन तानवार्थ जीवे जवानी पुस्तक दागला लेक है कसरत जिन्दगी देस मोडते सनू पारियां बामान दी लोड नहीं बलके अजए दिल दी लोड है जो दिन पर दी अकेमिया नाल खुशी-खुशी रह सके अजए दिमाग दी जो बेरुजगारी दी डिक डोलयांनू सह सके अजए मान सिक्ता दी जीडी मौजूदा हालता नाल जद्दो जैद करन दी समरता रख दी हुए अजय द्रेडे रादे दी जड़ा साध्य मुश्कलानों पासे करके सानों मन्जिल दा राद दिखा सके पतले ते चांटवें सरीर दी जड़ा दूर दिस दी मन्जिल ते पॉंचन दा दम खम रखता हुई खेतांच कीता गया कम दे नाल नाल सरीर दे मन्दी बहुत वदिया कसरत सी जो साधे हतों छुट गया हुँन किन्ने पंजाबी नौजवान खेतांच हती कम कर दे हन बहुते नौजवान कसरत भी नहीं कर दे अरोग सरीर वेची ये रोग मन्द वास कर सकते हैं खुल्ले अस्मान विच खेड़ियां समूहिक खेड़ां व्यक्तिगत खेड़ां नलू वद महत्त पूरन हन। क्योंके एना खेड़ांच सिरीरक कस्रदे नालनल साड़ा मन वी पूरी तरां तनाव रहत हो जन्दै। सिरीरक थकावट कोई अकेमा पैदा नहीं कर दी। नू मानना सिख जन्दियां। मिस्टर पंजाब ते मिस्टर सिटी मुकाबले संजम ते संकोच दी मंग कर दे हन। अक्सर वेख्या गया है के अजय बहुत सुडॉल सरीरां ते पावक मना दी आपसी लेड तोट जन्दियां। खेड़ां जिते सानू सुरीरां ते मानसिक तौर ते तंद्रुस्त रख दियां हन। उते साडेली मेल मिलाप दे पूर्नेवी पौन दियां हन। खेड के होई मिठी-मिठी थकावट नौजवानानू गुडी नीन सुआं दी है। ते नौजवान स्वेरे उठन समें तरो ताजा मैसूस कर दे हन। विकसत देशां विच पार्क ते ग्राउंड बच्यां तो लेके बुड्यां तक हर वर्ग दे लोकानल परे रेंदी हन। खेड़ां सानू तनाव रहत वी कर दियां हन। सरीर दी तेज हरकत दी पसीना और नल पैदा होन वाला इंडॉर्फिन नामदा हार्मोन सानू तनाव रहत करता है। खेड़ां खेड़न दे नाल नाल खेड़ां विक्षवी नौजवाना दी दिल्चस्पी होनी चाहिए। ये मैसूस कीता गया है कि नौजवान विले समेदी ठीक वरतों ना कर सकन कारण कई तरांदियां गल्तियां कर बैठ दे हन। उनाचों कई अचानक जुर्मां विच्वी फास जान दे हन। खेड़ां प्रती दिल्चस्पी नौजवाना दे मनानू लगातार चंगे पासे लाई रख दी है। संसार फुटबॉल कप पूरे संसार नू रंगदार चादर चल लपेट दन दै। उलम्पिक्स, एशियाई खेड़ां, हौकी ते क्रिकेट दे संसार कप, कॉलेज युनिवस्टी ते पिंडानियां खेड़ां, नौजवाना दे मनानू लगातार रुजाई रख दिया हन। पेले ते बोल्ट वर्गे खेडारी नौजवाना ले मार्ग दर्शक पन सकती हन। स्कूलां कॉल जान तो बाद नौजवाना नू संबन ले, यूथ कलब्बा महत्ता पूरन रोल अदा कर सकती हन। एक कलब्बां डायरेक्टोरेट आफ यूथ सविसेज नाल रिजिस्टर्ड हुन दिया हन। डायरेक्टोरेट इना कलब्बानू खेड़ां दा साजो समान ते विती सहायता भी दिन दै। पंजाब दे कुल 12,672 पिंडा विचों लगपग अद्दे पिंडा विच यूथ कलब्बां बढ़िया हुन हन। सारे पिंडा विच वी अजय या कलब्बां होंद वे चौनियां चाही दिया हन। ते इना कलब्बानू पूरी तरा गती शील करन दी लोड है। केस स्टड़ी यूथ कलब मैल कलां जिला बरनाला साल 2001 विच रजिस्टर्ड होई सी। इस कलब वलों पिंड दे हाईर स्केंडरी स्कूल दे ग्राउंडा विच फुटबाल, वॉलीबाल का बड़ी अथलैटिक से वेट लिफ्टिंग दिया खेड़ां शुरू करवाईयां गिया। पिंड दे सौत वद नौजवान शाम वेले रुजाननाई खेड़ा खेड़ दे हन। चंगा खेड़ा रही है ते उदी अपनी इस पैल कदमी ने इस यतननों लगा तार्ता ते सुहिर्दता परदान केती है। दूसरा, कलब दे बाकी मेंबर उदा पूरा साथ दिन दे हन ते परदान दे पाईपूर्निया ते चल दे हन। तीसरा, कलब नाल सबंदत विदेश चले गए नौजवान इस कलब नू बकाईदा आर्थिक ते मानसिक मदद दे हन। यौरप विच वस्ते एक नौजवान ने बच्चेयान उध्शात करन ले संसार दे मशूर फुटबॉल खेडारियां दे उक्रे नावां दियां टी-शर्ट्स पे जियां सन। पिंड दी पंचायत वलू हर तरां दी मदद कीती जन दिये। पिंड दे मुख्टबर व्यक्ती शाम समें खेड़ दे नौजवाना को लाके बैठती हन। अजञ्या यूद कलबबानों नौजवाना दी साम संबाल ले होर पर बावशाली बढ़ाया जा सकता है। इना यूद कलबबान दे पर दान दे दो तिन हो रोदे दारां ले हर साल एक जान दो दिन दा जिला पदर दे ट्रेनिंग केंप या वर्कशाबदा पर बंद किता जावे ताकि वज़े कामनों पूरी शिदत नलने बासकन। युवक सेवावान डारेक्टोरेट ए उद्दम कर सकते। मैल कलां वांग पर बावशाली टांग नल काम कर रहे हैं कलबबान रहीं नौजवानानों सेथ देन ले होर यतन वी अरंप किते जा सकते हैं। खेड़ां दे साजो समान वांग चंगियां किताबबां वी मुहया करोणियां चाई दिया हन। चंगे खेडारियां ते पर बावशाली व्यक्तिया नाल इना नौजवानानों रूबरू करवाया जा सकते। अजय एक खेतर वेच चंगा काम करदे नौजवानानू सनमानत्वी किता जावे, तन्वाथ जीवे जवानी दा अगला लेक, खेड सब्याचारक ते युवक मेले खेड़ान ते युवक मेले नौजवाना दी अगवाई करन ते उनानू सेथ देन ले महत्तपूरन रोलने बासक दी हन अजय आ होवी रहा है, पर अजय मेलियां ते सानू थोड़ा होरी कागर होन दी लोड है पेंडू पदर ते पंचायतां ते कलबबां वलों करवाये जारे टोर्नामेंट मुख तोर ते कबड़ी खेड ते ही केंदर थान कबड़ी साड़ी मां खेड है पर सानू दूजियां खेड़ां वल भी रुचित होन दी लोड है अथलेटिक्स नू असी लग पागे ना खेड़ा मेलियां विच विसार ही देता है उमर दे ग्रूप बना के स्कूल दे विद्यार्थियां तो उपरवल दोड़ां ते छाड़ां दे मुकाबले भी करोनें चाही दे हन वालीबॉल, हॉक्की, फुटबॉल आद खेड़ा नू बराबर दी महत्ता मिलनी चाही दिया अजय एक अठ किसे महत्ता पूरण समाजिक सुनेया लई भी वरतनें चाही दे हन तेनवरे पुराणी गाला एक पिंड़ दी कलब दी मेंबर मैंनू टोर्नामेंट ते सद्धन लई दफ्तर मिलना आई कबड़ी टोर्नामेंटा ए पुछके मैं बहाना बणा के मुझ बूरी जायर करन लगा उना दे जोर पॉन ते मैं सपश टाख देता कबड़ी टोर्नामेंट ते मैं जन्दा नहीं है मेरी कोई दिल्चस्पी भी नहीं है उना दसिया के साधे कुल बाकी खेड़ाली ग्राउंड नहीं है लेकिन असी येस टोर्नामेंट ते हर साल नशिया वरूदी सुन्नेया दिन दिया शेर विच्चों बनाके लियांदे नशिया वरूद बैनर्स उना मेरी टेबल ते खोल के मेरी मुरे राख देते उना को लजाई पोस्टर वी सन टोर्नामेंट दे आखरी दिन उना छोटे जहाज रही अपने तियासे पासे दे पिंडा वेच नशिया वरूद रंगदार परचियां भी सुटवाईयां सन अजई एक होर क्लब नू मैं पुछे आ कि बड़ी टोर्नामेंट ते किना खर्च कर रहे हो उना दस्या के विदेश गई कई व्यक्ती हर साल बकाईदा तोरते आर्थिक सहाईता दिन दे रहन दे हन अठ लाख रुपया इकठा हो जान दा ते लगपाग छे लाख रुपय खर्चा हुंदा मैं उना नू अपील कीती के वी हजार रुपय होर खर्च के टोर्नामेंट दी किसे शाम नशिया वरूद एक नाटक कराया जावे उस कलब नू अजया करंते पर पूर हुंगारा मिलिया टोर्नामेंट दे आखरी दे नौजवाना नू से देन लिए चंगियां के ताबादी पर दर्शनी भी लगाई जा सकती है एक खेड मेले अजय प्लेटफॉर्म हन जिते खलो के कलब माते पंचायता नौजवान ते आम आदमी ले जीवन जाच दे पूर्ने पासक दिया इन टोर्नामेंट दे नाम वंड समरो समे उस खेतर विच चंगे मजूदा दे आपका ना सनमान कीता जाए लोक सेवाली महत्तपूरन योगदान पौन वाले सरकारी जा अर्ध सरकारी संस्था दे किसे करमचारी नौवी मान देता जावे ता अजय यां पाव नमा वाले व्यक्तियानू उत्षा मिलेगा अजय लोकानली मौजूदा हालात ना वाचखन इनाम वंड समारो करवाना इक वड़े मान वड़ी गाले अजय शक्सियत नूवे मान देता जावे जिने चंगी जीवन जाच दे पूरने पाई हून जिसनू वेहके नौजवनना वलों कुझ सिख्या जा सकदा होवे समाप्ती समारो समें जी दे बोल नौजवाना दे नाल नालोना दे करां तक वी चले जाँ समाजिक बुरायां मादा परून हत्या नशे फजूल खर्चेयाद परदर्शनियां दा परबंद कीता जा सकदा इनाम दे तौर ते चंगियां किताबावी खिडारियानू दितियां जान। कटो कट आखरी दिन किताबावे चनले स्टाल जरूर लगवाये जान। गुर्दासपुर जिले दे पेंड कोटला शायां छोन वालियां सालाना कमल जीत खेड़ां समें इनाम वज्जों के ताबाव देन दी चंगी पिर्थ पाई है। डारेक्टोरेट आफ स्पोर्ट्स युवक से वावां समाजिक सुरख्या ते पेंडू विकास मैक में वल्लूं अजये खेड मेले आनू सेद दिन दे रहनां चाईद है। परबंद का लई सिखलाई दिवस्वी रखे जा सकते हैं। चोटे-चोटे कदम नौजवानानू सामबन लई लंबा सफर तै करन दे समरथा रखते हैं। एमे ते पी-एचडी कर रहे सोशल साइंसिस दे विद्यार्थिया वल्लूं अजये खेड मेले आनू केस स्टडी दे तौर ते अपनोना चाईद है। अजये इस माजिक 81 उनानू थीसिस दे विशे दे तौर ते चुणने चाईद हैं। प्रफेसर मोन सेंग यादगारी मेला नूजवानानू साहित सब्याचार्थि विर्से नाल जोडन ले शिलागा योग यतन है। हर साल दे यूथ फेस्टिवल किसे खास विशे नू समर्पन होने चाईद हैं। अगला लेक है अजोकी जिंदगी ते पच्छमी परबाव। केर्थ ते कुद्रत दा गुंद्या मनुक सब्याखोन दा उत्तम नमुन्न होन्दै। लम्मा समा खेती नू उत्तम होन दा दर्जा मिलिया है। खुल्ला डुल्ला पॉन पानी ते द्रियामा दे वैन। पंजाब दी तर तेले कुद्रत दा अनमोल तो फाहन। किर्थ करदे लोक कादर ते कुद्रत नाल निरंतर जुडे रंदी हन। हड़ पन्मी कमाई करदेयां आंत तकोना दे स्रीर चांटमें ते सुडॉल बने रंदी। किर्थ करो वंड चको ते नाम जपो। किर्थ दी लोक दानियां ते कपादियां फुटियां दा पहला हिस्सा तार मिक स्थाना ले कड़ दे रही हन। ओदों खेती नू उत्तम ते जिंदगी नू सदारन होन दा मान प्रापच सी। पर अज वपार उद्योग ते तेज रफतार जिंदगी उगदियां फसला नू बहुत पिछे छट गई हन। किर्थ दी परिबाशा बदल गई है ते कमाई दे कई असिदे ते छोटे रस्ते होंद चा चुकी हन। संजम सैज ते संगीत मई पंजाबी जीवन तड़क पड़कदा शिकार होकी रह गया है। बिना शक बदलाओ जिंदगी दादार है पर इस बदलाओ ने पंजाबी जीवन नू अर्शां तो फर्शां ते लिया सुटे है। खेतांच पैदा हुंदे अनाज दी थां खेत वस्तुआं बणके बजारां वेच विकन लगे। किर्ती पंजाबी जीवन दी ले उख्रन लगे ते काम्यादा शोशन होन लगा। हर पास से पैसे दा बोल बाला हुया। जिन्दगी दे नवीन साधन नौजवाना ले वगार बणके सामनी आई। कदे रेडियो तो गीत सुनना मन परचावे दा मुक साधन हुंदा सी। थोड़ी दूर रेडियो राख्के स्वाणियां कम चुरुजियां रनियां सान। तेवना दे बच्चे पड़न बैठ चांदे सन। शाम वेले गुरुबानी विचार समेनू सैज में बना दन्दा सी। पर अज रेडियो मनुखी जिन्दगी दी रफ्तार नाल मेल नहीं खारया। कदे टेलिवीजन दे एक जांदो चैनली सन। अज चैनल बदल दियां दिन लंग जांदा है। नौजवनाच इकलता पैदा करनली सांजे परवारां दी अन होंतो बाद इलेक्ट्रोनिक सादन दूज्जा मुख कारन हन। मोबाइल, कंप्यूटर, लेप्टॉप दे टेलिवीजन तेज जिन्दगी दा थोड़ा बहुता बचदा समावी इना संचार सादना ने सोक ले। इंटरनेट, फेस्बुक, यूट्यूब, नौजवना ले दुनिया एक मंडी बन गई है। अलड उमर मेनत मुशक्कत दे रास्ते नैतिक कदरां कीमतां पर इस जिन्दगी नूँ मानन दी लालसा दा शिकार होन लगी है। संचार सादन उना दी इस लालसा दी पूर्ती ले इस सहाई से दो रही है। इहो नौजवान पीडी दा दुखान थै। इस वेले ओ जिन्दगी दियां शलील तस्वीरां दे अमने सामने खड़े है। ए तस्वीरां जिन्दगी मानन बारेक पूलेखा है। इत्थों ही नौजवान गुमरा हो रहे हैं। हड़ पन मी कमाई करन वाले पंजबी अज एशो राम दी जिन्दगी दे मुहताज हो चुके हैं। नौजवान पीडी दा खान पेन, डील, डॉल, बोल, चाल, पैनन पचरन ते रेंड सेंड भी बदलन लगे हैं। जिम विच कीती कसरत उना दे स्रेर नू बोजल कर रहे हैं। उना दी बदल रहे मानसिकता उना दी यां बाहा नू नंगयां रख दी है। उवाला नू रंग करवा के कन्ना विच वालियां पॉण लगे हैं। नौजवान अपने सब्याचारतों दूर जा रहे हैं। डीजे ते वजदे गाणया निवियोना दी पठक दी मानसिकता नू गुमरा केता है। अजय हालात वे चोना दा पहरावा ते बोली वी बदल रहे हैं। प्लैटफॉर्म ते लगदी किसे ट्रेन दे कांटा बदलन वांग, वो पच्छमी पर बावहेट सब्याचारक लाइन बदलन लगदे मैसूस हुन्दी हैं। सारी जिन्दगी लोकताराते काम करनवाले साहितकार वंजारा बेदी दे विचार हैं। जिन्नाचे रसी अपना लोक सब्याचारक विर्षा नहीं पचान लेंदे, सांब लेंदे, उनी देर साड़ा अग्ये जाना कठे नैं। अपने सब्याचारक विर्षेनू पुलननाल समस्यावां ते उल्जना पैदा हुन दिया हैं। माम बोली ते सब्याचार दे नाल नाल नौजवान कुद्रतों वि बे मुख हो रही हन। पावें पंजाब लेलो होंदियां फसलां ते चैचो होंदे पंचियां दा देश हैं। पर नौजवान पेड़ी कुद्रत दे सुहपण तो दूर दी होके लंग रही है। ओ रात नूँ देर तक जाग दे हन ते तो पांचडियां तो उठ दे हन। सडे तर मनुसार रात दा खाना सूरज छिपन समें खालना चाईद है। पर नौजवान अकसर बे वक्त खाना खान दे हन। अजई जीवन जाज नौजवाना दे मना अंदर तरो ताजगी नहीं आउन दिन्दी। ओ खिजे खिजे रहन दे हन। ते जिंदगी पती उना दा नजरिया ना वाच खून लग दे। उना दा कम विच मन नहीं लग दा। ते जीवन विच उगड़ दे रंगां तो वाँजे रह जन्दी हन। उन ना ता पावनात्मिक तौर ते स्थिर रहन दे हन। ते नाई उना दे जीवन विच पावनात्मिक प्रपकता हन्दी है। अजय नौजवान अक्सरी बजजर गलतियां दा शिकार हुन दे हन। जोकी एक कार वीच सोवार सन। उनना सारियां चापाणी पीता ते दोवानू आख्या के तो अनू बर्नाले तो बठिंडा ते लुद्याने दी बस बिठा देवांगे। बर्नाले पॉंच के उखोर नशाकरन बारे सोचन लगे। उननाने पैसे दी थोड़ मैसूस किती। पैले दो दोस्ताँ विच नू एक कोल लैप्टॉप सी। तिनना ने इसला बना के कीट नाशक दवाई खरी दी ते कोक विच मिला के दोवान दोस्तानू पला देती। थोड़ी देर बाद दो में बिहोश हो गए। उन तिननों कबरा चुके सन। मूह ने रहो चुका सी। कबराट विच उना दोवान नू नैर विच रोड देता गया। तीजे दिन लाशा मिलियां ते पंजे कार पटे गए। पामे वेखन नू जया लगदा है। पर एक अले देन सक्त मेनत, दूजी कोई गली नहीं सी। अज दे नौजवान सिरड दी मेनत, नैतिक कदरां केंता, माप्यां दे प्यार, दे जजबाती सांजतों को रह हन। उना दे मना अंदर गल्तियां नू रोकन वळा, वडे रहां दा आदर पर पूर डर नहीं रहा। मॉडन सुहूलतां दी आडवेच नौजवान वद घर्ची ले हो रहां। मोबाइल फोन नौजवाना दी मुडली जरूरत है। इदी कीमत हजार रुपए तु लेके पंजाहजार रुपए तक है। आम कामे दी तन्खा उस्तन पंजाहजार रुपए प्रतिमीना है। कई ब्रेंडेड वस्तान दा वर्नन हुन्दै। अजय गीत नौजवान पीडी नौगुम्रा कर रही हन। बापदी कमाई चो किते जान्दे अजय खर्चे नौजवाना दी जिंदगेच उच्छाल पैदा करते हन। ए उच्छाल कई गलतियां दा कारण बनदै। कई कई वस्तान दी लालसा कारण ही जुर्माच फास चान्दे हन। जिंदगीदियां सुहूलतानू मानन दी लालसा चो किते जान्दे वद्ध खर्चे उलार मान सिकता दा संकेत हन। अपने हथी कीती कमाई चो ही साड़ा खर्च करन दा अधिकार हो सकत है। किर्ती लायनों तिड़कदे शीशियां वांग टुकडे टुकडे कर देता है। जदके पच्छमी जीवन वेच विखावे दा कोई अधार नहीं है। ओथे पैदल ते महेंगी कार वेच सफर कर दे दोवे व्यक्ती बराबर हन। ओ लोग फजूल खर्चे नहीं कर दे। कम कल्चर, अनुशासन, लोक सिवा, वर्ताओ वाद, पच्छम दियां, चंगियां कदरां केमतावल सड़क कोई त्यान नहीं। चीजां वस्तां दा दिखावा ते पैसे दी दोड दोवाने पंजाब दा अथा नुकसान कीता है। अपने सब्याचार ते विर्से नालों टुट जाना, जिंदगी नालों टुट जान वांग है। फुल बूटियां दादार की हुएगा। अगला लेख है परवासी पार्ती। पंजाबियां दा परवासनल गुडा रिष्ता है। नौकरियां दी अन्होंद ते स्वेर उसगार दे उगड़ दुगड रस्तियां कारन। अज नौजवान हर हीले पर देश जाना लूच दे हैं। परवासी पंजाबियां दी अपने वतन फेरी नौजवाना दी लालसानों होर तेज कर दें दी है। स्पांसर शिप्तों स्टडी वीजे तक नौजवान हर हीले विदेश जाना चान दी हैं। परवासी पारतियां वलों राता जाके कितियां कमाईयां तो बाद उमान तन होडा करन लई वतन फेरी पौण दी हैं। लेकिन सोने दिया मुंद्रियां ते वच़ढियां गडियां देखके नौजवान पेड़ी लालसा विच आ जान दी है। वड़ियां कोठियां ते बनाईयां जहाजांद यां टैंकियां आप मोहरे कई सुने ही दिंदियां रिंदियां हन। बरात लई इको रंग दियां कारां जा हेलिकॉप्टर ते जान्दा लाड़ा साधी सदारन जिंदगी जीन दी पावनां ते प्रशन चेन है। सानु चाहिद है कि विदेशां तो चंगियां आतां ते रिती रिवास पंजाब लेकिया ये। किर्थ सब्याचार, अनुशासन, वर्ताओं ते सेवा पावनां दा ओ लोग चंगा नमुना पेश कर दे हन। उद्र विद्यार्थियां ले कम दे पूर्णे पौंड ले उन्हानू छुटियां दोरान स्टोरां ते कम करन जाना जुरूरी समझा जान्द है। स्टोरां दे मालका ले वी ये लाजमी है कि उसकूली बचियां नू कम देन। जेसले उन्हानू टेक्स छोट भी मिल दी है। विद्यार्थियां नू ट्रैफिक वॉर्डन पे हस्पताला मिच। वलंटियर ड्यूटी दोरान सेवा पावनां दा पाट भी पड़ाया जान्द है। इक टीवी चैनल राईं खबरान राईं दिखाया गया कि एक परवासी पार्ती ने वी लाख रुपए खर्च के अपने कारूप पर एयर इंडिया दा जहाज बनाया। इस जहाज वेच रैन ली बाकाइदा दो कम्रेवी हन। खबर दे नाल नाल परवासी पार्ती दे वी चारवी परगट की तेशन के मैं एक देश तो दूजे देश कई वरे आंदी सक्त मेनत तो बाद अमरीका पुझा सां। आज मैं आर्थिक तोर ते पूरा संतोष्टा करदी चाते जहाज बना के मैं अपनी खुशी पिंडवासी अनल सांजी करन्दा यतन केता है। इस खबर उपरांद मैंनो डॉक्टर सरदारा सिंग जौल साबका वाइस चांसलर जी दी कटना याद आई। जादो वर्ल्ड बैंको वल्लों पाकिस्तान गए ताउना ने अपनी प्राइमरी दे दे आपक सुखी मुहम्मद दीन दे नाम ते ताईलाख रुपया जमां करवाया। ते उस्ते व्याज चों चार विद्यार्थियां लई सालाना वजीफा अज तक दिता जान्द है। परवासी पार्तियां वल्लों कई खेत्रां विच शिलागा योग काम कीता जा रहे हैं। अजे ए कुछ कमानूं केस स्टडीज दे तौर ते पेश कीता हैं। कैनेडा वसते दो सिद्धू प्रामा अज मेर सिंग ते बलदेव सिंग ने अपने पिंड चकर जिलालू दे आना विखे। शेरे पंजाब अकेडमी साल दो हुजार चेविच शुरू करवाई। इदी वागडोर उना ने पिंड दे कॉलिस्ट पड़ाँ दे परफेसर बलवन सिंग संदू दे हाच देती। अकेडमी विच मुक्के बाजी ते फुटबॉल खेडां ते विशेस जोर दता गया। अकेडमी दा लखा रुपैदा सालाना खर्च सिद्धू पराही चुक दे हन। साल 2010 दौरान उना इस अकेडमी दे तिन दे पंजाब चों चार होर खेडारी लेके सात खिडार यानू मुक्के बाजां दे देश क्यूबा विखे अपने खर्चे ते मीहिने दी ट्रेनिंग लेपे जया। इस अकेडमी दे कई खिडारी राश्ट्री चैंपियन बन चुके हन। मुक्के बाजी च अकेडमी दा सुखदीप सिंग ते तिन लड़कियां पार्ती टीम ते अभियास केम्प विच्छान। शविंदर कौर ने जिते जूनियर नैशनल चैंपियनशेप विच्छ सोन तमगा जित्या ते पारत दी सर्बोत मुक्के बाज बनी ओथियो सिरी लंका खेड़न भी गई। अकेडमी वल्नों लैब्रेरी दा परबंद कीता गया है। इस तो इलावा इना प्रामा ने परवासियां आते पिंड़ वासियां नाल मिलके क्रोडा रुपया खर्च के पूरे पिंड़ विच्छ सीवरेजदा का मुकमल केता ते सजावती बुटे ते रुख लगाके पिंड़नों आधुनिक दिख देते। उना प्रामा ने पावना है कि इस अकेडमी विचो उठके कोई खिडारी ओलंपी खिडांच मैडल हासल करे। उना दी पावना कदों पूरी हुं दिये एता समाई दसेगा। पर आज तों ती चाली वरे पहलां दुश्मनियां ते कतलां ले जानेयां जान्दा पिंड चकर अज पंजाब दे पिंडां दी अगवाई करन ले अंगडाई ले रहा है। पंजाबी विरसे ते सब्याचार नाल जोडन दा कारज वी निबाये। एस संस्था विदेशां विच पंजाबी लेखकान नू सरोत्या नाल रूब-रूक रॉन दा उप्राडावी कर दी रहा है। पंजाब विच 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 वी इस संस्था ने कई चंगियां के त आठकां तक पहुंचाईया हन। आठकां तक पहुंचाईया हन। आठकां तक पहुंचाईया हन। आठकां तक पहुंचाईया हन। मुडलियां सेथ सुहुलतां तो इलावा है एह हस्पिताल इलाके विच कैंसर, हेपेटाइटस ते एड़ जवर्गयां पे आनक बिमारियां प्रती जाग रूपता भी मोहिया करोंदा है। सर्दियां विच अखांदियां बिमारियां दे अप्रेशन ते लेंस पौनदा का मुफत किता जांदा है। कई परवासी पार्तियां ने खेड़ां तो इलावा पिंडा विच लाइब्रेरियां खोलन दा योगदान भी पाया है। इतनों तक के कई आने अपना कार लाइब्रेरी दे तौर ते दान कर देता है। पिछले वरे पट्याले जले दे एक परवासी पार्तियां एक लख रुपाई दियां किताबा नौजवाना नूं मुफत वंडियां। दो अबेद एक पिंड वेच परवासी पार्तियां ने पूरे पिंड ले गोबर गैस प्लांट लाया। ते पिंड दियां गलियां नूं सोलर लाइटां लगा के रुशनाया है। लेकिन लोक दिखावेयां ते कबड़ी खेड मेलेयां ते हुंदे खर्चे नूं से देन दी लोड है। एक खर्चा नौजवान पीड़ी ते तियां तियां ली किता जावे ता चंगे नतीजियां दी आस रखी जा सकती है। कुछ सुजाहन जो हेट लिखे नू साथ। कोड़ा नुसार कमरे थे पर योग शालावान दा योगदान पाया जा सकता है। स्कूलान यां ग्राउंडान दी साम संबाल थे खेड़ान दा साजो समान एक चंगा उपराला होएगा। कई विदेशी पराग खेड़ दे बच्चयानू जर्सियां जनकिट्टां वी वंड़ दे हन। पिंड विच लड़कियां लई सिलाई सेंटर खोले आ जा सकता है। इस नाल दो तिन लड़कियां नू रुजगार भी दिता जा सकता है। पिंड दियां गरीब दियां दे व्या किते जा सकते हन। तनवाद। जीवे जवानी पुस्तकदा अगला लेख है। यतन निज्जी ते संस्थामा। फरवरी दो हजार बारां दोरान इंस्टीचूट अफ रोड ट्रेफिक एजुकेशन वलों नवी दिली वेखे सडक सुरख्या सबंदी दो दिना अंतर आश्ट्री कानफरंस दोरान वर्ल्ड हेल्थ ऑगनाईजेशन नाल सबंदत विदेशी मूल दी कौरत मैंनू कैन लग तक किस विपागदा ज्यादा रोल हो सकते हैं ते किस पद्दर दे अधी कारी लिए नाम रख्या जबे उस कोल सडक दुरकटना दोरान सिर्च सट वजन कारन होयां मौतां दी अंकड़ेवी सन इसे कानफरंस दोरान मैंनू पता लगा के संयुक्त राश्टर नल्स बंदत एक होर संस्थावलों देश दे दो प्रांतां पंजाब ते आंधरा परदेश नू शराब पीके हुंदियां सडक दुरकटनावां दे पाइलेट प्राजेक्ट ले चुने आ गया है परसी आप की यतन कर देयां एस स्वाल हर पंजाबी नू कई-कई वार अपने आपने देता है उनानू किर्थ करनवाले आते अधियात्मक जीवन जीन वाले मापपे सिरड ते अन्थाक अधियापक ते नसीब नाल सरकारी नौकरियां मिल गया पर अजय लोकाने सिस्टम नाल कोठे चाड़के लकड़ दी पाड़ी नू सुट देन जया वरताओ कीता है अजय लोकान वल्लों वी सार्थक सिस्टम वल इंज मुख मोड लेना बहुत वड़ा दुखानत है ए लोक समाजिक समागमा विच अंग्रेजी ते पंजाबी रडा मला के बूल दे रन्दे हन प्लाटानियां कीमतां ते वडियां कारां दे टॉप मोडलानियां गल्लां कर दे रन नौकरी कर दे हमें पंचैतां ते मोहतबर बंदयानू बेंती करदा रहां के सिस्टम दे जिस पाग ते तो अड़ा सिद्धा हत पेंदा है को टोकाट ओथे तो अनू यतन करना चाहिए अपने पुत पती जे पांट जे दे विया समे दाज लैन तो बिना विया करां दा यत करिये वियाहां दा खर्चा कट करो ते ब्रात विच शराब दे सेवन नू वर्जित किता जावे जेहे वियाहां दे मैं तो अड़ा बिना बुलाया मेहमान हुआंगा मैं उना नू इंजुत शाथ करन लगदां इक व्यक्ती ने मैनू फोन ते सूचित किता के दाज दे खर तानू सार व्याच सादरेया सी ओस देन सानू दो आनू स्कून प्रापत होया इक कॉलेज दे NSS वलन्टीर्ज नाल गलां कर देया मैं उनानू नशिया वरुद जागरत करन लगा जिया करन लई मैं उनानू अपना मोबाइल फोन देके प्रेरिया वी सी इक विद्यार्थन अपने बापनू नाल लेके मेरे दफ्तर आई जो शिराब पीन दा पकाद दी हो चुक्या सी इक व्याच शिराब ना पीन दा की फर्क पया होएगा जा उस ती दा बाप शिराब छड पाया होएगा जा नहीं मैंनू पता नहीं पर उस व्यक्ती ते विद्यार्थन अगे मे सेवा पावना मनफी रहन दी है जिन्दगी दियां लोडां ते सुक सूलतां ते ही केंदरत होए रहना उना दी आदत पक चुकी हों दी है दुझे पासे कोज अधिकारी सेवा मुक्त होनू पुरंत फेर किसे अर्थ सरकारी जा कमिशन नाल सबंदत अतारियां विच नौकर करन लग जान दी हन। कुछ हद तक अधिकारी जाई पावनांदा वी शिकार हो जान दी हन। कि जे यां गलान नू कोई पूछदात है नहीं। उना कोल काबलियत ते तजर्बा वी है पर प्रांत दे मौजूदा हालात जाई यतना लई कोई हूंगा रवी नी पर दे। अज दिये बहुत वड़ी लोड है के सारे सेवा मुक्त करमचारी ते अधिकारी अपनी जिंदगी दा बाकी बचदा समा नौजवान पीडी दी साम संबाल ली समर्पित कर। कई व्यक्तियां ने निज्जी यतन कर दियां जांके से संस्थादा सहरा लेकी समाजिक कुरीतियां ते वक्खो वाखवेशियां ते महत्तपूरन योगदान पाया है। उनादाय सफर साडेली चानन मुनार है। सिंग सरहिंदी विज्ञानक सोच लेए। प्रिंसिपल सरवन सिंग खेट साहित लेए। सिरी मोनलाल शर्मा नश्यामरुद जागरती लेए। डॉक्टर कमल जीत सिंग सोई सडक सुरख्या लेए। सिरी सीवी कमबोज पंजाबी दा कंप्यूटर लिपी आंतर लेए। निजी तोर ते अन ठक यतन कर दियां कई व्यक्तियाने संस्थामा वांग कम कीते हैं। हेठां वर्नन कीते अजय कुझ नाम मुनुकता लेए पाई हुए पूर्णिया दे तोर ते विचारे जा रहे हन। अकाली चकर कॉर सिंग, नोरा रिचर्ड्स, पगतपूरन सिंग, मदर टैरिसा, अब्दुल सतारी दी। नशियां वर्गी लानत नू कबू करन लेए गयर सरकारी ते तार मिक्संस थामानू वड़ी पूमिका निबानी पहेगी। अक्सर लोग केंदे हन सरकार ते पुलिस चावे ता शामनू नशे बंद हो सकती हन। परजया नहीं है। पामे साच्या के ताकतवर राजनी ते पावना बहुत महत्तव रख दी है। नशेयां दे सेवन ते वपार सबन दे संब्लो पंजाब किताब विच विस्थार पूर्वक चर्चा केती गई सी। नशेयां दे रोग थाम लेए गैर सरकारी संस्थावानू लंबा सफर तै करना पाएगा। नशेयां दे सिद्धे ते असिद्धे कारना दी रोग थाम लेए प्रांत विच अजेयां संस्थावान दी बहुत वड़ी काठ है। नशेय व्यक्ति दा इलाज करौन लेए कई संस्थावान कामता कर दिया हन। पर सेवा दी पावना ते तकनिक की ग्यान पक्खों कोई सफर तै नहीं कर पौन दिया। अजेयां संस्थावान नू बिना कोई आस रख्या और ठक मेनत ते निशकाम सेवा करनी पाएगी। अजेय कारन सिद्धे ते असिद्धे रूप वेच नशेयां दा तरा तल सिर्ज दे हन। अजेय विश्यानाल सबंदत संस्थामा वल्लों इको प्लेटवान ते आके संजा प्रोग्राम उलिकना चाईदा है। तानुवाद। पुस्तक जीवे जवानी दा अगला लेख है जद पैन कपाही फुलवे। नौजवाना दा समाजवेच परवाग कनकान दे खेता वांग है। कनकान दे तियां पुतरान दे पूर जीवन दा सफर निरंतर जारी है। बीजनू नरम खेत मिले, मिटी दी गोद, सिली दे निगी हुवे। पुंगर्दे बीजनू खुराकी तत दी गुर्ती मिले, पाणी ते खादा समे सिर मिल दियां रहन। एक किसांदा कर्तव है। नौजवानानू बचपंदा लाड प्यार मिले, मुडली सिख्यादा माध्यम मामबुली हुवे। अध्यापक दोस्तां माप्यां ते रह बरांदा सुमेल होन। चड़दी जवानी खेड़ां खेड़े, रज के पड़े, शाम तक स्रीर ते मन दो में ठाक जान। दिन छिपदियां जित्थे बैठणू थी नेंदा आजाए। जवान हो रहे विचारानू साहित दी अगवाई मिले। चंगे कॉलजां विच पड़ाई हुवे ते नौकरी जांकाम दी उमीद बज जावे। एक अर्तव माप्यां द्यापकां ते परबंद कांदा है। कंकां दे खेत पालन लई कुदरत ते काम्याने ओखे हालातां विच वी अपना रोल सफलता पूर्वक निबाया है। परसी नौजवानानू लाड़ प्यार, चंगी सिख्या, खेड, नौकरियां कम ते सेथ देंट बुरी तरह उकता गई हां। कोर निराशा दे हालात विच असी उनानू उना दे रहम करमते छड़ देता है। समाज दे निराशा जनक हालात दे उना दे अगवाई करन लगे हन। प्रांत दे मौझूदा विद्यक आर्थक दे रोजगार दे हालात उना ते गंबीर हमले कर रहे हन। उस जखमी हो रहे हन। इना जखमा कारण उनानू बुखार रहन लगा है। मैं सभीकार करदां कि ए लिख्त जखमा ले मल्लमते बुखार उतारं दी दवाई नहीं है। नौजवानना नाल ए गलां उना दा हाल पुच्छन जमरीज दा मंजा चामेक रोण वांगान। कोई शबद किसे तपदे सरीर ले ठंडी पट्टी बाण जाई एक कादर दी रह मत होएगी। देश दी वंड समय मेरे चाचा ती पिताजी चक नंबर पांग सो पन ताली जिला लायलपूर हाई स्कूल दे छेमी ती अठमी जमाद दे विद्यारती सा। उना दा काफला सतलुज किनारे लुद्याना जिले दे पेंड वली पुरा के रुख्या। तेन चार देनोना मंग के रुटी खा दे। फिर माने अंबा दे रुख्या थलेओं अचारी अंब कठे करके दोमा प्रामानू पेंडच अंब वेचन लेई पेजिया। उने पीपेच अंब पाके पिताजी दे सिर्ते रखवा देते। दोमाने पेंड दे तेन चार चक्कर लाए पर कुझ विख्याई ना। इक औरत ने पुछिया तुसी की दे कार जाने। अंब वेचने हन। दोमे प्रामाने उत्तर देता। होकाता देओ, तुझी होकाता दिन्दे नी। ओस्वारत ने पीपा सिर्त लोहाया, छे अंब रख़के कणकां दे दानेयां दाईक कंगनी वड़ा गिलास। चाचा जी दे पल्ले चुपादता। दाने देओ, अंब लओ, दोमे प्रावारी वरी बोलन लग गई। उस वारत ने फेर वाज मारी। दाने देओ नी बोलना, तो अडेकुल अंब नहीं, अचारी अंब हन। बसे नहीं कओ, अचारी अंब, अचारी अंब। थोड़ा होडी तुरो, खुले बुहें आगे, प कोई हमदर्द तेरे बर नहीं है, समेद ये भी मंग है कि असी लोड अनुसार पिता पुर्खी तन देया, ते श्रेणी संसकारां देखके रेचूं, बार आ जाईए। पक्का कर लेनां चौंदा सी। एक शाम जादो चौवी चक्कर लगा के अपने कोच कोल रुकिया, तो उने स्वाल कीता, कि ये हो सकत है कि अपनू कोई भी मैडल ना मिले। दुस्ताद जी, उना क्या वेक, ए संभव है कि आपां बहुत मेनत करिये, पर कुछ भी ना मिले। लेकिन ए संभव नहीं कि आपां कुछ ना करिये, तो बहुत कुछ मिल जाए। ओस उलम्पिक खेड मेले वेच, काले मोती ने सोने दे चार तग में जितन दा मान हासल कीता सी। जी आपां जिन्दगी दे इमत्यान दे कुल नंबर सो मन लए, ता मेनत आते आचर न दो में पच्ची पच्ची नंबरां दे सुवाल हन। तुसी ओक्खे हालात तां विच्वी सक्त मेनत करके उस्ताद दी चुप जिया कोई वड़ाए नाम हासल करे। एक समासी जद सुने हे ते चठियां बहुत वड़ी खुशी होया करदे सन। ते शक्कर के उसब तो मिठी चीज सी। ते खुशियां दे उच्चे मेयार सेट कर देती हन। पर केवल सुख सुहूलतां गणित दे आंक सिफर वांगने। जो जिन्दगी दी जेडी वी रकमनाल गुणां खांदियाने उनानू सिफर कर देन दियाने। इहो कारण है के कुछ लोकां कोल बहुत कुछ होन दे अन्सिक स्कून ओना दा पला नहीं फड़ दा। इत्थी बसने सुख सुहुलतां वाली जिन्दगी दे इस लेने जीवन दी चादरतों मेनत मुशकत नू मलकडे जे पासे करके उस थां ते कमाई ते शौट कट ते असिद्धे तरीक्या नू रख देता है। शत्रांज दिये खेट साड़े मना अंदर कई पुले खेपों दिये। दरसल जिन्दगी हर बंदेली फुलांदी सेज नहीं है। आम बंदेली ये मारू थल्दा सफर है। कोहा लम्मा सफर जित्थे दूर तक पानी दी कोई आस ना होए। मेनत कर दियां सानू मानसिक जदो जैते सरीर कस्थांचों इकठियां गुजर जानां चाही दै। असी मेनत काश जिन्दगी दी हामी परिये। तूडी तांद सांब हाडी वेच वाटके सानू ओ खुशी मानन दा कोई हाक नहीं जो असी कमाई ना हुए। पोजन ते पैसा जिन्दगी दियां मुडलियां लोडा हान। पर सचियां खुशियां कुदरत नू मानन वेच्छान। तूसी कुदरत नू मानना त्रेक दे फुल्लां ते राद दी राणी दी खुश भू। रब दी सुगंधत ते मिठी होंदा परतीक है। पंजाब दे लेंड्सकेप दा हर रंग सुन्दरता दा अध्पुत नुमोना है। माजाब गुरुवां प्रती अथा सतकार दुद्धियां डोलनियां ते पाई लालो दे परशादियां दा देश है। सानु और ओर रुत लेदें मुल्लवे तर्मी बाबला जद पैन कपाहीं फुल्लवे तर्मी बाबला। उचियां लम्यां टालियां दियोए विच गुजरी दी पींग वे मया। नका छड़े अदे परे क्यारे ते बरसीम विजन दी रुत आथन दी चा पींटो बाद वट्टां ते मूलियां ते शल्गम लोन दा विला। साडे खूते वस्तार अबनी तुसी कमाद दे पैरांच खड़ी पहला पाणी लगे कणक दे खेतनू गौन अलवे ख्यो। कोमल कलावां दो शबद अपनी हथेली ते लिख लेने। सिरीरक ते मानसिक तंदरुस्ती ले खेड़ां दी होंद त्रेल दे तुपक्यां वांगे। निजी कसरत नालों हौकी, कबड़ी, वॉलीबॉलाद सुमूह खेड़ां वदेरे लाबताई खान। कसरत दे नालनाल इसाडेली मिलवर्तन ते साथ पावनां दे पूर्नेवी पौंधियां हन। जिम कल्चर अतरुजे बंदियां दी लोड ते शेरी करन दी देन है। जिम च किती कसरत फास्ट फूड वांगे ते खुले मैदानाच, खेड़ियां खेड़ां, चान चाननी राच, चुले मुरे बैकी, कुदरत राणी हत्तों फुलके खान वांगे। तुसी साथधान जाना, जिम जाना कोई कोड वर्ड बंदा जा रहे है। ये तो अडियां बामा ते टैटू उकरा के तो अडिकनना चु मुर्कियां भी पहुंदा है। किताबां जिते सानु ज्यान दिन दिया हन, ते जिन्दगी नू रौचक बनों दिया हन, उते जीवन जाच दे पूर्णे पॉर्णे पॉन्च वी साहिद दा महत्त पूरन रोल है। किताबां साड़े वेले समेदी भी सुचच जी वर्तों कर दिया हन, ते बिजली दे सरकट वां, सानु सार्थिक जीवन दे कई पहलुआं वल्वी जूड दिया हन। किताबां साड़ा के रावेशाल करके साड़े खंबानू फैला दिया हन। जित्तों मनुक उडारी लाके के ते भी पहुंच सकता है। पच्मी मुलकां दे लोग ट्रेन दा सफर कर दे, किताबां ते रिसालियानू टिक्टां तो वद शिदत नल संबाल के रखते हन। उना दा स्टेशन पावे आठमेंट दी दूरी ती हुवे ते सीट पावे ना भी मिली हुवे। वो खड़े-खड़े किताब खोल लन दे हन। इक जा दो सफे कई वर पूरे जीवन दा साथ ने बाजन दे हन। केरला प्रांदे लोग अपनी मातपाशादियां केताबां मातपाशाच तर्जमा हुयां ते होर पाशावनियां केताबां भी पढ़ दे हन। पर सड़े विच साहित पढ़न दी बहुत ही कट रूची है। पिछले वरे मैंनू खुशी दी पाल विच डूंगियां सिखरां कलामई जीवन दी तांग जिना दिस संदड़यां दुर्मत वंजय आद किताबां पढ़न दा मौका मिलिया। सौन लग्यां तुसी अपने सराणे किताब रखने नैतिक कदरां केमतां ए तिन शबद दुजी हत्थे ली ते लिख लेने। सिखके जेड़ं पंहगड़ा ना पावे कादा गबरूव Cauactiveぎरी नचलाना जाने मुटिं हार नाई मैं गीताँ दियां अजहियां पंग्तियां ते जिंदगीनू मानन दिवरुद नाईयां पर जिन्या पंक्तियानू जद जिन्दगी दी तारते राखे देख्या जान्दा है ताई अकर्तीला तीला उड़ जान्दी हन कुछ पंक्तियान मैरिज पहले सावेट सिरफ खान पीन वाले मेजतों डीजे तक दा सफरी तै कर दिया हन सर्गी वेले माप्यांदा अशीरवाद लेके शुरू किता गया दिन सिरड दी मेनत ते लगनतों बाद दीव्यां वेले तक किसे स्वानी वलों चूरी कुटे जान वांग अजे या पंक्तियांच राच मेच जान्दा है महरम दिलांदी माही मोडेंगा कद मुहारा क्रिकेट संसार कप दे मुहाली विखे हुए पारत पाक सेमी फाइनल मैच दोरान पाकिस्तान दे गेंद बाज वहाब रियाज ने पारत दे पांज चोटी दे बल्ले बाजानू आउट किता हर विकेट लैन तो बाद उदा वेहार बाद ठर्मे वाला से पहली वार उने गरदन पिछानू सुट के खुले असमाननू गौन अलतक या दुजी वार खबा हाथ अपनी चाती ते तर्या ते सजे हाथ नल हलका जा दबा पाया तीजी वारो दे कोल पाज के आये साथी खेडारी दे सिर्वेच लाड नल हात फेरिया ते जद उने यूराज नू पहली गेंद ते बोल्ड किता ता उने मथा टेकनवांग अपना सिर्थर तर्ती मादे चर्नाती रख देता खुशी समे किता गया शुकराना अगली सफलता दा नी पत्थर बन जानता है ड्यूटी खतम होन तो बाद जद मैं स्टेडियम चो बार निकलिया ता नौदास कारांच सोवार वी पची नौजवान उच्ची अवाज विट स्टीरियो लगा के चिका मार रहे सन नौकरी दोरान मैं खुशी समे मन चाए उच्छाल वेले समे दी ठीक वर्तों ना कर सकना ते माडे साथ कारण कई व्यक्तियानू जिन्दगी दे टलान तों तिल्क के चकना चूर होई वेख्या अपा सुखानू सैना ते मुश्कलानू मानना सिख लेगे पच्छम दाईक विद्वान समे दे ते जिन्दगी दी महत्तार दरसांदा केंदै कि हर देन एक पूरा जीवन है जद सूर जुदे हुन दे उदों त्वड़ा जन्म हो रहे है ते अस्त होन समे त्वड़ी मौत हो रहे है इसनू स्वेरे उठनते रात सौन समे नालवी जोड़या जा सकते सुवक्ते उठके कीती चंगी शुरुवात अद्दा काम मुकालन वांग है देन दी समा सारनी बनोना खाना खान जिन्ना ही जरूरी है अजे पांज काम नोट करो जिन्ना नू तुसी किसे कीमत ते नहीं चाड़ सकते रेडियो ते टेलिविजन दे चंगे प्रोग्रामा नाल जुड़ू गीत सुनू नाटक वेखू तो जर्बेकार शक्सियाता नाल गलबाद किताब पड़न वांग है समाजिक समागमा विच अजय व्यक्तियान आल इकले गलबाद करके उना तु जीवन दी सेद लो उना दी यां गल्ला विच रौचिकता मैसूस कराओ उठन लगया निमरता सैत पुछो सर जे इजाज़त होवे तो अड़ा खाना ये थी पाकी ले आदेया सौन लगयां तुसी बिताई होई दिन ते चात मारे वो गंबीर भी होया जा सकते अपने अपनों चिड़का मारियां जा सकते हन ते अपना मुड़ा भी थप थपाया जा सकते इक और दा पती को और शराब बेसी छे एकड़ जमीन चोन जा दूस्ता अद्धा एकड़ जमीन ही बाकी रह गई ता उर उसके पेके जा बैठी तिन मीन्या बाद दो में पंचेता ने दो शर्तां ते समझाता कराया कि अद्धा एकड़ जमीन पतनी दे नाम करवा देती जाई आज तो उर शराब नहीं पियेगा ते पतनी ते हाथ नहीं चुकेगा मिहीन ना लांगया जमीन नाम करवाउन वाली दूर दी गड़ आधतन उदे पती ने एक शाम शराब पीके उस नलचगड़ा कीता अगले दिन स्वक्ते उठके उन्हें बच्चेयां दे मूँ ते गिला हाथ फेरया उस कार्चो दाणयां दिया तेन मुठियां चुन्नी दे लडबदिया दस ते अठ वरेयां दे पुत्तर तेती इनू आख्या के तवड़ी हाथ लुआ के दाने नेर्विच पाके उने हन मम्मी फिर जादा पढ़ना आउगा बालडी ने उनी इंदरेची स्वाल कीता माने हांच सेर मारया थोड़ी देर बादियोंने तारांवाले पुल दे हेटले पासियों दोवें बच्यानू हत्थांच फड़के नेर्विच छाल मार देते चादी दुकान वाले ने एक बस रोक के रोड़ा पाया सौ कु मीटर दे फासले तो एक सुवारी ने लड़की नू नेर्चो बार कड लिया मम्मी वीरा कहके उपटड़ी पटड़ी पाज पई तुसी उस बालडी जिनना सफर पाजगे तै करेओ उदी मान ते वीर दिया लाशा छती कंटियां बाद ती किलो मीटर दूर जाके मिलिया एस सफर तुरके तै करना एस सफर साधे मना अंदर शिराबियां ते नशेयावलों औरतां ते कीते जारे जुलमां दी तस्वीर उकरन विच साधी मदद करेगा हालात नू वेख दियां जिया जौरत अपने जिम्मेवारी तो पिछे हड़ जाए ता पंजाब दी तर्ती ते गर्द ते गैर दे बदल दिखाई देंगे तुसी जिंदगी दे दो उच्चे उदेश मिथलो औरत नू अथा सतकार दियो नशे अवरुद जागरती पैदा करनली हर संभव यतन करना समुहिक ते वड़े उदेश मिथल नाल अपने दुख छोटे परती थोन लग दे हन उपर लिखे शबद लोहे दा दान पातर हन ए पंजाब दी हर चौक्च पिया हर मोड ते खेड में दा नाच ते विद्यक अधारयां दे मुख दर्वाजयां दे भी तुसी रोजान ना इस दान पातर चुझ ना कुझ सिक्के सु टन दा यतन करेओ इना सिक्केयां दी दान पातर ना टकरा के उंदी आवाज पंजाब दा दर्द के टौन दी समरता रख दी है तन वाद